Hello everyone, welcome and welcome back to the channel. ये वीडियो है third part of international business की जो सीरीज़ थी उसका ये थर्ड पार्ट है। इसके अंदर हम कुछ टॉपिक्स करेंगे International business से ही रिलेटेड। फर्स्ट टॉपिक है हमारा theories of international trade. International जो ट्रेड है इसकी theories, यानी कि हम जब international trade क्या होता है, हमने जो फर्स्ट पार्ट है part one and part two उसके अंदर डिटेल में किया हुआ है कि International business क्या होता है, इंटरनेशनल business environment क्या होता है एंड ट्रेड क्या होता है, मार्केटिंग क्या होता है, सब कुछ अच्छे से किया है। यानी कि ट्रेड वही कि अगर हम एक देश की एक देश की बाउंड्री से बाहर रहकर अगर ट्रेड कर रहे हैं तो वो इंटरनेशनल कहलाएगा। कुछ भी चीज़ किसी देश की बाउंड्री से बाहर जा रही है इसका मतलब वो इंटरनेशनल है। वहीं अगर हम ट्रेड देश के बाहर कर रहे हैं तो वो international trade कहलाएगा। बात आती है theories की, तो जो theories है ये टाइम के अकॉर्डिंग देते हैं लोग कि उस टाइम लोगों की कुछ अलग फिलोसफीज़ होती हैं, वो कुछ सोचते हैं, कुछ मानते हैं और वो कुछ प्रिंसिपल्स दे देते हैं कि ट्रेड इस अकॉर्डिंग होना चाहिए या फिर ट्रेड इस अकॉर्डिंग होता था उस टाइम पर, या फिर ये अप्रोच सही है। यानी कि theories एक तरीके से हमें अप्रोच देती हैं। एंड international trade की theories को हम दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, एक होती है क्लासिकल एंड एक होती है मॉडर्न। क्लासिकल एंड मॉडर्न दोनों में क्या डिफरेंस है? जो क्लासिकल वाली है वो ओल्ड होएंगी, नाम से पता चलता है कि क्लासिकल वाली में हमारे ओल्ड कंसेप्ट आएंगे कि पहले के टाइम पर जो लोग मानते थे। मॉडर्न में जो न्यू है, इनको इंटर कंट्री बेस्ड थियरी भी बोलते हैं। क्लासिकल ट्रेड theories को इंटर कंट्री बेस्ड थियरी बोलते हैं, इनको फर्म बेस्ड थियरी भी बोलते हैं। क्या जैसे कि जो ये थी ना, ये पुराने के टाइम की है, तो ये कब की है? ये है वर्ल्ड वॉर सेकंड से पहले पहले की जितनी भी theories हैं वो हमारी क्लासिकल वाली है। वहीं वर्ल्ड वॉर टू के बाद जितनी भी आई है वो हमारी कौन सी है? मॉडर्न वाली है। इनको किसने दिया है? इनको दिया है इकोनॉमिस्ट ने, जो अर्थशास्त्री होते हैं हमारे, उन्होंने ये दिया था। लेकिन इनको किसी इकोनॉमिस्ट ने नहीं दिया, इनको प्रोफेसर्स ने दिया। बिजनेस स्कूल के प्रोफेसर्स जो होते थे उन्होंने कुछ प्रिंसिपल्स दिए, तो उनको हमने theories का रूप दिया। इनको इंटर इंडस्ट्री ट्रेड थियरी भी बोलते हैं। क्लासिकल के दो नाम हो गए, इंटर कंट्री वाली and inter industry trade theories, and इनका नाम हो गया इंट्रा इंडस्ट्री। इंट्रा का मतलब होता है जहाँ पर इंट्रा लगता है, और इंटर में क्या फ़र्क होता है? इंट्रा होता है वो एक ही चीज़ की बात करता है, इंट्रा दो चीज़ों की बात करता है। जैसे कि इंटर स्कूल कंपटीशन होते थे, उसमें क्या होता था कि दो स्कूल के बीच में आपस में कंपटीशन होता है। वैसे यहाँ पर कि दो इंडस्ट्री की बात होएगी, इंट्रा में सिर्फ एक इंडस्ट्री, फॉर एग्जांपल अगर कोई क्लोथिंग इंडस्ट्री है तो सिर्फ क्लोथिंग इंडस्ट्री की theories से रिलेटेड है। वहीं अगर ये इंटर इंडस्ट्री की बात करें तो इसमें क्या हो जाएगा, क्लोथिंग इंडस्ट्री भी कहेंगे हम, शू इंडस्ट्री भी कह सकते हैं, यानी कि एक से ज़्यादा इंडस्ट्री जहाँ पे होएंगी। इन शॉर्ट अगर हम कहें तो जो क्लासिकल वाली हैं वो क्या हैं, वो हमारी मैक्रो कंसेप्ट के से साथ डील करती हैं। किसके साथ? मैक्रो। मैक्रो मतलब बड़ा ही, ये एक ब्रॉड कंसेप्ट के साथ डील करती हैं। और जो ये मॉडर्न वाली है ये करती है माइक्रो के साथ। माइक्रो मतलब छोटे लेवल, ये बड़े लेवल के साथ एंड ये छोटे लेवल के साथ।
इसमें क्या होता है कि दोनों में कुछ कुछ theories हैं, क्लासिकल में भी एंड मॉडर्न में भी अलग अलग है सारी। Mercantilism, absolute advantage, comparative advantage, factor endowment इसमें भी हैं। इनको वन बाय वन करते हैं। सबसे पहले जो क्लासिकल वाली है, इसका फर्स्ट पार्ट है, फर्स्ट जो थ्योरी है ये है mercantilism. क्या इस हर एक theories में सिर्फ कुछ की पॉइंट्स हमें लर्न करने हैं कि ये थ्योरी किससे रिलेटेड है, क्योंकि कई बार ये काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग लगती है कि ये सेम सेम सी है। तो सिर्फ अगर हम इसमें जो नोट्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा कंसाइज है, सिर्फ की पॉइंट मैंने लिखे हुए हैं, पूरी पूरी लाइन इसमें नहीं है, ताकि समझ में हमें जल्दी से आ जाए कि अच्छा ये इस की पॉइंट ये इस थियोरी में था। तो वो mercantilism में क्या होता है, ये जो थ्योरी है किस अकॉर्डिंग आई थी, कौन से टाइम के पास आई थी, 1500 टू 1800 सेंचुरीज़ के आसपास ये आई थी, यानी कि सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास ये आई हुई थी। एंड ये विचार था, लोगों का विचार था, जो वेस्टर्न यूरोपियन इकोनॉमिक थॉट था ना उस टाइम पर, जो वेस्ट का, यूरोप के वेस्ट के जो थॉट्स थे उन्होंने ये थ्योरी दी थी। किसने दी है ये अच्छे से किसी का नाम इसमें डिफाइन नहीं है किसने दी है। ये थ्योरी इस टाइम के अकॉर्डिंग आई थी। इसमें जो मेन फोकस था वो था वेल्थ एंड पावर, कि वेल्थ एंड जो पावर है वो हमारे एक प्रीशियस मेटल है, प्रीशियस मतलब बहुत ही कीमती, कि उन्हें हम खोना नहीं चाहते और उनको खोना अफोर्ड नहीं कर सकते। इस थ्योरी में ये बात करी गई थी कि mercantilism किसका, जो वेल्थ एंड पावर है इसको संजो के रखना है, ये हमारे पास थोड़े ही हैं, अगर हमने इनको बाहर जाने दिया तो हमारे पास ख़त्म हो जाएंगे। इस थ्योरी का मानना ये था। यानी इसका की पॉइंट क्या है, वेल्थ एंड पावर। सिर्फ और सिर्फ वेल्थ एंड पावर की बात करी थी क्योंकि ये प्रीशियस मेटल थे। इनके अकॉर्डिंग जो किसी भी देश के लिए मेटल क्या है, सोना चांदी, वो इनकी वेल्थ थी और किसी बात से इनको कोई मतलब नहीं था। इस थ्योरी को self sufficiency theory and selfish theory भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये सिर्फ अपने ही देश के अंदर उस वेल्थ को बचा कर रखना चाहते थे, किसी के साथ ना तो ट्रेड करना चाहते थे, चाहते भी थे तो सिर्फ अपने ही फेवर में। ये इस थ्योरी के था। क्या क्या कि फेवरेबल बैलेंस ऑफ trade हो। बैलेंस ऑफ trade फेवरेबल होने का मतलब होता है हमारे पास दो साइड होती है, इंपोर्ट एंड export, कि कोई देश अगर बाहर से मंगवा रहा है तो वो इंपोर्ट है, अगर बाहर भेज रहा है तो export है। हिंदी में इसको आयात और निर्यात कहते हैं। तो वो कहते थे कि हम बाहर कम भेजें, हम बाहर कम भेजें, ऐसा करो और बाहर सॉरी बाहर ज़्यादा भेजें, export हम ज़्यादा करें एंड बाहर से कम हम मंगवाएं। इन्होंने इस बात पर जोर दिया था कि फेवरेबल बैलेंस ऑफ trade होना चाहिए। तो ये क्या बात शो करती है, ये इन देश का तो फ़ायदा है ऑब्वियसली, ये export करेंगे, export करेंगे दूसरे देश की करेंसी हमारे देश में आएगी तो हमारे लिए तो फ़ायदा है। लेकिन क्योंकि ये सिर्फ अपना फ़ायदा देख रहे थे इसीलिए इसको सेल्फिश थ्योरी बोल सकते हैं या फिर सेल्फ सफिशिएंसी थ्योरी इसको बोल सकते हैं, जो mercantilism थी हमारी। इसमें फिर जो ये मेटल्स की इनकी बात करी थी, इन मेटल्स को बोला कि इनको एक्यूमुलेट करो। क्या करो? एक्यूमुलेट करके रखो। उनके इकट्ठा करने पर इसने जोर दिया था। ये थियरी देखो, हमने बोला ना वेस्टर्न यूरोपियन इकोनॉमिक थॉट था, उसके अकॉर्डिंग थी। तो इन्होंने ना इंपीरियलिज्म, जब उस टाइम कॉलोनी बनाते थे ना, जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी अलग अलग देशों में जाकर वहाँ पर पहले तो कंपनी के उससे जाती थी ट्रेड करने, ट्रेड के बहाने फिर उसने वहाँ पर राज करना शुरू कर दिया। कैसे? कॉलोनी बनाकर। कैसे? कॉलोनीज बनाकर। जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया में आई थी ना East India Company, East India वो हमारे देश में आई और फिर धीरे धीरे कॉलोनी बनाकर उसने राज करना ही शुरू कर दिया। तो उनकी सोच क्या थी कि किसी भी देश की वेल्थ अपने पास रखो। ये सारी थ्योरी सिर्फ एक, एक ही चीज़ पे बात करी थी, किस पर? वेल्थ पे, wealth and wealth and wealth and power, wealth and power पे इनका जोर था कि किसी भी देश में अगर जा रहे हैं जहाँ पर कॉलोनी बना रहे हैं, वहाँ की वेल्थ को भी अपने ही देश में लेकर आना, ये इनका सोचना था। और क्योंकि चाहते थे कि export ये ज़्यादा करे, तो इसके लिए कहा इन्होंने गवर्नमेंट को कि आप इंटरवेंशन करो, आपकी दखल अंदाज़ी होना ज़रूरी है कि अगर आप ऐसी कुछ पॉलिसीज़ बनाओगे कि भी इंपोर्ट पर टैक्स वगैरह लगाकर, टैरिफ वगैरह लगाकर, तो लोग कम इंपोर्ट करेंगे, कम इंपोर्ट करेंगे तो हम तो देश का फ़ायदा है। यानी कि ये गवर्नमेंट की इंटरवेंशन पर जोर देती थी, यानी कि फ्री फ्लो यहाँ पर नहीं होता था। ये मेन पॉइंट है इसका कि जो फर्स्ट थ्योरी है ये सबसे पुरानी थ्योरी है। ओके, इसमें काफ़ी ज़्यादा हम कह सकते हैं कि काफ़ी नैरो कंसेप्ट की बात करी गई थी कि सिर्फ अपने ही बारे में सोचा गया था, वेल्थ को एक्यूमुलेट करने की बात करी गई थी कि फ्री फ्लो नहीं होना चाहिए, फ्री फ्लो नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर फ्री फ्लो होगा तो जैसे मर्जी चाहे इंपोर्ट export होगा। लेकिन कहते थे गवर्नमेंट के तुम कंट्रोल रखो, तुम इंटरवेंशन करो, export ज़्यादा बढ़ाओ, इंपोर्ट को कम से कम करने की कोशिश करो। इसके अंदर बोला गया कि वेल्थ को एक्यूमुलेट करो क्योंकि ना वेल्थ ना एक लिमिट में है, वेल्थ हमारे पास ऐसा नहीं है कि एबिडेंस में है। वैसे तो economics की ये बेसिक अजम्पशंस होती है कि जो हमारे पास रिसोर्सेज है वो क्या है, स्कारसिटी में है। क्या है रिसोर्सेज की स्कारसिटी है हमारे पास। तो ये वही कहते थे कि हमारे पास रिसोर्सेज ना थोड़े से ही हैं, रिसोर्सेज एक फाइनाइट नंबर में भले ही ज़्यादा हो बट फाइनाइट है, एंड एक टाइम के बाद अगर हम उनको ज़्यादा यूज़ करेंगे तो वो ख़त्म हो जाएंगे, तो इसलिए उनको एक्यूमुलेट करने की ज़रूरत है। ये इस थ्योरी का मानना था। किस किस पर बात करी इसने? वेल्थ एंड पावर पर, सेल्फ सफिशिएंसी पर, एंड सिर्फ अपने अपने फ़ायदे की इसने बात सोची। एंड एक पॉइंट ये ज़रूरी है इसका, गवर्नमेंट इंटरवेंशन। अब फ़ायदे क्या थे इसके? फ़ायदे जो भी थे वो सिर्फ उस देश के लिए थे जो किसी दूसरे देश में जाकर कॉलोनी सेटअप कर रहे हैं। दूसरे देश के लिए तो फ़ायदा था ही नहीं। क्या कि इकोनॉमिक ग्रोथ होती थी किसकी? उसी देश की। फॉर एग्जांपल वही वाला कि ईस्ट इंडिया कंपनी वालों की, सिर्फ उन्हीं ब्रिटेन की ही ग्रोथ इसमें बात करी गई कि मैं सिर्फ एग्जांपल ले रही हूँ ब्रिटेन की किसी भी देश की जो दूसरे देश में जाकर कॉलोनी सेटअप कर रही है, फिर जिनका मानना ऐसा है, जो इस थॉट्स के लोग हैं कि जिनका विचार ये है कि अपने देश में ही वेल्थ को एक्यूमुलेट करो।
National security, infrastructure, job, stable economy, वो सिर्फ अपने देश के बारे में सोचते थे। लेकिन नुकसान क्या था इसका, वही इनोवेशन नहीं होएगा, वेल्थ कंसंट्रेशन होएगी। कंसंट्रेशन कैसे कि इंडिया की भी जो वेल्थ है ना अपने पास लेके चले जाओ। इंडिया के पास उस टाइम कितनी वेल्थ थी, कहते थे ना सोने सोना है, बहुत ज़्यादा सोना है, वो सारा वो लेके चले गए, क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन उनका था, उनका था कि एक ही जगह रहे, ये सोना है, ये वेल्थ है, एक जगह इनका कॉन्सेंट्रेशन होना चाहिए। एंड जहाँ पर भी उन्होंने कॉलोनी सेटअप करी उसका पूरे तरीके से उसने शोषण किया, एक्सप्लॉइट किया उसको, तो ये इसका नुकसान थे। रियल लाइफ में हम कहाँ पे देख सकते हैं, जहाँ पर ट्रेड मोनोपोली हो, इंपीरियलिज्म की बातें हो, वहाँ पर क्रिटिक्स क्या कहते हैं इसको कि ये ज़ीरो सम फैलेसी है। डायरेक्ट इससे क्वेश्चन बन सकता है कि ज़ीरो सम फैलेसी कौन सी वाली थियरी है, mercantilism. क्यों? क्योंकि इसमें दूसरे देश के फ़ायदे की तो बात नहीं करी गई है। ज़ीरो सम फैलेसी का मतलब है कि सिर्फ अपने अपने फ़ायदे की, कि दूसरी वाली पार्टी है जो उसको थोड़ा सा भी फ़ायदा ना हो, म्यूचुअल बेनिफिट की बात इसमें नहीं करी गई, कि दोनों तरफ की बातें इसमें नहीं हुई, सिर्फ अपने अपने फ़ायदे की। क्यों? हम export करने की बात कर रहे हैं, इंपोर्ट हम नहीं करना चाहते हैं। इंपोर्ट करेंगे तो दूसरे देश को फ़ायदा होगा, लेकिन ये चाहते हैं कि नहीं ऐसा नहीं हो भाई। तो ज़ीरो सम फैलेसी की बात करें कि दूसरों को तो ज़ीरो गेन, ज़ीरो मिल रहा है, कुछ भी नहीं मिल रहा है उनको। तो डिक्लाइन इससे होता है इंटरनेशनल कोऑपरेशन पर, कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लोगों के बीच जो कोऑपरेशन है उसमें क्या होता है कि डिक्लाइन आता है, जो रिलेशन है उनके बीच के, दो देशों के बीच में, वो ख़राब होते हैं। ये हमारी mercantilism theory थी। इसके अंदर मेन पॉइंट यही थे कि wealth and power, self sufficiency and government intervention, ये इसका मेन पॉइंट है। सेकंड जो थियोरी है वो आती है, अब जो जैसे जैसे नेक्स्ट theories आएंगी वो पुराने वाली कमियों को पूरा करेंगी। Absolute advantage theory, ये किसने दी थी? एडम स्मिथ ने। फर्स्ट वाली थियोरी का कुछ क्लियर नहीं है, आ, लेकिन टाइम उसका गिवन था कि सिक्सटीन सेंचुरी के अराउंड वो आई थी। ये कब आई थी? सेवनटीन सेवेंटी सिक्स। ये कब आई थी? सेवनटीन सेवेंटी सिक्स में एडम स्मिथ ने दी थी। उनके जो वर्क था उन्होंने किया था, काम किया था किस पर? वेल्थ ऑफ नेशंस उनकी बुक थी, उसमें उन्होंने कहा था कि किसी देश की जो वेल्थ है ना, रियल वेल्थ, वो लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, कि नेशंस की जो वेल्थ है असली वो है उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, इसमें इस पर बात करी गई थी। And labour cost per unit की बात करी थी। स्पेशलाइजेशन, मेन पॉइंट इसका क्या है? स्पेशलाइजेशंस, कि किसी देश की एफिशिएंसी कितनी है प्रोडक्शन में, किसमें? प्रोडक्शन में। यानी ये जो थियोरी है नाम से क्लियर होता चलेगा। Absolute advantage का मतलब कि किसी देश के पास इतनी Absolute advantage है। एब्सोल्यूट का मतलब क्या होता है कि पूरी पूरी दो टर्म होती हैं हमारे पास, हमने सुना है कि एक होती है रिलेटिविज्म एंड एक होता है एब्सोल्यूट।
एब्सोल्यूट जो बात करती है वो अपने आप की बात करती है, अपने आप में पूरी है। एंड वहीं जो रिलेटिविज्म होता है वो कंपेरिजन की बात करती है कि दूसरों के कंपैरिजन में कैसी है। यहाँ पर ना वो किसी देश की पूरी अपने आप में कितनी उसकी ओवरऑल एफिशिएंसी कैसी है, इस पर जोर दिया गया था। ठीक है, इसमें क्या था कि एब्सोल्यूट एडवांटेज का मतलब क्या है कि किसी देश के पास, जैसे कि दो देश हैं, country A and country B, दोनों के पास रिसोर्सेज कम है, क्योंकि हमारा मानना यही है कि इकोनॉमी में स्कैरसिटी है रिसोर्सेज की, तो जो क्योंकि स्कैरसिटी है, दोनों के पास रिसोर्सेज कम है, उसमें भी ये कंट्री है जो एक इतनी ज़्यादा एफिशिएंट है कि प्रोड्यूस बहुत अच्छे से कर पा रही है, यानी ये इसकी एफिशिएंसी है, ये इसकी प्रोडक्टिविटी पर बात करती है। एडम स्मिथ ने ये थियरी दी थी। जो मेन पॉइंट है वो उसका यही है कि प्रोडक्टिविटी डिफरेंस है दोनों देशों के बीच में, country A and country B के बीच में, इसका जो प्रोडक्शन है वो ज़्यादा है, इसका प्रोडक्शन कम है, जबकि रिसोर्सेज दोनों के सेम थे। अब एक थोड़े से इनपुट में, थोड़े से इनपुट में कोई ज़्यादा आउटपुट बना रहा है तो किसका फ़ायदा होगा? वही ना जो थोड़े से इनपुट को यूज़ करके बनाएगा। तो यही उसकी एब्सोल्यूट एडवांटेज है कि कैसे कोई देश थोड़े से रिसोर्सेज में, थोड़े से साधनों में ज़्यादा आउटपुट कर सकते हैं। इसमें म्यूचुअल बेनिफिट की बात करेगी, यानी कि जो ऊपर वाली थियरी में कमी थी कि वो सिर्फ अपने अपने फ़ायदे के बारे में सोचती थी, बट इसमें ऐसा नहीं था कि जैसे कि एक देश है, ये किसी चीज़ में अच्छा है, ये शूज़ में अच्छे हैं बनाने में, इनकी इसमें एब्सोल्यूट एडवांटेज है, वहीं इन ये जो है ये क्लोथिंग में अच्छे हैं, तो ये सोचेंगे कि हमारे पास शूज़ अच्छे हैं, हम आपको दे देते हैं, आपको आपके पास पहुंचा देंगे export, एंड आपके पास क्योंकि क्लोथिंग की absolute advantage है तो आप वो हम वहाँ से इंपोर्ट कर लेंगे, यानी कि म्यूचुअल बेनिफिट की इसमें बात करी गई। लेकिन mercantilism में ऐसा नहीं था, इसमें वेल्थ क्रिएशन पर ध्यान दिया गया, ये मेन पॉइंट है इसका। उसमें वेल्थ एक्यूमुलेशन पर बात करी गई थी, इसमें वेल्थ क्रिएशन पर। And labour theory of value उन्होंने दी थी। जितनी भी क्लासिकल theories हैं उसमें जो पहली तीन theories है उसमें लेबर को ही फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन माना है। वैसे इसमें और भी काफ़ी चीज़ें हैं, मैंने सिर्फ की पॉइंट लिखे हैं जितने भी ये हमारी theories के हैं, ताकि क्वेश्चन, क्योंकि जितनी भी अजम्पशन है, अजम्पशन से क्वेश्चन ऐसे नहीं आएगा। अजम्पशन सबकी सेम है क्लासिकल theories की, क्या क्या कि लेबर एक फैक्टर है एंड इमोबिलिटी है लेबर की, एंड होमोजीनियस है कि लेबर जितने भी है ना वो सारे होमोजीनियस हैं। होमोजीनियस इन द सेंस कि उनकी जो प्रोडक्टिविटी है, मार्जिनल प्रोडक्टिविटी है वो सेम है, बट ऐसा नहीं हो सकता ना, तो जितनी भी अजम्पशंस है वही उनकी क्रिटिसिज्म उनका बन जाता है, तो सबकी सेम है, इसलिए मैंने किसी की लिखी नहीं है इसमें। लेबर थियरी ऑफ वैल्यू की बात करी थी एंड इसका जो पॉइंट है, देखो जो नेक्स्ट थ्योरी आएगी ना उसमें भी कुछ कुछ मिलती जुलती बातें करी गई हैं, लेकिन डिफरेंस मेन क्या है absolute advantage में और जिससे नेक्स्ट हम पढ़ेंगे क्या कि इसमें ना किसी कंट्री की ओवरऑल एफिशिएंसी कैसी है इस पर बात करी गई थी कि किसी देश की प्रोडक्शन में ओवरऑल एफिशिएंसी, यानी हम कह सकते हैं एक पॉजिटिव पॉइंट की बात करी थी कि उसकी एफिशिएंसी है ना वो दूसरों से काफ़ी बेटर है, कम रिसोर्सेज में वो ज़्यादा गेन कर पा रही है।
एंड जो इसकी एफिशिएंसी है ना वो ऐसी है, वो इतनी सुपीरियर है कि कोई दूसरी कोई दूसरी कंट्री उसको बीट ही नहीं कर सकती, हरा ही नहीं सकती, या कह सकते कि मुकाबला करना ही व्यर्थ है, कि मुकाबले लायक ही नहीं है। उनके पास उन्होंने इतना अचीव कर लिया है, उनकी जो प्रोडक्टिविटी और डिफरेंस है वो इतना ज़्यादा है कि कोई दूसरा देश इनके सामने टिक ही नहीं सकता। Absolute advantage ये बात करती है। नेचुरल फ्लो, देखो ये वाला पॉइंट भी इससे अलग है। mercantilism में बोलते हैं कि गवर्नमेंट का इंटरवेंशन होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि हमें ना export को बढ़ावा देना है। हमने पढ़ा ऊपर mercantilism में कि export को बढ़ावा देना है और इंपोर्ट को कम करना है, लेकिन ये ऐसा नहीं कहते हैं, ये कहते हैं नहीं दोनों का बेनिफिट होना चाहिए, म्यूचुअल बेनिफिट की बात करो तभी फ़ायदा है देश में, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तभी फ़ायदा होगा। तो इन्होंने कहा नेचुरल फ्लो होने दो कि अगर हमारे देश, हमारे पास कुछ चीज़ अच्छी नहीं है तो हम इंपोर्ट कर लेंगे, क्या दिक्कत है इसमें, फ्लो होना चाहिए नेचुरल, यानी गवर्नमेंट की रेस्ट्रिक्शंस को हटाया गया एंड trade को फ्रीली होने दिया गया। इसमें बाईलेटरल trade यानी कि दो कंट्री की बात करी गई, ए एंड बी, कोई भी दो कंट्री हो सकती है, उनकी trade की बात करी गई, लेकिन मल्टीलेटरल trade इसमें बात नहीं करी गई। सिर्फ ये एक कोर्स था इसका, वैसे इतना बड़ा नहीं है, बस अगर लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि दो देशों की बात करी गई, दो से ज़्यादा देशों की इसमें बात नहीं करी गई। Absolute advantage theory किसने दी थी? एडम स्मिथ ने। एंड uh, कब दी थी? 1776। एंड मैच the column में हमारे अगर ऑप्शन टाइप आते हैं ना, उसमें ही ना डायरेक्ट क्वेश्चन ये बन सकता है कि एक तरफ वो ऑथर का नेम दे देंगे एंड दूसरी तरफ उनके वर्क, जैसे इनका काम था क्या था, वेल्थ ऑफ नेशंस, इन इन्होंने जो जिस पर काम किया था सब्जेक्ट था इनका वेल्थ ऑफ नेशंस, तो ये पूछ सकते हैं। हम कई बार कंफ्यूज हो सकते हैं कि वेल्थ की तो बात mercantilism में की गई, लेकिन नहीं, वहाँ पे जो वेल्थ था वो थे मेटल्स, यहाँ पर वेल्थ क्या है, किसी देश की एफिशिएंसी क्या है, वहाँ के लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कैसा है, ये इसकी वेल्थ है। ये किसने दी थी? एडम स्मिथ ने। याद कैसे कर सकते हैं? ए ए कि एडम स्मिथ ने ही Absolute advantage हमें दी थी। नेक्स्ट जो theory है वो है competitive advantage. अब क्योंकि इनका नाम सेम सेम सा है, थोड़ा सा लगता है डिफरेंस समझ में नहीं आता, इसलिए मैंने पहले बताया था कि जो एब्सोल्यूट है ना वो बात करती है पूरे की, लेकिन जो कंपेरेटिव है ये करती है रिलेटिविज्म की, यानी कि दूसरे से कंपेरिजन की बात करी गई है इसमें। एब्सोल्यूट में अपने आप में वो पूरी कितनी है, अपने आप में वो ओवरऑल एफिशिएंसी उसकी कितनी है, इस पर ध्यान दिया गया। इसमें क्या कंपेरिजन था, किससे रिलेटेड था कि इसका मेन पॉइंट है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, कि दो देश हैं, वही country A and country B, ये भी प्रोडक्शन कर रही है, ये भी प्रोडक्शन कर रही है, इनके भी कुछ इनपुट लग रहे हैं, इनके भी कुछ इनपुट लग रहे हैं, इनपुट की कुछ कॉस्ट इसकी भी है, इसकी भी कुछ इनपुट की कॉस्ट है।
जो ये कॉस्ट आती है ना, इसमें ही एक कॉस्ट होती है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का पहले मतलब समझ लेते हैं कि जब भी सब दूसरा पहले एग्जांपल लेती हूँ कि दो एंटरप्रेन्योर हैं, कि अगर कोई एंटरप्रेन्योर काम करता है, बिजनेस चला रहे हैं, उन्होंने जो सेटअप किया है वहाँ से उन्हें प्रॉफिट मिलता है ऑब्वियसली, तो जो प्रॉफिट मिलता है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि वो अपनी स्किल्स को कहीं और लगाते ना, किसी और के नीचे काम करते तो उनको सैलरी मिलती। क्या मिलती? सैलरी। भले ही तुम्हें प्रॉफिट मिल रहा है, लेकिन ये कहते हैं कि तुमने सैलरी को तो खोया है, खोया है इन द सेंस कि तुम्हें वो सैलरी मिल सकती थी। तभी तो एक कंसेप्ट आता है ना कि एंटरप्रेन्योर अपने लिए सैलरी बचा के रखते हैं जब भी वो प्रॉफिट कर, वो सॉरी बिजनेस करते हैं, लेकिन कई बार वो नहीं बचाते हैं, तो वो क्या होती है उनकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, कि अगर आप यहाँ पर तो आपको प्रॉफिट मिल रहा है, बट अगर आप कहीं और करते ना तो सैलरी मिलती एंड इससे ज़्यादा मिलती, तो आप उस चीज़ को मिस कर रहे हैं, आप उस चीज़ को खो रहे हैं। ये आपकी क्या है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है कि इस अपॉर्चुनिटी को खोने पर जो कॉस्ट आई है इसको बोलते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। बिजनेस के कंसेप्ट में क्या होता है कि बिजनेस हम प्रोड्यूसर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे कि एक प्रोड्यूसर है, गुड्स को प्रोड्यूस कर रहा है, ए गुड है एंड गुड बी है, कि एक गुड को बढ़ाने के लिए, इसकी प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए, क्योंकि इसमें प्रॉफिट ज़्यादा है तो वो ज़्यादा इसको प्रोडक्शन करते हैं, इसका थोड़ा करते हैं या फिर इसको करते ही नहीं है। तो इसका मानना ये है कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या आ रही है कि इसको खो रहे हो ना आप, तो जो ये कॉस्ट है इसको बोलते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। सिंपल वर्ड में क्या कि एक चीज़ को बनाने के लिए या फिर एक चीज़ का गेन करने के लिए हमें दूसरी चीज़ को खोना पड़ता है। हालांकि कोई कंसेप्ट ऐसे इतना प्रैक्टिकल नहीं है, फ़ायदा तो हमें इसी में हो रहा है तभी तो हम कर रहे हैं, लेकिन ऐसा माना जाता है economics में कि वो आपकी क्या है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, कि आपको वो, आपने वो खो दी, अगर आप वो करते तो आपको वो मिलता। फ़ायदा किसमें हो रहा है इस बात से कोई मतलब नहीं है, बस आप उसको खो रहे हो ऐसा माना जाता है। तो यहाँ पर मेन पॉइंट किसका है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का। कैसे आगे रिलेट करके देखेंगे कि कैसे इसमें होता है। इसमें, अ, बात करी गई थी कि जैसे दो देश प्रोडक्शन कर रहे हैं ना, country A and country B, इनकी अपनी अपनी कुछ कॉस्ट आएगी। तो ये कहती है जो इसमें अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आएगी ना इसकी कम आती है। दोनों देश प्रोडक्शन कर रहे हैं, दोनों देशों की कुछ ना कुछ प्रोडक्शन अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होएगी, लेकिन ये कम कॉस्ट में, कम अपॉर्चुनिटी कॉस्ट में प्रोडक्शन सेम कर रहे हैं। कॉस्ट कम है लेकिन प्रोडक्शन सेम है। अब कहोगे प्रोडक्शन तो सेम है, क्या फ़ायदा, लेकिन कॉस्ट तो कम आ रही है, तो वो हमारा क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ। बात कैसे भी हो सकती है, क्या पता प्रोडक्शन दोनों का एक का ज़्यादा है एक का कम है, लेकिन कॉस्ट दोनों की सेम है, तो किसका फ़ायदा हुआ, इसका फ़ायदा हुआ ना। ऊपर वाली जो थियोरी थी उसमें क्या था कि रिसोर्सेज उनके सेम थे लेकिन एक कंट्री ज़्यादा प्रोडक्शन करती थी। यहाँ पे ये फ़र्क है कि दोनों प्रोडक्शन सेम कर रहे हैं लेकिन कॉस्ट कम आ रही है। बेसिक डिफरेंस दोनों में यही है। क्या डिफरेंस है दोनों में?
जैसे कि यहाँ पे लिख देती हूँ मैं कि दोनों में क्या डिफरेंस है। जैसे जो एब्सोल्यूट एडवांटेज है, एक comparative advantage है। इसमें प्रोडक्शन होता है वो एक का ज़्यादा होता है, एक का कम होता है। इसमें क्या होता है, प्रोडक्शन दोनों का सेम है, लेकिन अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है ना वो एक की कम आ रही है और एक की ज़्यादा आ रही है। इसमें प्रोडक्शन ही कम ज़्यादा हो रहा है लेकिन रिसोर्सेज सेम लग रहे हैं, तो इसीलिए इसको एब्सोल्यूट एडवांटेज बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं हम, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट की कॉस्ट कम आने पर दूसरे देश के कंपेरिजन में कॉस्ट कम आई है, प्रोडक्शन फिर भी सेम है, यानी कि दस दस रुपये दोनों के लगे, दस दस दोनों रिसोर्सेज हमने दोनों के दस दस लगाए और प्रोडक्शन एक ने बारह का कर दिया, एक ने सिर्फ दस का ही करा, तो फ़ायदा किसका हुआ, इसका हुआ ना। वैसे ही इसमें है कंपेरेटिव में क्या है कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट एक की कम आई है, एक की ज़्यादा आई है, और लेकिन प्रोडक्शन दोनों का सेम है, तो फ़ायदा किसका हुआ, जो कम कॉस्ट में हम ज़्यादा प्रोडक्शन करते हैं। ये इसका जो मेन पॉइंट क्रक्स इसका इसमें सिर्फ यही है, इसके बाद कुछ भी नहीं रह जाता इस थियरी में। ये दी किसने थी, ये दी थी डेविड रिकार्डो ने। डेविड रिकार्डो ने दी थी, कब दी थी, 1870 में। जो फर्स्ट थियरी थी वो दी थी सिक्सटीन सेंचुरी में आई थी, सेकंड वाली 1776 में आई, थर्ड वाली कब आई, 1817 में। ये जो ईयर्स हैं, ये जो नेम है इनके, डेविड रिकार्डो, एडम स्मिथ, ये सब याद करने ज़रूरी हैं, इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है। इनका वर्क क्या था, on the principles of political economy and taxation. ये सिर्फ याद करने की बात है, स्टैटिक क्वेश्चन है कि इनका, इन्होंने किस पर ये बात करी थी, इनका वर्क था principles of political economy and taxation. Direct यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है कि एक तरफ दे देंगे वर्क दे देंगे, एक तरफ पूछ लेंगे किसने दी है, तो मैच कर देंगे हम कि डेविड रिकार्डो ने किस पर बात करी थी, पॉलिटिकल प्रिंसिपल्स उन्होंने दिए थे। अब इस थ्योरी में क्या था, इन्होंने कहा था comparative advantage का मतलब क्या था कि एक देश की प्रोड्यूस करने की एबिलिटी कैसी है, कम अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पर दूसरे के कंपैरिजन में, कि दूसरी कंट्री के कंपैरिजन में एक कंट्री कम अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पर उतना ही प्रोड्यूस कर पा रही है, तो इसका फ़ायदा है। जो लेबर है वो तो सेम रहेगा, देखो लेबर कॉस्ट है वो डिसाइड करती है दोनों प्राइस की कमोडिटीज़ को, दोनों कमोडिटीज़ के प्राइस को। एंड एक मैंने सिर्फ इसमें की की पॉइंट लिखे हुए हैं, जैसे कि इसका की पॉइंट बनता है constant returns to scale. Constant returns to scale हमारे comparative advantage भी माना जाता है। अभी कुछ अजम्पशंस हैं, इनका क्या है, क्यों है, कैसे है, ये सही से उन्होंने डिफाइन नहीं किया हुआ, तभी ये इनका क्रिटिसिज्म बनता है लास्ट में, क्योंकि इन्होंने सही से कुछ वैलिड रीज़न नहीं दिए, एक अनरियलिस्टिक उनकी अजम्पशंस होती है, तो इसीलिए बाद में ये बाद में क्रिटिसिज्म बन जाते हैं। और ये सिर्फ लेबर कहते हैं कि सिर्फ लेबर ही है प्रोडक्शन का फैक्टर। ऊपर की जितनी भी तीनों थ्योरी थी ना, mercantilism भी, absolute advantage भी एंड कंपेरेटिव वाली भी, तीनों में सिर्फ लेबर की बात करी गई है। वैसे तो फैक्टर प्रोडक्शन कई सारे होते हैं ना, लैंड, लेबर, कैपिटल, मशीनरी, जो मशीनरी वैसे कैपिटल में आ जाती है, एंड एक होता है एंटरप्रेन्योर। तो इसमें सिर्फ लेबर की बात करी गई थी पहले जो तीन theories हैं।
आखिर में जो आएगी ना उसमें बात करते हैं दूसरे की। अभी तक सिर्फ जितनी भी थियरी थी उसमें क्या था, लेबर की बात करी जा रही थी और बोल रहे थे कि लेबर होमोजीनियस है, उनकी सप्लाई अनचेंज है, कि उनकी सप्लाई सेम ही रहेगी, जैसी आ रही है, कम आ रही है, ज़्यादा आ रही है, वो सेम ही रहेगी। ये इनकी अजम्पशंस है कुछ। इसको ना two by two by one model बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? टू से है दो कंट्री, टू से है दो कमोडिटी एंड वन से है वन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन। कौन सा? वही लेबर, कि एक लेबर है, दो देशों की बात हो रही है एंड दो ही तरह की कमोडिटीज़ को वो प्रोड्यूस कर रहे हैं। इसमें बार्टर सिस्टम भी आता है। अब इसके फ़ायदे क्या थे? इसमें ना competitive advantage की बात करी गई थी, सिर्फ ओवरऑल एफिशिएंसी की बात नहीं करी थी। ओवरऑल एफिशिएंसी किसमें बात करी गई थी? Absolute advantage के अंदर। म्यूचुअल बेनिफिट की बात इसमें करी गई, global value chains, inform trade policy से इसके कुछ फ़ायदे थे। अब वही नुकसान क्या आते हैं, वही जो इसके अजम्पशंस है, फुल एम्प्लॉयमेंट ऐसा मानती है, इमोबिलिटी फैक्टर्स होती है, इग्नोर करती है डिस्ट्रीब्यूशन इम्पैक्ट्स को एंड परफेक्ट कंपटीशन इसके अंदर अज्यूम किया जाता है। ये इसके कुछ आ, नुकसान है हम बोल सकते हैं, बाकी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मेन चीज़ सिर्फ इसकी यही है कि competitive advantage किसने दी, क्या इसके अंदर मेन पॉइंट था, दी किसने थी, डेविड रिकार्डो ने। मेन पॉइंट क्या था, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। लास्ट जो आती है वो हमारी आती है factor endowment theory. Factor endowment theory किसने दी थी? हेक्शर एंड ओले ने दी थी। कब दी थी? अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी में या फिर अर्ली नाइनटीन हंड्रेड इसको हम बोल सकते हैं। Factor endowment नाम से अब पता चल रहा है, अभी तक जितने भी हमने करे कहीं भी फैक्टर की बात नहीं थी ना, तो इसीलिए उसमें एक ही फैक्टर था, क्या? लेबर। इसमें क्योंकि factor endowment की बात आ गई है, इसका मतलब दो फैक्टर की इसमें बात करी जाएगी। ये सिर्फ याद करने का तरीका है कि ना इसमें दो फैक्टर्स की बात करी गई, कौन कौन से? लेबर एंड कैपिटल। उनका प्रपोर्शंस कैसा है कि किसी देश में किस मात्रा में पाए जाते हैं, कि लेबर ज़्यादा है या कैपिटल ज़्यादा है, उस बेस पर ट्रेड डिसाइड होना चाहिए। International trade theories जो है वो यही बात करते हैं ना कि ट्रेड किस अकॉर्डिंग होना चाहिए, इस अकॉर्डिंग है कि जैसे उनके फैक्टर है ना वो डिसाइड करेंगे कि किस तरीके का ट्रेड होगा। अगर आपके पास लेबर ज़्यादा है तो आप लेबर से बनी चीज़ों को export कर दो, अगर आपके पास कैपिटल ज़्यादा है तो ऑब्वियसली आपके लिए कैपिटल वाले गुड्स को बनाना आसान रहेगा, तो उसको export कर दो। तो इसमें ये बात करी गई थी कि हर एक कंट्री के जो International trade में factor endowments का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है कि किसी किसी देश में वो कुछ कुछ रिसोर्सेज तो स्कैरसिटी में पाए जाते हैं, किसी किसी में एबिडेंस में कुछ भी रिसोर्सेज हो सकता है, चाहे वो कैपिटल हो या फिर लेबर हो। एक फर्म, किसी भी फर्म हो या कंट्री हो, उसकी competitive advantage क्या बनेगी ये डिसाइड करते हैं उसके फैक्टर्स, कि अगर किसी देश में लेबर ज़्यादा है, कैपिटल ज़्यादा है, ये डिसाइड करेगी उसकी competitive advantage, यानी कि उस अकॉर्डिंग इसकी competitive advantage मानी जाएगी International trade के लेवल पर।
अगर हमारे पास वही बात है कि एबिडेंस में हमारे पास लेबर है, एबिडेंस मतलब प्रचुर मात्रा में ज़्यादा हमारे पास लेबर है या कैपिटल है तो उसको export कर देंगे, अगर कम है वो चीज़ हम इम्पोर्ट कर देंगे कि हमारे पास जिस कमी है वो इम्पोर्ट कर देंगे, यानी वही वाली बात है म्यूचुअल बेनिफिट। ये भी कौन सी थियोरी है, म्यूचुअल बेनिफिट की। परफेक्ट कंपटीशन, इसमें भी वही असम्पशंस है कि परफेक्ट कंपटीशन होगा, फ्री ट्रेड, बाकी सारे सेम से हैं कि एक फैक्टर प्राइस इक्वलाइजेशन, इसमें बोलते हैं कि लेबर और कैपिटल है, आप कुछ भी लगाओ दोनों के प्राइस इक्वल रहेंगे, ऐसा इसका मानना था। जितनी भी असम्पशंस है ज़्यादा पढ़ने की वैसे नीड नहीं होती क्योंकि लग यही इनका क्रिटिसिज्म वैसे बन जाती हैं, मतलब पढ़ने की जो का मतलब कि ईजी है ये काफ़ी ज़्यादा सारी, नाम से पता चल जाएगा जितनी भी इसमें फैक्टर की बात करेंगे एंड और कुछ इस पर समझ ऐसा कि नहीं है। परफेक्ट कंपटीशन की इसमें बात करी गई थी, इसको two by two by two model बोलते हैं। क्यों? दो तो कंट्रीज़ हैं, दो कमोडिटीज़ हैं एंड दो इसमें फैक्टर्स हैं। कौन कौन से? Labour and capital. Labour and capital, capital को के दिखाते हैं वैसे। लेबर एंड कैपिटल दो फैक्टर्स हैं। पहले वाली जो तीन थी mercantilism, absolute advantage and comparative advantage, तीनों में सिर्फ लेबर था, इसके अंदर कैपिटल भी आ गई है। इसके अंदर बोला गया है कि किसी ऊपर जो था ना, जैसे ऊपर था इसमें भी यही है कि जो प्राइस होगा वो कैसे डिसाइड होगा, मार्जिनल प्रोडक्टिविटी कैसी है फैक्टर्स की। मार्जिनल प्रोडक्टिविटी का मतलब होता है कि एक फैक्टर लेबर है कैपिटल वो कितना प्रोड्यूस कर पा रहे हैं, उस अकॉर्डिंग उनका प्राइस डिसाइड होगा। इसका नुकसान क्या थे, वही कि इमोबिलिटी फैक्टर्स मान जाता है कि अदर फैक्टर्स कि टेक्नोलॉजी की इसमें बात ही नहीं करी गई, परफेक्ट कंपटीशन तो ऐसा होता ही नहीं है, ये अनरियलिस्टिक अजम्पशंस हैं, डिस्ट्रीब्यूशन अनइक्वल है, ये सब बातें करेगी। और जो मेन इसका क्रिटिसिज्म था वो पढ़ने लायक है, क्या लियोन्तिफ पैराडॉक्स, ये अलग से एक टॉपिक बन जाता है। अभी तक किसी भी थियोरी में किसी ने कोई क्रिटिसिज्म नहीं दिया था। लियोन्तिफ ने इसके अंदर एक क्रिटिसिज्म किया, इसका क्रिटिसिज्म इन द सेंस उसने बोला कि जो इस थियोरी का मानना है ना कि अगर आपके पास लेबर ज़्यादा है तो इसको बाहर, इसके लेबर वाली चीज़ों को बाहर भेजो, अगर, अगर आपके पास कैपिटल ज़्यादा है तो कैपिटल वाली चीज़ों को बाहर भेजो, बट ऐसा सच में क्या कंट्रीज़ कर रही हैं? ऐसा नहीं है। इनका मानना ये था, इन्होंने एक पैराडॉक्स दिया। पैराडॉक्स का मतलब होता है कि हम कह सकते हैं विरोधाभास। विरोधाभास का मतलब कि जहाँ पर हमें आभास हो रहा है, हमें फील हो रहा है कि ये थ्योरी उस अकॉर्डिंग नहीं है, विरोध है, वहाँ पर अलग ही बात चल रही है, कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है, जो इस थ्योरी का मानना है ना उसके अकॉर्डिंग नहीं चल रहा है। कहाँ पर इन्होंने स्टडी करी थी? यूएस में। इन्होंने देखा कि जो यूएस है, क्योंकि यूएस के पास क्या चीज़ ज़्यादा थी, कैपिटल पैसा ज़्यादा है यूएस में, तो उनको तो कैपिटल वाली चीज़ों को क्या करना चाहिए, export. कि अगर उनके पास पैसा ज़्यादा है तो पैसे वाली चीज़ को बनाओ और बना बना के दूसरे देशों में भेजो। इसका मानना ये था कि ऐसा होना चाहिए थ्योरी के अकॉर्डिंग तो, बट इन्होंने फाइंड किया कि ऐसा नहीं हो रहा है वहाँ पर, वहाँ पे हो रहा है export कर रहे हैं वो किसको export मतलब भेज रहे हैं, वो भेज रहे हैं लेबर से बनी चीज़ों को, जो टेक्सटाइल है जो लेबर बनाती है उनको तो वो export कर रहे हैं, यानी भेज रहे हैं जो उन्हें मंगाना चाहिए। उल्टा जो कैपिटल वाली चीज़ों को, उनके पास तो भाई ज़्यादा है कैपिटल, फिर भी वो मंगवा रहे हैं, इंपोर्ट कर रहे हैं वो मशीनरी को, तो ऐसा क्यों है? इसका मतलब तो थ्योरी प्रूफ सही नहीं प्रूव हुई। इनका मानना ये था। इनका पूरा नाम ये था वेस्ले लियोन्तिफ। नाइनटीन फिफ्टीज़ में इन्होंने ये थियोरी दी थी। कब दी थी? नाइनटीन फिफ्टीज़ में। इसको इन्होंने स्पेसिफिक फैक्टर्स मॉडल भी बोला है। जो लियोन्तिफ पैराडॉक्स है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है इससे कि लियोन्तिफ पैराडॉक्स क्या था, उसके अकॉर्डिंग ये था कि क्रिटिसिज्म किया, क्रिटिसिज्म किया गया factor endowment थ्योरी का, कि factor endowment थ्योरी कहती है कि जिसके पास जो ज़्यादा है उस उससे बनी चीज़ों को वो export करे, बट यूएस ऐसा नहीं कर रहा था। उसके पास कैपिटल ज़्यादा थी बट वो कैपिटल से बनी चीज़ों को क्या कर रहा था, इंपोर्ट कर रहा था। तो ये तो उल्टा हुआ। इनको जो इन्होंने काम किया इसके लिए इनको नोबेल प्राइज़ भी मिला नाइनटीन सेवेंटी थ्री में, जो उन्होंने रिसर्च करी थी इनपुट आउटपुट एनालिसिस के ऊपर। इस इन्होंने एक कंपोजिट कमोडिटी थ्योरी भी दी थी। एंड इन्होंने रीज़न बताया कि मैंने जो प्रूफ किया ये थ्योरी गलत है, इसके क्या रीज़न हो सकते हैं, क्योंकि भाई हेक्शर ओली ने तो अपने अकॉर्डिंग सही दिया है, हेक्शर ओली ने तो अपने अकॉर्डिंग सही बात करी, तो क्यों ये सही प्रूफ नहीं हो रही है। इनका मानना था कि ना इन्होंने सिर्फ ऐसा बोल दिया कि लेबर है कैपिटल है, ये तो नहीं बोला ना कि लेबर स्किल है या अनस्किल है। कि अगर हमारे जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया है, इंडिया में लेबर ज़्यादा है, इंडिया में क्या लेबर ज़्यादा है, बट क्या ज़्यादा होने का मतलब ये हुआ कि हम लेबर से बनी चीज़ों को इम्पो export करेंगे? नहीं, ये चीज़ भी तो मैटर करती है कि क्या वो स्किल है, क्या इतने ज़्यादा मैटर नहीं करता, क्वांटिटी मैटर नहीं करती है, क्वालिटी मैटर करती है। क्या मैटर करती है? क्वालिटी। कि जो हमारे पास लेबर है क्या वो इतने स्किल्स हैं? अगर स्किल्स नहीं हो, स्किल्ड उनके अंदर नहीं है मतलब, तो फिर हमें बाहर से मंगवाने पड़ेंगे। जो लेबर वाली चीज़ें हैं वो बाहर से, वही इनका मानना था कि हमारे पास भले ही लेबर कम है लेकिन वो ना स्किल है, इसीलिए हम इनको भेज रहे हैं। हम टेक्सटाइल को बाहर भेज रहे हैं, टेक्सटाइल से जो उनका बिजनेस था उसको वो बाहर export कर रहे थे, क्योंकि उनके पास कैपिटल ज़्यादा थी लेकिन उसकी क्वालिटी इतनी नहीं थी, क्वालिटी ऑफ कैपिटल कम थी, इसीलिए वो मशीनरी को बाहर से मंगवा रहे थे जापान वगैरह से। तो ये उन्होंने रीज़न दिया कि शायद ये रीज़न हो सकते हैं कि लेबर ज़्यादा होने का मतलब ये नहीं है कि वो स्किल भी है, क्या पता वो स्किल अनस्किल हो, ठीक है। एक ये फैक्टर, दूसरा कैपिटल की, कैपिटल की क्वालिटी कैसी है ये बात भी डिसाइड करती है। दूसरा क्या, ट्रेड बैरियर, कि किसी देश में क्या पता बैरियर्स कैसे लगे हों। दूसरा कि टेक्नोलॉजिकल डिफरेंसेस भी हो सकते हैं। ये इनके कुछ रीजंस थे। हमारी जो classical theories है वो कंप्लीट होती हैं।
कौन कौन सी करी हमने? फर्स्ट करी mercantilism की, सेकंड करी Absolute Advantage की, थर्ड करी कंपेरेटिव की एंड फोर्थ करी फैक्टर की। इनको इसके बाद हम करते हैं क्लासिकल के बाद आती है हमारी मॉडर्न वाली। मॉडर्न में जो फर्स्ट है, वैसे जो क्वेश्चन आता है वो आता है ज़्यादातर क्लासिकल वाले से भी, क्योंकि क्लासिकल वाली ज़्यादा इन डेप्थ उन्होंने बताई हुई है, वैलिड रीजन उन्होंने दिए हुए हैं, किस किस ने दी है, एडम स्मिथ ने, डेविड रिकार्डो ने, हेक्शर ओलिन ने, इन सब के नाम याद करने हैं, इनके ईयर्स याद करने हैं। एंड classical theories को क्या बोलते हैं, इंटर कंट्री बेस्ड थियोरी बोलते हैं, ये चीज़ भी याद करनी है। अब आती है मॉडर्न वाली। मॉडर्न को बोलते हैं इंट्रा फर्म, क्या बोलते हैं, इंट्रा फर्म इंडस्ट्री थियोरी। इसको पढ़ते हैं हम। फर्स्ट है हमारी country similarity theory. ये किसने दी थी? स्टीफन लिंडर ने। किसने दी थी? स्टीफन लिंडर ने 1961 के अंदर। जितनी भी theories है ना वो सारी ऐसी आई हुई हैं कि पहले वाली हमारी कब आई थी, 1500 टू 1800 के आसपास, यानी सिक्सटीन सेंचुरी में। फिर आई थी 1776 में, नेक्स्ट वाली 1776 में आई, फिर 1861 में आई थी वो, फिर ये नाइनटीन नाइनटी, ये ट्वेंटी सेंचुरी के पास आई थी। ये वाली कब आई थी, एटीन, सॉरी ये 1817 में आई थी। यानी जितनी भी आ रही है ऐसी लाइन वाइज आ रही है। सबसे पुरानी कौन सी है हमारी, mercantilism. ये जो है हमारी country similarity theory, ये आई थी 1961 में। किसने दी थी? स्टेफन लिंडर ने दी थी। इनका मानना क्या था कि हम ना नाम से याद करते चलेंगे कि कंट्री की सिमिलैरिटी, कि कंट्री की सिमिलैरिटी की उन्होंने बात करी थी। सिमिलैरिटी यानी कि समानताएँ क्या हैं, दो देश हैं उनके बीच में क्या समानताएँ हैं। समानताएँ कैसी, उनका डेवलपमेंट लेवल, उनका डेवलपमेंट लेवल अगर सेम है ना तो वो सोचती हैं कि जो चीज़ मेरे देश में चल गई क्यों ना मैं इसको उस देश में बेचूं जहाँ पर जो मेरे जैसा है, कि हम दोनों जैसे हम सेम सेम है, दोस्त दोस्त सेम सेम से है, तो क्या पता जो मुझे पसंद आई यानी मेरे देश के लोगों को पसंद आई, यहाँ पर वो चीज़ चल गई, वेल एस्टेब्लिश्ड हो गई, रेप्यूटेड है, क्यों ना मैं उसको दूसरे देश में भी ट्राई करूँ, export करूँ। बट बेसिक बात क्या है कि सिमिलैरिटी होनी चाहिए कि उस देश में भी जो डेवलपमेंट लेवल है वो सेम होना चाहिए, ऐसा बोला था स्टीफन ने। इनका मानना था ये जो थियोरी है वो इंट्रा इंडस्ट्री trade theory है। इंट्रा इंडस्ट्री है, देखो ये इंट्रा है, इंटर नहीं है, ये क्या है, इंट्रा। इंट्रा का मतलब एक ही की बात करी जा रही है, वहीं पर अगर इंटर आ जाएगा तो दो जनों की बात हो जाएगी। एंड, uh, इसमें क्या था, ये की पॉइंट है इसके कि ब्रांड नेम बनाना, प्रोडक्ट रेपुटेशन करना कैसे है उसको आगे बढ़ेंगे, लेकिन इसके की पॉइंट ये है एवरेज पर कैपिटा इनकम, ये कुछ की पॉइंट है। की पॉइंट मैंने ऊपर इसलिए लिखे हुए हैं हर एक थ्योरी के कि लास्ट मोमेंट पर अगर हम सिर्फ ये ही देख लेते तो हमें पूरी थ्योरी याद हो जाती है एंड ये थ्योरी अच्छे से समझ में आ जाएगी। देखो एग्जाम्पल है, एक कंट्री है, उसने कुछ प्रोड्यूस किया, उस देश में अपने डोमेस्टिक मार्केट में उसने उसको सेल किया, वहाँ पर वो चल गया, ब्रांड बन गया, उसने सारी डिमांड को मीट कर दिया। ठीक है, कुछ भी कोई प्रोडक्ट है इंडिया का, फॉर एग्जांपल इंडिया है, इंडिया ने कुछ प्रोड्यूस किया, चल गया अपने देश की मार्केट में, डोमेस्टिक, डोमेस्टिक होता है घरेलू, जो उसकी खुद की देश की मार्केट थी वहाँ पर वो चीज़ चल गई, ब्रांड बन गया, डिमांड को उसने मीट कर दिया। उसके बाद उसने सोचा क्यों ना मैं इसको export करूँ उस देश में जहाँ पर डेवलपमेंट लेवल है वो सेम है, जिस लेवल पर मैं हूँ, जितनी हमारी ट्रिलियन इकोनॉमी बनी हुई है, क्यों ना मैं, क्या पता उनका टेस्ट भी सेम हो, क्या पता उनका टेस्ट सेम हो, हमारी एवरेज पर कैपिटा इनकम है वो सेम है, क्या पता ये चीज़ वहाँ पर भी चल जाए। तो जहाँ पर सिमिलैरिटी होगी, क्या होगी, सिमिलैरिटी होगी, वहाँ पर ये थ्योरी अप्लाई होती है। इसके अंदर सिर्फ इतना ही है कि country similarity theory के अंदर जहाँ पर हमारा देश मिलते जुलते की बात होगी, हमारे से मिलता जुलता है, तो वहाँ पर ये चीज़ वर्क करेगी, ऐसा इनका मानना था। नेक्स्ट जो थ्योरी आती है वो हमारी आती है प्रोडक्ट लाइफ साइकिल थ्योरी। जितनी भी modern theories है ना, इसमें सिर्फ इतना करना है कि किसने दी है, कब आई है एंड मेन पॉइंट क्या था, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं आएगा, ये तो बल्कि हमने ज़्यादा ही कर लिया है। नेक्स्ट क्या है प्रोडक्ट लाइफ साइकिल थ्योरी, ये किसने दी थी, रेमंड वर्नर ने दी थी नाइनटीन सिक्सटीज़ में। ये भी कब आई थी, नाइनटीन सिक्सटीज़ में आई थी, ऊपर वाली भी नाइनटीन सिक्सटी वन में आई थी, इसका एग्जैक्ट ईयर नहीं है, बस नाइनटीन सिक्सटीज़ में आई थी। इसके अंदर तीन स्टेजेस की बात करेगी product life cycle, P L C, product life cycle की तीन स्टेजेस होती हैं। वैसे तो देखो बेसिकली चार होती है ना स्टेजेस किसी भी प्रोडक्ट लाइफ साइकिल की, अगर हम जनरली देखते हैं तो चार होती है ना, कि पहले कोई प्रोडक्ट है वो नया आएगा, इंट्रोडक्शन होएगा। कौन कौन सी होती है कि कोई प्रोडक्ट है वो पहले इंट्रोडक्शन हुआ उसका, ऐसे होती है ना हमारा ग्राफ बनता है कि इंट्रोडक्शन हुआ उसका, उसके बाद उसने धीरे धीरे ग्रोथ करना स्टार्ट किया, ग्रोथ के बाद वो मैच्योरिटी पे चली गई, ग्रोथ के बाद वो मैच्योरिटी पर चली गई, यहाँ पर पीक पॉइंट पर, यानी कि कोई, कोई भी जैसे कि कोलगेट है, किसी का भी एग्जांपल ले सकते हैं, कोलगेट, दंत कांति, कि शुरू शुरू में पहले वो आए, इंट्रोडक्शन हुआ, फिर ग्रोथ में गए, ग्रोथ के बाद वो मैच्योरिटी पे पहुंच गए, मैच्योरिटी के बाद के उसके बाद वो उनके बढ़ने की संभावना नहीं होती कि बस कमा लिया उन्होंने जितना कमा लिया, इसके बाद तो वो डिक्लाइन ही होएंगे। क्या होएंगे, डिक्लाइन। वैसे चार स्टेजेस मान जाती है, हमने काफ़ी बार पढ़ा है, लेकिन इस थ्योरी में सिर्फ तीन स्टेजेस की बात करी गई है। किस किस की, न्यू प्रोडक्ट की, न्यू प्रोडक्ट का मतलब वही इंट्रोडक्शन वाली, फिर मैच्योरिटी एंड स्टैंडर्डाइज। यहाँ पर जो ग्रोथ वाला पॉइंट है ना उसको इन्होंने स्किप कर दिया है, ग्रोथ वाले पॉइंट को क्या कर दिया, स्किप कर दिया है। एंड तीन पॉइंट इन्होंने सिर्फ तीन स्टेजेस की बात करी है, new product, maturity and standardize, N M S, हम ऐसे याद कर सकते हैं N M S, new product, maturity, S से स्टैंडर्डाइज। न्यू प्रोडक्ट के अंदर क्या है कि ना दो देश हैं, कोई भी जो देश है जो डेवलप हो चुके हैं या फिर जहाँ पर डेवलपमेंट चल रही है, डेवलप हो चुके हैं, for example U S and U K वगैरह बोल सकते हैं हम, एंड जहाँ पर डेवलपमेंट अभी चल रही है फॉर एग्जांपल इंडिया, तो इन देशों में कुछ इन्वेंशन हुई, कुछ क्या हुआ, इनोवेशन हुआ।
इनोवेशन हुआ तो इनके लिए ये क्या है, न्यू प्रोडक्ट है। इनफैक्ट पूरी पूरे ग्लोबल लेवल पर ये प्रोडक्ट क्या है, न्यू प्रोडक्ट है। इनको लगा कि हमारे देश में जो इनोवेशन हुआ हम उसको बाहर export करते हैं। शुरू शुरू में देखो ये जो नीचे के पॉइंट होंगे सारे सेम होंगे कि शुरू शुरू में इनकी सेल्स कम होती है, लोग इतना जानते नहीं है, प्रॉफिट बहुत कम होता है, इनफैक्ट लॉस भी हो सकता है। शुरू शुरू में ये होता है। फर्स्ट स्टेज तो सिंपल है। सेकंड में क्या, मैच्योरिटी। मैच्योरिटी का मतलब इतना मैच्योर हो गया है वो प्रोडक्ट, मार्केट में एक मैच्योरिटी आ गई है। इसके बाद जो सेल्स है वो बढ़ने का कोई चांस नहीं है। सेल्स बढ़ेगी भी ना तो डिक्रीजिंग रेट पर बढ़ेगी। मैंने काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट फॉर्म में लिखा हुआ है समझने के लिए कि सेल्स बढ़ेंगी बट एट डिक्रीजिंग रेट पर। प्रॉफिट क्या डिक्लाइन होना शुरू कर देते हैं, profit starts declining and customer की प्रिजर्वेशन। देखो ये, ये मैंने पॉइंट इसलिए लिखा हुआ है कि डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि कस्टमर को प्रिजर्व करने की बात कहाँ पे होती है, मैच्योरिटी में। यहाँ पे क्या कस्टमर है उनके जो उसको प्रिजर्व करेंगे, यहाँ पे तो कस्टमर बने बनाए हैं, तो इसीलिए उसको प्रिजर्व करने के कि जितने हैं कम से कम इनको तो बना के रखें हम, इसीलिए कस्टमर प्रिजर्वेशन की यहाँ पे बात करी थी। यहाँ पे कस्टमर को अवेयर करते हैं, कस्टमर को अवेयर करते हैं या फिर उनको बनाने की, एक्वायर करने की यहाँ पे हम लिख सकते हैं। अगर हम ऐड करना चाहें ना तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि कस्टमर को एक्वायर करने की बात यहाँ पे करी गई एंड यहाँ पे कस्टमर को प्रिजर्व करने की। दो स्टेजेस होगी हमारी, न्यू प्रोडक्ट एंड मैच्योरिटी। इनके जो फीचर्स है वैसे वो सेम है, मिलते जुलते जो हमने करे थे। लास्ट वाली जो है ये है स्टैंडर्डाइज। स्टैंडर्डाइज का मतलब जैसे कहते हैं ना कि अब ये चीज़ स्टैंडर्डाइज हो गई है, इसके बाद से कुछ नहीं हो सकता, मार्केट ना स्थिर हो चुकी है, स्टेबलाइज हो चुकी है। एक पॉइंट पे आकर मार्केट जैसे कि बढ़ा, ये बढ़ा बढ़ा बढ़ा, बस इसके बाद इतना ही रहेगा। इसके बाद अगर कुछ होएगा ना, बढ़ने से तो रही, सिर्फ नीचे ही जाएगी। इस, इनका कहना ये है कि जो सेल्स है बहुत ही जल्दी से नीचे आने लगती है, प्रॉफिट है वो भी, वो सेल्स से भी नीचे, कि अगर सेल्स पहले दस हज़ार की थी वो ना अब आठ हज़ार की हो रही है, बहुत जल्दी जल्दी गिर रही है। एंड जो प्रॉफिट थे वो सेल्स से भी जल्दी जल्दी गिरने लगे हैं। इसका मानना ये है, यानी मिलती जुलती सेम है ना वैसी जैसे हम पढ़ते हैं उसमें कि introduction stage, growth stage, maturity stage and saturation, ये वो वाली है डिक्लाइन वाली, कि यहाँ पर इसके बाद से वो बढ़ेगी नहीं, यहाँ से वो गिरेगी ही गिरेगी। ये हमारी सेकंड थ्योरी थी प्रोडक्ट लाइफ साइकिल थ्योरी। किसने दी थी ये? रेमंड वर्नर ने दी थी नाइनटीन सिक्सटीज़ में। थर्ड हमारी थ्योरी आती है global strategic rivalry theory. ये किसने दी थी? पॉल क्रुगमैन ने एंड कैल्विन लैनकेस्टर ने दी थी। नाइनटीन एटीज़ में ये थियोरी आई थी, global strategic rivalry theory. जो स्ट्रेटेजिक वर्ड है हम यहाँ से समझ सकते हैं कि स्ट्रेटेजी, स्ट्रेटेजी वर्ड वैसे आया कहाँ से है? आर्मी वगैरह, मिलिट्री वगैरह से, कि वो ना स्ट्रेटेजी बनाते थे दुश्मन को हराने के लिए। जहाँ पे भी स्ट्रेटेजी अगर ये राइवलरी नहीं भी लिखते ना तो भी हम समझ जाते कि स्ट्रेटेजी बना किस लिए रहे हैं, अपने एनिमीज़, अपने दुश्मनों के लिए। कि इनका मानना ऐसा है कि हमारे पास, हमारे पास ना ऐसी स्ट्रेटेजी एडवांटेज है कि हम अपने दुश्मनों से बेहतर कर सकते हैं, दूसरों से बेहतर कर सकते हैं। ये पूरी थ्योरी इसी पर बेस होती है।
इनका मानना होता है कि जो एम एन सीज हैं उनके पास competitive advantage है दूसरे ग्लोबल फर्म्स के अलावा, कि वो उनके पास एक ऐसी एडवांटेज है कि जो उनके पास है वो और किसी के पास है ही नहीं। ऐसा इस थियरी का मानना होता है कि उनके पास सस्टेनेबल competitive advantage है, यानी कि वो टिके रह सकते हैं मार्केट में। अब वो किस बेसिस पे कि एंट्री बैरियर्स है या तो उस मार्केट में, कैसे रिसर्च एंड डेवलपमेंट इन्होंने इतनी अच्छी कर रखी है कि कोई दूसरा इसका मुकाबला नहीं कर सकता। कुछ भी चीज़ हो, जैसे फॉर एग्जांपल एप्पल है, एप्पल के पास इतनी एडवांटेज है, competitive advantage ऐसी है कि कोई चाह कर भी उसका मुकाबला नहीं कर सकता, ऐसा मानते हैं। हालांकि अब अ, दूसरी कंपनीज आ रही हैं इससे आगे, तो ये ये था कि एप्पल के पास आर एन डी इतनी अच्छी उन्होंने करी हुई है, I P Rs है उनके पास, ठीक है, intellectual property rights, economies of scale, क्या पता वो इस दम पर खेल रही हो कि उनके पास इकोनॉमीज ऑफ स्केल है। इकोनॉमीज ऑफ स्केल का मतलब होता है जब हम लार्ज प्रोडक्शन कर रहे हैं ना, पहले हम दस चीज़ बना रहे थे, अब हम सौ बना रहे हैं ना, तो हमें काफ़ी फ़ायदा होता है। कैसे फ़ायदा होता है? रॉ मटेरियल में भी, कि दूसरा फिक्स्ड कॉस्ट में भी, कि पहले अगर हम दस चीज़ें बना रहे थे तो, तो भी हमारी फिक्स्ड कॉस्ट इतनी आ रही थी, तो क्यों ना हम हज़ार बनाना शुरू कर दें, तो जो फिक्स्ड कॉस्ट है वो भी कवर हो जाएगी और प्रॉफिट भी हमारा ज़्यादा हो जाएगा। तो ये होती है economies of scale. Economies of scale का मतलब होता है फ़ायदे। जब हम लार्ज प्रोडक्शन करते हैं तब हमें जो फ़ायदे मिलते हैं ना, उसको बोलते हैं इकोनॉमीज ऑफ स्केल। दूसरा क्या है कि अब तो उसके पास ऐसा रॉ मटेरियल हो जो दूसरों के पास हो ही ना, इसीलिए कि वो किसी ऐसे लोकेशन में है कि लोकेशन के वाइज उसके पास ऐसा रॉ मटेरियल है। फॉर एग्जांपल गल्फ कंट्रीज़ हैं, उनके पास अब तेल के कुएँ हैं वहाँ पर, तो वो इसीलिए उनके फ़ायदा है। यूनिक बिजनेस प्रोसेस, क्या पता उनका जो बिजनेस करने का तरीका है वो इतना यूनिक है कि कोई इसको कंपटीशन में हरा ही नहीं सकता। तो ये थियरी सिर्फ इसी पर टिकी थी कि strategicrivalry उनकी, उनके पास ऐसे स्ट्रेटेजिक एडवांटेज है कि कोई राइवल फर्म उनका मुकाबला नहीं कर सकती। लास्ट थियरी जो आती है हमारी वो आती है पोर्टर्स की National competitive advantage theory. ये इंपॉर्टेंट है, वैसे समझने का इसमें कुछ भी नहीं है कि पोर्टर ने ना एक competitive advantage, देखो जो हमने पहले पढ़ी वो कंपेरेटिव थी, वो कौन सी थी? कंपेरेटिव। कंपेरेटिव का मतलब हम कंपेरिजन कर रहे थे, यहाँ पे क्या है? कंपिटिटिव। कंपिटिटिव का मतलब एक देश की अब कितनी competitive advantage है, National competitive advantage क्या है, तो कंफ्यूज नहीं होना इसमें। और ये पोर्टर ने दी थी, ये पोर्टर ने दी थी, वो थी कंपेरेटिव, वो दी थी डेविड रिकार्डो ने। पोर्टर के मानना था, वैसे देखो पहले चार चीज़ें आई थी, इसको डायमंड मॉडल भी बोलते हैं। डायमंड का मॉडल का मतलब ऐसे करके ऐसे चार चीज़ें थी पहले, एक दो तीन चार, कौन कौन सी? ये, ये, ये और ये। ये जो लास्ट वाले दो हैं ना, ये बाद में इंट्रोड्यूस हुए थे। तो अगर क्वेश्चन ऐसे भी आए तो कर सकते हैं कि पहले तो ये चार ही पॉइंट थे, बाद में दो पॉइंट और आ गए थे इसके अंदर। किसने दी थी? पोर्टर ने दी थी, माइकल पोर्टर ने दी थी। कब दी थी? नाइनटीन नाइन्टीज़ में। कब दी थी? नाइनटीन नाइन्टी में माइकल पोर्टर ने दी थी।
इसमें बोला गया था कि इन बेसिस पर हम international trade करते हैं या फिर ये चीज़ हम देखते हैं जब भी किसी देश के साथ इंटरनेशनली trade करने जा रहे हैं। क्या क्या कि पहले जो चार पॉइंट हैं जो उसने पहले दिए थे वो सारे लोकल से रिलेटेड हैं, उनमें लोकल वर्ड कॉमन आएगा कि लोकल फर्म है उनकी फ्यूचर स्ट्रेटजीज कैसी हैं, उनकी मार्केट डिमांड कैसी है, सप्लायर्स कैसे हैं, या कॉम्प्लीमेंट्री, कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब या सपोर्टेड, जैसे कि जैसा हम कर रहे हैं हमारे बिजनेस से रिलेटेड दूसरे बिजनेस वाले कैसे हैं लोकल लेवल पर, उसके बाद लोकल सोर्सेज की बात या इनपुट आउटपुट फैक्टर्स की बात। यानी पहले जो चार पॉइंट थे उसमें लोकल लेवल की बात करी गई थी, सिर्फ इसमें यही याद करना है कि कौन-कौन से पॉइंट थे, क्या-क्या उन्होंने बताया था। डायमंड मॉडल भी इसको बोलते हैं, एक याद करना किसने दी थी एंड कौन से वो छः पॉइंट थे। फिर एक था चांस एंड एक था गवर्नमेंट की, क्या पता चांस मतलब कुछ भी नेचुरल डिजास्टर आ सकता है, फ्लड्स वगैरह, ड्राउट्स वगैरह, वो सब। एंड एक गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज, पॉलिसीज़ हैं वो भी तो इफेक्ट डालती हैं किसी भी देश की international trade पर। ये हमारा टॉपिक ख़त्म होता है theories of international trade का। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो होता है बैलेंस ऑफ पेमेंट का। इस वीडियो में हम जितना भी हो सकता है international trade का वो सारा कवर करने की कोशिश करेंगे ताकि हमें बार-बार अलग-अलग से टॉपिक ना करने पड़े। इस बैलेंस ऑफ पेमेंट में क्या होता है कि ना हमें पेमेंट है जो उसका बैलेंस करना है। पेमेंट का मतलब जैसे कि किसी देश, एक देश है वो इंपोर्ट करता है एंड export करता है। इंपोर्ट करने जब करा है, बाहर से मंगवाया है तो हमें पेमेंट करनी पड़ेगी। export जब उसने किया है तो बाहर से पेमेंट आएगी। तो जो पेमेंट है दोनों की, इंपोर्ट की पेमेंट और export की पेमेंट, इन दोनों में एक बैलेंस होना चाहिए। क्या होना चाहिए? बैलेंस, यानी इक्वल होनी चाहिए। तो ये इसकी बात करती है कि किसी भी देश की बैलेंस ऑफ पेमेंट की जो सिचुएशन है, जो पोजीशन है, वो बैलेंस होनी चाहिए, क्योंकि इससे डिसाइड होता है उसकी नेट पोजीशन कैसी है। नेट पोजीशन का मतलब कि क्या वो फॉरेन लैंडर है या फॉरेन बोरोवर है। लैंडर कब होएगी? जब उसके पास ज़्यादा पैसा आया हुआ है, उसने export ज़्यादा किया हुआ है, तो वो फॉरेन लैंडर बन जाएगी। वहीं बोरोवर कब? जब उसने इंपोर्ट ज़्यादा किया हुआ है। उसकी official reserve holding and trading कैसी है, ये सब उसका कैसे पता चलता है? बैलेंस ऑफ पेमेंट की पोजीशन से। इसमें क्या आता है कि इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट का एक इंटीग्रल एस्पेक्ट होता है। क्या क्या फीचर्स होते हैं इसके? इकोनॉमिक है, यानी कौन कौन से स्कोप हो कह सकते हैं इसको, या फिर किस चीज़ से रिलेट करती है। इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू होता है इसके अंदर, अकाउंट एंड स्टैटिस्टिकल स्टेटमेंट होती है, ये एक रिलेशन होता है इसमें रिसीविंग एंड पेमेंट के बीच में। मैंने शॉर्ट फॉर्म यूज़ की हुई है, इसका मतलब है रिसीविंग एंड जो पेमेंट है उनके बीच में। गिवन पीरियड ऑफ टाइम, कि एक पीरियड ऑफ टाइम मैंने बताया कि इंपोर्ट और export के बीच में बैलेंस होना चाहिए, पर कितने टाइम के लिए? क्या पूरी ज़िंदगी का हिसाब नहीं, हर एक देश नॉर्मली ना एक देश एक ईयर का माना जाता है कि एक देश ने एक साल में कितना इंपोर्ट किया, कितना export किया, क्या उसका बैलेंस बन रहा है। तो एक गिवन पीरियड होता है टाइम का, नॉर्मली वो एक साल ही होता है एंड हमेशा बैलेंस होना चाहिए, ऐसा इसका मानना है कि ऑलवेज बैलेंस होना चाहिए। एंड ये काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव है, यानी कि इसके अंदर गुड्स नहीं आते सिर्फ, सर्विसेज भी आती हैं, इनकम भी आती है और कैपिटल भी आती है। कैसे आती है वो आगे पढ़ेंगे कि गुड्स आते हैं, सर्विसेज आती है, इनकम आती है और कैपिटल भी आती है। उसके बाद जो मेन पॉइंट देखो ये है कि कैटेगरीज। अब बैलेंस ऑफ पेमेंट में हम वैसे दो तरह के अकाउंट पढ़ते हैं, current account and capital account. ये जो फाइनेंशियल अकाउंट है वैसे अलग से कुछ नहीं है, ये इसी का पार्ट है, कैपिटल अकाउंट का ही पार्ट है फाइनेंशियल अकाउंट। बट अगर इसको अलग से स्टडी करना चाहे तो कर सकते हैं कि current account, capital account and financial account, तीन तरह के हमारे पास अकाउंट हुए। करंट अकाउंट डील करेगा गुड्स एंड सर्विसेज के साथ, क्या कि जो हमने बाहर बेचा, बाहर कुछ भी, या तो अगर गुड्स हैं, अभी थोड़ा सा इसमें क्लियर नहीं होएगा बट बता देती हूँ कि जो गुड्स हैं उसको हम मर्चेंडाइज या विजिबल कैटेगरीज में डालेंगे, क्योंकि देखो गुड्स है उसको हम देख सकते हैं, विजिबल है वो, उनको टच कर सकते हैं, टेंजिबिलिटी उसके अंदर होती है, तो गुड्स आएंगे इस, इस कैटेगरीज में। सर्विसेज आएंगी इस पर, इनविजिबल होती है सर्विसेज। अगर हमने कुछ बैंकिंग की, इंश्योरेंस की, टूरिज्म की, ये जो फैसिलिटीज़ हैं, अब देश के अंदर भी हो या बाहर हो, सर्विसेज तो कहलाई जाएंगी। तो ये जो सर्विसेज है ये इनविजिबल के अंदर आएंगी, यानी कि जो गुड्स एंड सर्विसेज है इसी के अंदर तीन कैटेगरी बा-, बांटी हुई हैं। एक होता है यूनिलैटरल ट्रांसफ़र। यूनिलैटरल देखो जहाँ पे भी यूनी वर्ड आ जाए, यूनी का मतलब होता है वन, यूनी का मतलब क्या होता है वन। जैसे ऊपर हमने पढ़ा ना बाईलेटरल, बाईलेटरल क्या था, दो तरीके, दो की बात करी गई थी, जहाँ पे बाई वर्ड आएगा वो होता है दो, जहाँ पर वन, अ, यूनी हो वहाँ पे उसका मतलब होता है वन। यूनिलैटरल ट्रांसफ़र का मतलब किसी एक तरफ से ट्रांसफ़र हुआ है। अगर हम गुड्स बेच रहे हैं, दोनों तरफ से ट्रांसफ़र होता है ना कि हमने गुड्स दिए, दूसरों, दूसरों ने पैसे दिए। सर्विसेज में यही कि हमने गुड सर्विसेज दी, दूसरों ने पैसे दिए। लेकिन यूनिलैटरल में क्या होगा, हम गुड़ गुड़ देंगे, गुड्स देंगे या सर्विसेज देंगे, लेकिन बाहर से कुछ भी नहीं आएगा। बट ऐसा कौन करता है? ऐसे करते हैं सब जो फैमिली मेम्बर्स हो गए, रिलेटिव्स हो गए, जाने पहचाने वाले हो गए, यानी जो हमारे बिलोंगिंग्स है जिनके साथ वो वाले, या फिर जो चैरिटीज़ वाले हो गए। अब देश में एक देश से बाहर कब होता है, अब अगर कोई बाहर रहता है, एन आर आई है, वो अपने घर घर पर पैसे पहुंचाएगा, वो इसके अंदर आएगा। दूसरा, अगर किसी देश के दो देशों के में से किसी एक देश के अंदर कुछ नेचुरल डिज़ास्टर हुआ, ठीक है, प्राकृतिक आपदाएं जिसको बोलते हैं, जैसे बाढ़ वगैरह आ गई तो करते हैं ना दान वगैरह, चैरिटीज़ वगैरह, तो वो इसके अंदर आएगा कि वो ये तो नहीं है ना कि भी इस उम्मीद से करते हैं अभी मैंने तेरे को दान दिया, अगले साल मेरे को दियो, ऐसा तो नहीं होता। वो एक तरफ का होता है, यूनिलैटरल ट्रांसफ़र होता है, वो सब इसके अंदर आएगा करंट अकाउंट के अंदर कि goods and services and unilateral transfer. Capital account के अंदर क्या आएगा, कैपिटल ट्रांसफ़र होंगे। कैपिटल यानी बड़ी जो चीज़ें होती हैं, अब वो शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों दो हिस्सों में हो सकती हैं।
फाइनेंशियल अकाउंट में क्या आएगा, जो गवर्नमेंट से रिलेटेड है, ये किससे रिलेटेड है, गवर्नमेंट से, यानी कि रिजर्व से रिलेटेड है। किससे, रिजर्व। इसके अंदर ना हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स आएंगे, गोल्ड में अगर जो चेंजेस हुए हैं वो आएंगे, इंटरनेशनल मॉनेटरी फ्लो कैसा है, बॉन्ड्स, स्टॉक, रियल एस्टेट में जो इन्वेस्टमेंट करी है बिजनेस में वो सब आएगा। क्या वो इस करंट में सिर्फ गुड्स एंड सर्विसेज आएंगे, कैपिटल में हमारे कैपिटल ट्रांसफ़र आएंगे। फाइनेंशियल अकाउंट में क्या गवर्नमेंट से जो रिलेटेड है इसके अंदर हमारे रिजर्व्स आएंगे, गोल्ड आएगा, या फिर हमने दूसरे देश में जैसे कि इक्विटी में पैसा लगाया हुआ है, बॉन्ड्स में पैसा लगाया हुआ है, रियल एस्टेट, रियल एस्टेट मतलब जैसे प्रॉपर्टीज़ वगैरह उसमें पैसा लगाया हुआ है, इन्वेस्टमेंट करी हुई है दूसरे बिजनेस में, यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फ्लो कैसा हो रहा है ये उस पर बात करता है। अब एक टर्म होती है balance of trade. Balance of trade और बैलेंस ऑफ पेमेंट में फ़र्क होता है। बैलेंस ऑफ पेमेंट है ना जो, वो बड़ी टर्म है, और बैलेंस ऑफ trade इसका ही एक छोटा सा हिस्सा, क्योंकि हमने पढ़ा बैलेंस ऑफ पेमेंट में गुड्स एंड सर्विसेज दोनों आएंगे, लेकिन बैलेंस ऑफ trade में क्या आएगा, सिर्फ गुड्स आएंगे। क्या आएंगे, सिर्फ गुड्स आएंगे। तो ये फ़र्क है कि बैलेंस ऑफ पेमेंट में, बैलेंस ऑफ पेमेंट में दोनों आएंगे, बैलेंस ऑफ trade में क्या आएंगे, सिर्फ गुड्स आएंगे। यानी जो विजिबल कैटेगरी वाले हैं, जो उनका कमर्शियल बैलेंस है, सिर्फ वो कमर्शियल बैलेंस इसके अंदर आएगा। बैलेंस उसका बैलेंस आएगा कि इसका जो हमने गुड्स में कि एक देश से दूसरे देश में जो गुड्स का ट्रांसफ़र हुआ उसका बैलेंस इसके अंदर आएगा। बैलेंस ऑन मर्चेंडाइजिंग गुड्स, हमेशा ये एग्जाम वो दिया हुआ है, अलग से पॉइंट है कि हमेशा ना इंडिया में जो बैलेंस ऑफ trade है वो देखा गया है कि डेफिसिट में ही रहा है अभी तक तो इंडिया, क्योंकि और ये जो डेफिसिट है ये हमें क्या दिखाता है कि फॉरेन करेंसी की इनएफिशिएंसी है दूसरों की तुलना में, कि हमारे देश की जो export क्योंकि हम कम कर रहे हैं, इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं, जिसकी वजह से डेफिसिट हुआ है और हमारा देश अभी तक इसमें सिर्फ लॉस में ही रहा है। डेफिसिट मतलब हमने जो दूसरे देश से मंगाया ज़्यादा है और दिया कम है अभी तक। ये अभी थोड़ी सी चीज़ें थोड़ी सी ब्लर होएंगी बट आगे आगे समझ में आएंगी कि क्या होता है, ये डेफिसिट क्या होता है, सरप्लस क्या होता है। अभी इतना समझना है कि बैलेंस ऑफ trade में हमारे सिर्फ गुड्स वाली ट्रांजेक्शन्स आती हैं एंड, uh, जो विजिबल हैं, गुड्स हमारे विजिबल होते हैं, सर्विसेज हमारी विजिबल नहीं होते, यानी कि इसके अंदर कैपिटल ट्रांसफ़र नहीं आएगा सिर्फ ये, क्योंकि करंट अकाउंट हमने ऊपर पढ़े ना करंट अकाउंट कैपिटल अकाउंट, तो ये सिर्फ करंट अकाउंट से डील करता है। किससे, करंट अकाउंट से। करंट अकाउंट में क्या था, गुड्स एंड सर्विसेज थे, कैपिटल अकाउंट में क्या था, कैपिटल ट्रांसफ़र थी, तो वो नहीं होती इसके अंदर। और इसके अंदर देखो इसका जो बैलेंस है, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं बैलेंस, तो जो बैलेंस है तीन तरीके से हो सकता है, या तो हमारा हो सकता है फेवरेबल, या हो सकता है अनफेवरेबल, या फिर हो सकता है बैलेंस। फेवरेबल का मतलब क्या होता है कि हमने ना export ज़्यादा करे हैं और इंपोर्ट कम करे हैं। अनफेवरेबल का मतलब हमने export कम करे हैं, इंपोर्ट ज़्यादा करे हैं। बैलेंस का मतलब हमने export भी इतने करे हैं जितने इंपोर्ट करे हैं। तो इंडिया कौन से केस में फॉलो, फॉल होता है, इस वाले में कि हम export कम करते हैं और इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं। जब हमारा बैलेंस ऑफ ट्रेड इनफेवरेबल होता है, अनफेवरेबल होता है ना, तो उसी को हम डेफिसिट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डेफिसिट, यानी कि घाटा। हमारा घाटा है कि हमने दिया कम है। देखो अब सोचेंगे दिया कम है तो घाटा कैसे, हमने export करा है, अगर हम export करेंगे हमारे पास पैसा आएगा दूसरे देश से तो हमारा फ़ायदा है ना, तो वो हमने कम किया है और दूसरे देशों से मंगाया ज़्यादा है। अब जनरल रूल क्या होता है बैलेंस ऑफ पेमेंट का, कि जितनी भी हमने जो रिसीव किया, जितनी भी रिसीव जो हम रिसीव करते हैं उसको क्रेडिट में डालते हैं ना, जो हमने रिसीव किया उसमें से जो हमने पेमेंट करी उसको माइनस करने पर जो बैलेंस आएगा, जो बैलेंस आएगा उसी को डेफिसिट या सरप्लस बोलते हैं। अगर हमने वही वाला पॉइंट कि अगर हमने export ज़्यादा करा तो हमारा हो जाएगा सरप्लस, अगर हमने इंपोर्ट ज़्यादा करा तो हो जाएगा डेफिसिट, अगर हमारे दोनों इक्वल है तो क्या हो जाएगा हमारा बैलेंस। इन दोनों में देखो अगर बैलेंस है तब इक्विलिब्रियम है, अगर इन दोनों के या तो डेफिसिट है या सरप्लस है, दोनों ही डिसइक्विलिब्रियम की सिचुएशन है। हम सोचते हैं कई बार कि हमारा घाटा है तो वो ही डिसइक्विलिब्रियम माना जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर हमने export ज़्यादा किया है ना तो ये भी डिसइक्विलिब्रियम माना जाता है। और ऐसा माना जाता है कि आइडियल यही है कि हमारे पास बैलेंस रहे, ना ज़्यादा हो ना कम हो। अब आती है कुछ छोटी छोटी सी टर्म की इनफ्लो ऑफ मनी क्या होता है, कि इनफ्लो ऑफ मनी हमारे पास पैसा आ रहा है, इनफ्लो यानी पैसा फ्लो हो रहा है, हमारे पास पैसा आ रहा है। कहाँ से आ रहा है? दो तरीके से आएगा, या तो हमने कमाया है या हमने उधार लिया है, या तो हमने कमाया है या हमने उधार लिया। कमाया कैसे है? export करके, ठीक है। अभी जो export है ये तो या तो गुड्स में किया होगा या सर्विसेज में किया होगा, कैसे भी किया हो इससे कोई मतलब नहीं है, पैसा आया है। हमने कुछ ट्रांसफ़र किया, प्राइवेट ट्रांसफ़र हुआ है, डिविडेंड दिया है, इंटरेस्ट सॉरी लिया है, हमारे पास आया है, जिसके हमने बाहर पैसा लगा रखा है वहाँ से डिविडेंड बना है, या फिर हमने लोन पे पैसा दिया हुआ है वो इंटरेस्ट आया है, एंड गिफ्ट्स आए हैं हमारे पास, जो हमने पढ़ा था ना यूनिलैटरल वाला कि एक तरफ से पैसा आया है जो एनआरआई वगैरह भेज देते हैं हमारे पास, एंड रॉयल्टी अगर हमारे पास आई है। वहीं बोरोइंग, देखो हम सोचेंगे कि बोरोइंग तो नेगेटिव टर्म है, लेकिन इसको कैसे हम इनफ्लो बोल सकते हैं? हमें सिर्फ ये देखना है कि पैसा आया कहाँ से है, ये नहीं देखेंगे कि कमाया है या उधार लिया है। पैसा आना चाहिए, पैसा आना चाहिए। तो ये क्रेडिट, एक जितनी भी हम पढ़े हैं ना क्रेडिट वाली टर्म आएंगी, ये क्रेडिट क्या क्या होएगा अगर हमने खुद से कमाया है या फिर उधार लिया है। क्या क्या? FDI कि हमने फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करी है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट करी है, या फिर N R I, N R I का सॉरी ये क्या है, सोर्स ऑफ बोरोइंग, कि वहाँ से हुआ है कि हमारे देश में किसी ने करी है FDI, हमारे देश में करी है, एफपीआई करी है, एनआरआई ने डिपॉजिट किया है, कुछ लोन हमने लिया है। देखो लोन अगर हमने लिया है ना, ये क्या है, ये क्रेडिट आएगा। क्या होएगा? क्रेडिट। क्यों? हमने लोन लिया है तो पैसा आएगा ना हमारे पास, हमने लोन लिया है तो पैसा आएगा। अब वो किस मैटर से आया, कहाँ से आया, ये चीज़ मैटर नहीं करती है। इनफ्लो होना चाहिए तो लोन भी इसके अंदर आएगा, और कॉमर्शियल बोरोइंग जितनी भी हमने बाहर से पैसा लिया है, उठाया है, वो सब इसके अंदर आएगा। यानी इनफ्लो ऑफ मनी में क्या आएगा, पैसा आएगा।
इसके ही अपोजिट आएगा हमारा आउटफ्लो ऑफ मनी। इसके अंदर सिर्फ पैसा देखेंगे बाहर जा रहा है, अब वो कैसे जा रहा है ये नहीं मैटर करता, या तो हमने खर्च करा है या फिर हमने लैंडिंग करी है। हालांकि लैंडिंग करने के बाद हमें बाद में तो पैसा मिलेगा ही ना, लैंडिंग करने का मतलब हमने किसी को उधार दिया है, आज के दिन हमने उधार दिया है, कल के दिन हमको वो वापस मिलेगा, वो बाद की बात है। आज के दिन तो पैसा गया है ना, तो वो क्या होएगा हमारा आउटफ्लो ऑफ मनी। ये दो छोटे छोटे से टर्म हैं, कई बार इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम इनफ्लो है तो क्या बोरिंग्स इसमें आएंगी? हाँ आएंगी, बोरिंग्स हुई है तो हमने पैसा हमारे पास आया है तो वो आएंगी। अब ये वही है कि कंपोनेंट्स ऑफ BOP, इसको एक चार्ट के फॉर्म में है कि देखो करंट अकाउंट होता है, कैपिटल अकाउंट होता है, जो फाइनेंशियल अकाउंट है ना वो इसी का पार्ट है। करंट अकाउंट के अंदर हम क्या क्या पढ़ते हैं, बैलेंस ऑफ trade पढ़ेंगे, इनकम अकाउंट वाला पढ़ेंगे, यूनिलैटरल ट्रांसफ़र पढ़ेंगे। ट्रेड में क्या गुड्स का भी हो सकता है, सर्विसेज का भी हो सकता है। ये जो सर्विसेज का है और ये गुड्स का है। जो विजिबल होते हैं वो गुड्स का होता है। ये लॉन्ग टर्म कैपिटल वाला, short term capital, long term में ये FDI, N F P I, short term capital hot money, short term capital क्या होती है, हॉट मनी होती है। ऑफिशियल फाइनेंशियल अकाउंट, ये जो फॉरेन रिजर्व, ये भी सिर्फ चार्ट सा है, आगे इसको करते हैं। Balance of payment, current account के अंदर क्या क्या आएगा, देखो ये चार्ट के थ्रू समझाया हुआ है। फर्स्ट आती है हमारी टर्म करंट अकाउंट। क्या आता है, करंट अकाउंट। करंट अकाउंट हमारा डील करेगा इनकम से, ये इसका पॉइंट है। इसका जो बैलेंस आएगा, आएगा वो क्या आएगा, नेट इनकम। अब इसके अंदर बैलेंस ऑफ तीन चीज़ें आएंगी। बैलेंस ऑफ trade, जो ट्रेड यानी कि देखो बैलेंस ऑफ trade किससे डील करेगा, सिर्फ गुड्स से, यानी जो विजिबल गुड्स हैं, जो मर्चेंडाइज हैं उससे। सेकेंड चीज़ आएगी बैलेंस ऑफ इनविजिबल, जो सर्विसेज वाले हैं, बैंकिंग, इंश्योरेंस, टूरिज्म, ये सब हो गए। रिमिटांसेस अगर हमें कुछ मिले हैं, प्रॉफिट्स एंड इंटरेस्ट है, वो भी इस किसके अंदर आएगा, इनविजिबल के अंदर। एंड जो थर्ड आता है वो होता है यूनिलैटरल ट्रांसफ़र सर्विस। इसी को हम अनरिक्विटेड एंड वन साइडेड भी बोलते हैं। समझने में आसानी होएगी इससे कि वन साइडेड का मतलब एक ही तरफ से आ रहा है, या तो वो इनवर्ड हो रहा है या आउटवर्ड हो रहा है। जैसे किसी ने गिफ्ट दिया या कोई डोनेशंस हुई out the nation, out of the nation, कि बाहर से अगर किसी ने डोनेट किया या कोई एनआरआई है वो अपने घर पैसे पहुंचा रहा है, वो सब क्या है, यूनिलैटरल है। वो अब इस आशा में तो नहीं पहुंचा रहा है कि मेरे को भी मेरे घर वाले देंगे, या फिर अगर दे भी रहे हैं तो वो ऐसे नहीं है कि जितने उसने दिए उतने ही। समझ में आ रहा है कि जि-, जो हम गुड्स एंड सर्विसेज में क्या होता है, एक एक्सचेंज की बात होती है। किसकी बात होती है, जब भी trade होता है मेन पॉइंट क्या होता है, एक्सचेंज होना चाहिए। एक्सचेंज होना चाहिए कि गुड्स हम दे रहे हैं, पैसा हम ले रहे हैं। इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं है, वो जो चीज़ देंगे कुछ भी ऐसा नहीं होगा कि वो लेंगे भी उतना ही। पर्सनल रिमिटेंसेस भी इसके अंदर आ सकते हैं, गिफ्ट्स एंड डोनेशंस आ सकती हैं, इनवर्ड एंड आउटवर्ड दोनों तरीके से हो सकता है।
एक आती है इसके अंदर इन्वेस्टमेंट इनकम कि जो हमें सब्सिडरी से इनकम हुई है, लोन पे जो इंटरेस्ट है, इन्वेस्टमेंट पे जो इंटरेस्ट है, डिविडेंड है, ये सब। यानी करंट अकाउंट में हमने क्या क्या पढ़ा, गुड्स एंड सर्विसेज पढ़े, यूनिलैटरल ट्रांसफ़र पढ़ा एंड हमने पढ़ी इनकम। जो इन्वेस्टमेंट वाली हमारी इनकम है वो हमने पढ़ी इसके अंदर। अब आता है हमारा, देखो ये टाइप्स ऑफ बैलेंस तीन तरीके से हो सकता है। इसी का जो करंट अकाउंट का बैलेंस है ना, करंट अकाउंट हमने पढ़ा, इसका बैलेंस तीन तरीके में हो सकता है। कौन कौन से? अगर हमने ट्रेड बैलेंस, अगर गुड्स में डील किया है तो जो उसका बैलेंस आएगा वो होएगा ट्रेड बैलेंस। बैलेंस का मतलब होता है कि हमने इंपोर्ट export ज़्यादा क्या किया है, कि अगर इंपोर्ट किया है या export ज़्यादा किया है तो इन दोनों के डिफरेंस को हम बोलते हैं बैलेंस। तो जो अगर गुड्स से डील करेगा वो ट्रेड बैलेंस, जो सर्विसेज से डील करेगा वो हमारा क्या आ जाएगा, एक मिनट, अच्छा ट्रेड बैलेंस के अंदर हाँ दोनों चीज़ें आएंगी। ट्रेड बैलेंस ये यहाँ पे समझने की चीज़ है, जो बैलेंस ऑफ trade है ना, बैलेंस ऑफ trade है उसमें तो सिर्फ हमारा आएगा गुड्स, लेकिन जो ट्रेड बैलेंस है, जो ट्रेड बैलेंस है इसके अंदर हमारी दोनों चीज़ें आ जाएंगी, हमारी मर्चेंडाइज भी आ जाएगी और सर्विसेज, यानी गुड्स एंड सर्विसेज दोनों आएंगे। इनकम बैलेंस है इसके अंदर जो investment income, net international compensation to employees, ये सब आएगा। यूनिलैटरल में वही, अ, जो नेट गिफ्ट्स हमने दिए हैं वो सब। जो बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस होते हैं इनको कई बार हम करेंसी क्राइसिस भी बोल देते हैं। बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस को ही हम करेंसी क्राइसिस भी बोलते हैं। सेकंड पार्ट था इसका कैपिटल अकाउंट। हमने जो करंट अकाउंट पढ़ा उसमें हमने क्या पढ़ा, इनकम के बारे में हमने पढ़ा, नेट इनकम वहाँ से आएगी। यहाँ पे किस चीज़ से डील करेगा, एसेट्स एंड लायबिलिटीज से। किससे? एसेट्स एंड लायबिलिटीज से, यानी ओनरशिप की बात होती है। डिफरेंस यही है कि इसमें ओनरशिप की बात होती है, वहाँ पर हम सिर्फ कमा रहे हैं, ऐसा तो नहीं है कि वो चीज़ हमारी ही होगी है, हमने गुड्स एंड सर्विसेज बेचे हैं या इन्वेस्टमेंट कहीं करी है, वहाँ से जो इंटरेस्ट मिला सिर्फ वो वाली बात। इसके अंदर ओनरशिप की बात आएगी, यानी कि FDI आई फिर FPI। FDI and FPI क्या होता है कि foreign direct investment and FPI मतलब फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। समझाती हूँ, जैसे कि अगर हमने ये दोनों चीज़ें हैं देश के बाहर हम कर रहे हैं, अगर हमने बाहर देश के बाहर किसी इन्वेस्टमेंट अगर हमने ऐसी जगह करी है जहाँ पर हम चाहते हैं कंट्रोल लेना, फॉर एग्जांपल अगर हमने शेयर्स में इन्वेस्ट किया है ना, तो क्या हमारे हमने अगर दस परसेंट तक अगर किया है, ये चीज़ इसमें मायने रखती है क्या कि अगर हमने दस परसेंट तक उसमें हमारा शेयर है ना, तो वो FDI माना जाएगा कि हमारा हिस्सा सिर्फ उसके अंदर दस परसेंट है, हमें इन्वेस्टमेंट हमारी इतनी ही है, इंटरेस्ट हमें इतना ही मिलेगा। लेकिन वहीं अगर हमने दस परसेंट से ज़्यादा किसी में इन्वेस्ट किया है उसको बोलते हैं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। एंड ये किस लिए करी जाती है, ये ताकि कंट्रोल कर सके हम कि हमने उस देश के किसी कंट्री के कंपनी में इतना पैसा लगाया है कि हमने बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, फिफ्टी वन परसेंट इतना शेयर्स लिया हुआ है, यानी कि हमारी ओनरशिप कितनी ज़्यादा हुई ना, ज़्यादा हुई, क्यों हुई ज़्यादा? हम किसी देश में ज़्यादा शेयर क्यों चाहते हैं? ताकि हम वहाँ पे कंट्रोल कर सकें। तो मेन डिफरेंस इनके बीच में यही है कि FDI में कंट्रोल होता है, कंट्रोल करने के लिए वो FDI में इन्वेस्ट करते हैं, एंड FDI में वो इतना कंट्रोल नहीं करते हैं, वो सिर्फ उन्हें पैसे से मतलब होता है कि पैसा कमाया और निकल गए। इसमें क्या होता है कि हमने कंट्रोल करना है बिजनेस को। उसके बाद जो गोल्ड की मूवमेंट्स होती हैं, banking capital, private foreign loan, इन ये सब इसमें आएगा। Borrowing and lending from foreign countries, जो हमने बाहर से बोरोइंग करी है, लैंडिंग करी है, आ, वो हमारा क्रेडिट की अगर हम जो हमने लिया है वहीं, ये देखो मैंने सिर्फ एक पॉइंट लिखा हुआ है क्रेडिट, वहीं अगर हमने बोरोइंग किसी को दी है, मतलब लैंडिंग अगर करी है हमने बाहर, तो हमारा डेबिट हो जाएगा कि पैसा गया है। वो ये इसके अंदर वो कुछ नहीं कि लोन लिया है तो क्रेडिट, दिया है तो डेबिट, इन्वेस्टमेंट हमारे देश में हुई है तो क्रेडिट, बाहर अगर हमने करी है तो डेबिट, FDI हमारे देश में हुई है तो क्रेडिट, बाहर करी है तो डेबिट। अब फॉरेन, देखो एक चीज़ आती है इसमें, फॉरेन जो रिजर्व है ना, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो आरबीआई के पास होता है, मेंटेन करके रखती है वो, अगर उस देश से हम, उस रिजर्व में से हमने कुछ निकाला, उस रिजर्व में से हमने कुछ निकाला तो उसको बोलते हैं वो ना क्रेडिट होएगा। क्रेडिट कैसे होएगा, हमने ऊपर बढ़ा कि हमारे पास पैसा आ रहा है, क्या आ रहा है, इनफ्लो हो रहा है ना, भले ही वो कहीं से भी हो। कहने की बात तो ये है कि रिजर्व तो भी अपने ही है, अपने पैसे में से हमने निकाला तो क्रेडिट क्यों मान रहे हैं इसको, क्रेडिट मानेंगे क्योंकि पैसे का इनफ्लो हुआ है। यानी एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हमारे लिए एक्सटर्नल हुआ। क्या हुआ, एक्सटर्नल हुआ कि अगर हमने इसमें से पैसा लिया ना इस रिजर्व में से, तो इसको हम क्रेडिट करेंगे क्योंकि ये इनफ्लो है पैसे का, हमारे पास पैसा आया है। वहीं अगर हमने रिजर्व में कुछ ऐड किया है, डाला है पैसा, तो वो डेबिट होएगा। और जो इस रिजर्व के अंदर जो भी चेंजेस आए ना, मतलब बैलेंस जो आया, क्रेडिट ज़्यादा हुआ, डेबिट ज़्यादा हुआ, ये इस रिजर्व में सेट ऑफ नहीं होएगा, ये जाएगा फ़ौरन, ये कहाँ पे जाएगा, बैलेंस ऑफ पेमेंट में। कहाँ पे जाएगा, बैलेंस ऑफ पेमेंट में। ये एक्स्ट्रा पॉइंट था, इसको हमने लर्न करना है, याद रखना है कि जो इसमें जो रिजर्व में से पैसा निकाल लेंगे ना हम, निकाल लेंगे तो क्रेडिट, डाल लेंगे तो डेबिट, जो इसका बैलेंस आएगा वो इसमें नहीं सेट ऑफ होएगा, वो किसमें जाएगा, बैलेंस ऑफ पेमेंट में। अब आता है हमारे रिजर्व अकाउंट। रिजर्व अकाउंट में तो ये है कि I M F, S T R reserve, monetary gold, ये सब चीज़ें डील करती हैं। इसमें कुछ खास नहीं है। वैसे रिजर्व अकाउंट इसी का पार्ट है, किसका पार्ट है, कैपिटल अकाउंट का ही पार्ट है। यानी दो तरह के अकाउंट्स होते हैं, current account and capital account. उसके बाद दो हमारे पास ये जो छोटे टॉपिक भी है, इंपॉर्टेंट है कि ऑटोनोमस आइटम्स क्या होती हैं एंड अकोमोडेटिंग आइटम्स क्या होती हैं। ऑटोनोमस आइटम्स का मतलब है जब हम ना प्रॉफिट कमाने के लिए हमने कुछ भी एक्टिविटी करी है, भले ही हमें प्रॉफिट हो या ना हो वो बाद की बात है, लेकिन हमने ना कुछ कमाने के लिए किया है, कुछ अर्न करने के लिए किया है ना, वो एक्टिविटी हमारी आएगी ऑटोनोमस आइटम्स में।
कि इंटरनेशनल इकोनॉमिक हमने कुछ ट्रांजैक्शन करी है, कौन से वाली करी है? इकोनॉमिक। इकोनॉमिक जहाँ पर भी वर्ड इकोनॉमिक आता है वो होता है पैसे से रिलेटेड, कि हमने प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए जो भी जिन आइटम्स में डील किया है, जो भी हमारी ट्रांजैक्शन हुई है ना, वो होती है ऑटोनोमस आइटम्स। इनको अबव the line, line भी आइटम बोलते हैं। ये बैलेंस ऑफ पेमेंट की जो पोजीशन है उससे इंडिपेंडेंट होती है। उससे क्या होती है? इंडिपेंडेंट, मतलब बैलेंस ऑफ पेमेंट की पोजीशन पर इसका कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। अब देखो, अगर हमने करा तो प्रॉफिट कमाने के लिए था, लेकिन अगर प्रॉफिट नहीं हुआ, हमारे पास लॉस हुआ, तो क्या आया हमारे पास? डिसइक्विलिब्रियम आया। क्या आया? डिसइक्विलिब्रियम। इस डिसइक्विलिब्रियम को सेट ऑफ करने के लिए ही हम जो ट्रांजैक्शन करते हैं ना, उसी को बोलते हैं अकोमोडेटिंग आइटम्स। क्या बोलते हैं उसको? अकोमोडेटिंग आइटम्स। क्या है कि ऑटोनोमस में हम पैसा कमाने के लिए कर रहे हैं, पैसा कमाने के लिए कर रहे हैं, लेकिन अगर पैसा नहीं कमाया, उल्टा हमने पैसे गंवा दिए, तो जो डिसइक्विलिब्रियम हुआ ना, उसको बैलेंस करने के लिए, इस डेफिशिट को कवर करने के लिए, या फिर उस सरप्लस को कि जो सरप्लस आया उसको कवर करने के लिए जो ट्रांजैक्शन करते हैं वो होती है हमारी ऑटो अकोमोडेटिंग आइटम्स, जो कि इसका रिजल्ट है, जो कि किसका रिजल्ट है? ऑटोनोमस का। इनका रिजल्ट आया ना, इनका रिजल्ट आया कि प्रॉफिट हुआ, क्या हुआ, तो वो होती है हमारी अकोमोडेटिंग आइटम्स जो इनको सेट ऑफ करती है। यानी ये सिर्फ प्रॉफिट कमाने के लिए है, इन्हों मतलब कह सकते हैं कि देखो इन्होंने कुछ काम किया, ये छोटे भाई हैं, ये बड़े भाई हैं, इन्होंने कुछ काम किया, गलती करी, इसका भुगतान अब ये कर रहे हैं, ये इसकी माफ़ी मांग रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, ये वही कि प्रॉफिट इन्होंने कमाने की कोशिश करी, नहीं हुआ, तो अब इनको भुगतना पड़ रहा है, ये कर रहे हैं। इनको बिलो the line भी बोलते हैं। एंड ये डिसइक्विलिब्रियम को करेक्ट करने के लिए होती हैं। डिसइक्विलिब्रियम को करेक्ट करने के लिए हम करते हैं कि जो डिसइक्विलिब्रियम यहाँ पे आया ना, उसी को करेक्ट करने के लिए यहाँ पर अकोमोडेटिंग आइटम्स करी जाती हैं। ये मेन इसका डिफरेंस होता है। अब देखो डिसइक्विलिब्रियम क्या होता है बैलेंस ऑफ पेमेंट में। हम सोचते हैं डिसइक्विलिब्रियम का मतलब है ये नेगेटिव टर्म है तो सिर्फ डेफिसिट होगा, नहीं, सरप्लस और डेफिसिट दोनों इसके अंदर आते हैं। कौन कौन से फैक्टर, सरप्लस क्या होता है, डेफिसिट क्या होता है, तो हमने पढ़ लिया था पहले ही कि अगर हमारे export ज़्यादा है तो सरप्लस, अगर हमारे इंपोर्ट ज़्यादा है export से तो डेफिसिट होता है। फैक्टर्स कौन कौन से हो सकते हैं कि हमारे पास डिसइक्विलिब्रियम आया है। कुछ फैक्टर, फैक्टर्स होते हैं economic factors, political factors and social factors. Economic में वही कि high domestic price, cyclical fluctuations, large scale developmental expenditure. इसके अंदर वैसा कुछ नहीं है। देखो डिसइक्विलिब्रियम यही है कि सरप्लस कब आएगा, जब हमारा क्रेडिट ज़्यादा है। क्रेडिट मतलब हमारे पास पैसा ज़्यादा आया है तो हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या हो जाएगा, सरप्लस में। वहीं अगर हमारे पास पैसा कम आया है, हमने दिया ज़्यादा है, तो क्या हो जाएगा, डेफिसिट हो जाएगा। अब जो डिसइक्विलिब्रियम आया है ना, ये कितने तरीके का हो सकता है, ये इंपॉर्टेंट है। डिसइक्विलिब्रियम कितने तरीके का हो सकता है, हमारे पांच तरीकों का। पहला है साइक्लिकल। साइक्लिकल का मतलब जैसे कि हम ये ना अपने आप सेट ऑफ हो जाता है वैसे तो, कि हमारे पास हमने कुछ करना चाहा लेकिन हमारा इंपोर्ट हुआ, कभी export हुआ, सॉरी कभी इंपोर्ट ज़्यादा हुआ, कभी export ज़्यादा हुआ, कभी प्रॉफिट हुआ यानी कभी लॉस हुआ, कभी सरप्लस या फिर कभी डेफिसिट, ये ऐसे चलता रहता है, साइक्लिकल होता है इसका। सेकंड आता है सेक्युलर। सेक्युलर में देखो जो सेक्युलर है ये पूरी इकोनॉमी पर असर डालता है कि लॉन्ग टर्म के लिए कुछ हमारे पास डिसइक्विलिब्रियम आया है। स्ट्रक्चर में क्या होता है, पूरी इकोनॉमी पर फ़र्क नहीं पड़ता कि सिर्फ एक सेक्टर पर, कि सिर्फ एक सेक्टर पर फ़र्क आया है, चाहे फिर वो होम कंट्री हो या अब्रॉड में हो, दोनों पर इफेक्ट पड़ेगा इसका। कि फॉर एग्जांपल शूज़, शू वाली कंट्री जो इंडस्ट्री है उस पर इफेक्ट पड़ा है। हम पूरी इकोनॉमी को नहीं देख रहे हैं, ऐसा नहीं देख रहे कि शू पे भी, क्लोथिंग पे भी, फर्नीचर पर भी, ऑटोमोबाइल पर भी, सब पर नहीं, सिर्फ एक सेक्टर पर जो आएगा उसे बोलते हैं स्ट्रक्चरल। यानी कि ये किससे रिलेटेड है, स्ट्रक्चर से, कि स्ट्रक्चर के किसी एक पार्ट पर आया है। सेकुलर में किस पे आएगा, लॉन्ग टर्म के लिए होता है और पूरी इकोनॉमी पर इस पर असर पड़ता है। टेम्परेरी क्या कि कुछ टाइम के लिए आया, अपने आप एडजस्टेड हो जाएगा, एक साइड की मूवमेंट जब होती है तब होता है। फंडामेंटल, फंडामेंटल मतलब इसने अपनी जड़ थमा ली है बिल्कुल, ये ज़्यादा लंबे टाइम के लिए होता है। जैसे क्रोनिक होता है ना, कहते हैं ना कि पूरे लंबे टाइम के लिए होता है, ये टिका रहता है, परसिस्टेंट होता है। यानी कि पांच तरीके का है, cyclical, secular, structural and temporary. ज़्यादातर तो ये स्ट्रक्चरल और सेकुलर में से क्वेश्चन आता है कि स्ट्रक्चर और सेकुलर में क्या डिफरेंस है। स्ट्रक्चर सेकुलर का पूरा इफेक्ट पड़ता है पूरी इकोनॉमी पर, स्ट्रक्चर का इफेक्ट पड़ता है सिर्फ एक स्ट्रक्चर के एक पार्ट पर, यानी कि सिर्फ एक सेक्टर पर। अब जो हमारे पास इक्विलिब्रियम आया, डिसइक्विलिब्रियम आया, इसको ठीक करने के कौन-कौन से मेजर्स हो सकते हैं? दो तरीके से हो सकते हैं, monetary and non monetary. Monetary का मतलब पैसे से रिलेटेड, कि हम जैसे कि इसमें होता है ये इन्फ्लेशन डिफ्लेशन नहीं आएगा, ये बस बता रखा है कि मॉनेटरी वाले में क्या कि deflation, depreciation, devaluation, exchange control, ये चार मेथड है जब पैसे से रिलेटेड हम कुछ मेजर्स अपना सकते हैं। वहीं ये चीज़ें जो हैं चारों ये पैसे से रिलेटेड नहीं है डायरेक्ट, ये रूल्स वगैरह बना के हम करते हैं। ये कैसे करते हैं, रूल्स बना के करते हैं, करते हैं इनको कि क्या होता है, देखो कई बार डिफरेंस इनमें कंफ्यूजन होती है ना डेप्रिसिएशन और डिवैल्यूएशन में, इसमें अच्छे से क्लियर हो जाएगी कि डिफ्लेशन क्या होता है। पहले तो सबसे फर्स्ट मेजर है हमारा डिफ्लेशन। डिफ्लेशन क्या होता है, इसके हमें पता है इन्फ्लेशन क्या होता है, महंगाई। डिफ्लेशन क्या, इसका उल्टा कि हम ना मार्केट में जो क्वांटिटी ऑफ मनी है वो गवर्नमेंट कम, वो कम हो जाती है मार्केट में, पैसे की जो, अ, पैसे की जो क्वांटिटी है वो कम हो जाती है। क्यों, किस लिए करी कम जाती है, ताकि प्राइसेस को कम करा जा सके। कि देखो प्राइ अगर हम मनी कम रखेंगे जिससे लोगों की मनी इनकम कम होएगी, मनी इनकम कम होएगी, जिस बैंक जो आरबीआई है ना वो बैंक रेट को बढ़ा देता है, बैंक रेट को क्या कर देता है, बढ़ा देता है, ताकि और जो सिक्योरिटीज़ को ओपन मार्केट में सेल करने लगता है, जैसे कि जो शेयर्स वगैरह है ना उसमें डायरेक्टली वो शेयर, सेल करने लगते हैं आरबीआई, जिससे क्या होता है कि लोग ना एक्सपोर्ट्स को बढ़ावा दें, प्राइसेस में रिडक्शन करके वो export को बढ़ावा देते हैं एंड इंपोर्ट्स को वो डिस्करेज करते हैं। कैसे, लोगों की इनकम कम हो गई है, लोगों की इनकम क्योंकि घ-, घर में, घर का मतलब है एक अपने देश की कंट्री में उसमें कम हुई है हमारे देश में, तो हमारे पास इनकम कम है तो हम इंपोर्ट कैसे करेंगे, कैसे ही नहीं करेंगे। तो इसीलिए इंपोर्ट को डिस्करेज करने के लिए एंड export को बढ़ावा देने के लिए ये करा जाता है आरबीआई के द्वारा कि डिफ्लेशन लेके आएगी, वो क्वांटिटी ऑफ मनी को कम कर देगी। उसके बाद आता है हमारा डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन क्या होता है? एक होता है एप्रिसिएशन, एक होता है डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन का मतलब हमारी जो देश की करेंसी है ना, उसकी वैल्यू कम हो गई है, उसकी वैल्यू कम हो गई है। जैसे कि एक रुपये के बदले में फॉर एग्जांपल अस्सी हमें डॉलर देने पड़, अस्सी डॉलर हमें, मतलब हमारे एक रुपये की वैल्यू अस्सी, <laughs> सॉरी, एक डॉलर की वैल्यू अस्सी रुपये है, एक डॉलर की वैल्यू हमारे अस्सी रुपये है। ये एग्जाम्पल है कि अगर एक डॉलर की वैल्यू अस्सी रुपये है, यानी कि हमारे तो कितने पैसे जा रहे हैं, उनका सिर्फ एक डॉलर। तो ये क्या है, डेप्रिसिएशन है कि हमारा इनके कंपैरिजन में छोटा है, छोटा है। देखो जितने ज़्यादा पैसे हमारे ज़्यादा लगेंगे तो वो इसका मतलब पैसे की वैल्यू छोटी है। तो अगर ऐसा होता है तो ये भी एक मेजर है। वैसे ये हम नहीं कर रहे हैं, ये खुद हो रहा है, ये मार्केट में अपने आप ही हो रहा है, ये कोई कर नहीं रहा है। डेप्रिसिएशन, एप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन कोई करता नहीं है, ये खुद होता है कि हमारे देश की जो करेंसी की वैल्यू है वो कम हो रही है। Rate of exchange of currency है वो कम हो गया है। रेट ऑफ जो किसी भी देश की करेंसी है, हमारे देश की रुपया है, किसी देश में कुछ और चलता है, ठीक है, तो वो जो है उनकी जो वैल्यू है वो कम हो जाती है। होम, जो होम कंट्री है ना, उस देश की करेंसी की वैल्यू कम हो जाना, किस टर्म में, किस रिलेशन में, फॉरेन करेंसी की तुलना में। क्योंकि देखो कैसे सप्लाई ज़्यादा हुई है, सप्लाई ज़्यादा होने का मतलब क्या है, ये देखो कब आती है सिचुएशन, जब हमने ना इंपोर्ट इतना कर दिया, इतना कर दिया है, जिससे दूसरे हम export बहुत कम कर रहे हैं लेकिन इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं। इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं, हमें पेमेंट करनी पड़ेगी, पेमेंट करनी पड़ेगी का मतलब हमें रुपया देना पड़ेगा। क्या देना पड़ेगा, रुपया। अब क्योंकि मार्केट में रुपया इतना ज़्यादा हो गया है कि उसकी वैल्यू कम हो गई है, मार्केट में रुपया इतना ज़्यादा चला गया है कि उसकी वैल्यू कम हो गई है, इसीलिए हमारे देश की जो करेंसी की जो वैल्यू है वो कम हो जाती है। कि हमारे देश में जो एक रुपये की, सॉरी, एक डॉलर की वैल्यू अस्सी रुपये है, ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि हम इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं। अब सोचो कि इंपोर्ट कौन करेगा देश में, सब इतने अमीर तो नहीं है, लेकिन जितने जो अमीर लोग हैं ना वो क्या करते हैं, इंपोर्टेड गाड़ियाँ लेंगे, इंपोर्टेड घड़ियाँ, इंपोर्टेड कपड़े, सब कुछ वो इंपोर्ट करेंगे बाहर से, जिससे क्या हो रहा है, हमारे देश का पैसा बाहर जा रहा है, यानी मार्केट में हमारे देश की सप्लाई, हमारे देश की जो करेंसी है उसकी सप्लाई ज़्यादा हो रही है, यानी मार्केट में मैकेनिज्म ऐसा बन गया है कि हमारे देश की वैल्यू कम हो जाती है, हमारे देश की वैल्यू कम हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल कहते हैं ना कि जो बार बार मेहमान आएगा उसकी वैल्यू कम हो जाती है, कहते हैं ना ऐसा कि बार बार मेहमान अच्छा नहीं लगता, वैसे ही बार बार हमारी ही करेंसी बार बार जा रही है मार्केट में तो उसकी वैल्यू घट गई है, हमारे देश की वैल्यू, करेंसी की वैल्यू घट गई है दूसरे की तुलना में।
ये एग्जाम्पल है इसका कि एक रुपये में एक, अगर हम अस्सी डॉलर हमारे हमें देने पड़ रहे हैं ये सब। इसका जो इफेक्ट पड़ता है ना वो लॉन्ग टर्म पे पड़ता है। क्या पड़ता है? लॉन्ग टर्म पर। और जो डेप्रिसिएशन हो रहा है ये खुद से हो रहा है, ये हम नहीं कर रहे हैं, ये हम नहीं कर रहे हैं, डेप्रिसिएशन खुद से हो रहा है। वहीं जो डिवैल्यूएशन है दोनों सेम है, फ़र्क बस इतना है कि गवर्नमेंट करती है खुद से, आर्बिट्रेरी वो खुद से करती है। क्यों करती है कम? ताकि देखो अगर हमारे देश की वैल्यू कम होएगी, हमारे देश की वैल्यू कम होएगी तो एक तरह से वो अनअट्रैक्टिव बनेगी, अनअट्रैक्टिव बनेगी, इसी इसीलिए ना हम कोई सोचेगा कि भाई इनसे क्यों ही हम इनको क्यों export करें, यानी कि हम इंपोर्ट को कम करेंगे। कम कैसे करेंगे, देश के लोग तो मान ही नहीं रहे हैं। तो हमने एक तरीका अपनाया गवर्नमेंट ने कि ना ऐसा करते हैं अपने देश की वैल्यू है जो करेंसी की उसको कम कर देते हैं। करेंसी की वैल्यू कम होएगी तो बाहर वाले देश भी सोचेंगे कि इनको तो कम देना पड़ रहा है, मतलब इनके देश इसके पैसे की भी वैल्यू तो बहुत ही कम आएगी, इनके लिए तो अस्सी रुपये जा रहे हैं पर हमें तो एक ही डॉलर मिल रहा है ना, हमें तो एक ही डॉलर मिल रहा है। तो उनके लिए ये अनअट्रैक्टिव सौदा बन जाता है, यानी कि उनको ये आकर्षित नहीं करता है। जो डिवैल्यूएशन है कौन करता है? सरकार करती है, डेप्रिसिएशन खुद होता है, बस ये फ़र्क है, बाकी सारी चीज़ें इसमें सेम है। यानी कि ऑफिशियल रिडक्शन कर देती है वो एक्सटर्नल वैल्यू है जो करेंसी की उसमें खुद से जान जानबूझकर, और ये लॉन्ग टर्म के लिए होता है। जो अपने आप होएगा वो होता है लॉन्ग टर्म के लिए, जो गवर्नमेंट कर रही है वो करती है थोड़े टाइम के लिए। अब गवर्नमेंट ऐसा तो नहीं है कि बहुत टाइम तक, एक साल दो दो साल तक करी जा रही है वो, या फिर बहुत ज़्यादा टाइम तक वो उसने पैसा इतना वैल्यू कम कर दिया है, ऐसा नहीं हो सकता। वो थोड़े टाइम के लिए ही करेगी गवर्नमेंट, अगर करेगी तो किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव के लिए ही करती है। तीन मेजर तो हमने कर लिया मॉनेटरी के। चौथा क्या है? एक्सचेंज कंट्रोल। इसके अंदर क्या होता है कि जो देश का में पैसा आ रहा है ना फॉरेन एक्सचेंज से, उसको ना देश, जो देश की सरकार है वो उसको सोचती है कंट्रोल करने की। जो सेंट्रल बैंक है ना, आरबीआई है हमारे देश का, तो जो आरबीआई है उसको कंट्रोल करता है कि जैसे कि एक्सपोर्टर है ना, एक्सपोर्टर बाहर गुड्स को बेच रहे हैं और पैसा उनके पास आ रहा है, तो ये कहते हैं जो तुम्हारे पास पैसा आया है ना हम हमें दे दो, हमें सरेंडर कर दो थोड़े टाइम के लिए, फॉरेन एक्सचेंज अपना तुम हमारे पास जमा करवा दो। यानी कि जो ये फॉरेन एक्सचेंज है उसका रिजर्व, उस फॉरेन एक्सचेंज का यूज़ ही अपने हाथों में ले लेती है कौन? Central bank. Exchange control का मतलब जो फॉरेन एक्सचेंज आया है उसको कंट्रोल करती है कौन? आरबीआई करती है। क्यों करती है? ताकि देखो जो इनको बोला कि जो तुमने पैसा कमाया वो हमको दे दो, ताकि जो ये इम्पोर्टर है ना हम इनमें बांट सकें। कैसे बांट सकें? अब अगर हम कंट्रोल करके रखेंगे कि भाई सिर्फ ये ये चीज़ें मंगवा सकते हैं, लाइसेंस हम इशू कर देंगे कि जो ज़रूरी चीज़ें हैं भाई इनके बिना गुजारा हो ही नहीं सकता, तो उसके लिए सिर्फ उन्होंने लाइसेंस दे दिया कि भाई तुम सिर्फ इतना इंपोर्ट कर सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं, तुम क्यों बेफालतू में मंगाए जा रहे हो कपड़े गाड़ियाँ, ये सब इनकी ज़रूरत नहीं है। तो ये सब इसीलिए करती है गवर्नमेंट ताकि लोग इंपोर्ट कम करें और export ज़्यादा करें। जितने भी हम मेजर्स करेंगे सब में यही होगा कि हम इंपोर्ट कम करें और export ज़्यादा करें।
अब हम सोचेंगे डिसइक्विलिब्रियम तो दोनों तरीके का होता है, सरप्लस भी और डेफिसिट भी, फिर क्यों हम सिर्फ ये डेफिसिट वाले पढ़ रहे हैं? क्योंकि हमारे देश के पॉइंट ऑफ व्यू से हम पढ़ रहे हैं और हमारे देश में हमेशा डेफिसिट ही चलता आया है, इसीलिए जितने भी मेजर करेंगे हम सारे कौन से करेंगे, डेफिसिट वाले। ये डायरेक्ट मेथड होता है लेकिन ये परमानेंट नहीं होता, ये परमानेंट नहीं होता, ये कुछ टाइम कुछ टाइम के लिए ही होता है। कौन सा? Exchange control. चारों मेथड हो गए हमारे। अब आते हैं हमारे नॉन मॉनेटरी वाले। मॉनेटरी वाले हमने कर लिए, पैसे से रिलेटेड वाले। अब आते हैं जो पैसे के बिना वाले होते हैं, कौन कौन से? फर्स्ट है टैरिफ्स। टैरिफ्स टैरिफ का मतलब क्या होता है, जैसे कि जो लोग इंपोर्ट कर रहे हैं ना, उन पर उनको कुछ टैक्स देना पड़ रहा है, इसको बोलते हैं हम टैरिफ। ताकि लोग ना इंपोर्ट का सब्स्टिट्यूट घर पे बनाने लगे, कहेंगे भी इतना टैक्स बाहर देना पड़ रहा है, क्यों ना अपने ही देश से खरीद लें, या फिर क्यों ना हम ही ये चीज़ें बनाने लगे, इतना बाहर हमें टैक्स देना पड़ रहा है तो क्यों ना हम अपने देश में कर लें। तो ये ये भी एक तरीके से इम्पोर्ट को बढ़ावा ना देकर export को बढ़ावा दे रहा है। सारे जितने भी ऑब्जेक्टिव होंगे हमारे यही होंगे। सेकंड तरीका हो सकता है हमारा कोटा। कोटा जो होता है ये होता है क्वांटिटी पे लगता है। कोटा से हम याद कर सकते हैं क्वांटिटी, क्याऊ क्याऊ। कोटा हमारा किस पे लगेगा? क्वांटिटी पर। जो ऊपर हमने करा वो क्या था, जितना भी इंपोर्ट करेंगे ना हम करो भी, जितना करना तुम्हें करो, बस टैक्स दे देना। ये कहते हैं कि तुम्हें जितना मर्जी टैक्स, वो जितना मर्जी export करना, इंपोर्ट करना है करो करो, लेकिन टैक्स देना पड़ेगा। तो लोग इस डर के मारे कम करते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है कि फिक्स लिमिट है कि तुम सारा नहीं कर सकते अपनी मर्जी से, इतनी ही क्वांटिटी उन्होंने फिक्स कर दिया कि तुम सिर्फ दस यूनिट ही इंपोर्ट कर सकते हो, तो उतना ही करना है। टैरिफ से हालांकि बेटर है, बट जो डब्ल्यू टी ओ है ना, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, वो इसको सही नहीं मानता है। वो कहता है कि देखो डब्ल्यू टी ओ बनी क्यों है, टैरिफ्स वगैरह को हटाने के लिए, कम करने के लिए, जितने भी ट्रेड बैरियर है इनको कम करने के लिए। तो वो कहते हैं ऐसे तो तुम अपना अपना फ़ायदा सोच रहे हो। वही वाली बात आ गई ना जो हमने theories में पढ़ी थी, सेल्फ सफिशिएंसी वाली, कि तुम अपने देश में पैसे सोच रहे हो बचाने की, तो डब्ल्यू टी ओ इसको सपोर्ट नहीं करता है। और ये रियल कॉज को भी टैकल नहीं करता, ये सिर्फ थोड़े टाइम के लिए है, कब तक लगाएंगे हम क्वान्टिटी पर भी, इसीलिए ये सही तरीका नहीं है। फोर्थ हमारा है मेथड export प्रमोशन की हम ना लोगों को ऐसे उत्साहित करते हैं कि भी तुम अपने देश की जो चीज़ें हैं उसको export करो। export कैसे करेंगे जब उनके पास खुद के पास इतना ज़्यादा होगा तभी तो, और पैसा कहाँ से आएगा? गवर्नमेंट कहती है क्यों ना हम तुमको सब्सिडी दे दें तब तो कर लोगे, क्यों ना हम टैक्स को तुम्हारा माफ़ कर दें या फिर कम टैक्स लगाएं, तुम्हें कंसेशन दे दें तब तो तुम कर सकते हो। यानी कि एक तरीके से डिप्लोमेटिक हेल्प करी जाती है लोगों की, ताकि वो लोग अपने देश के सामान को बनाएं और ज़्यादा बनाएं और उसको export करें, उसको export करें। इसमें कौन हेल्प करती है? हमारी गवर्नमेंट। ये गवर्नमेंट कहती है कि तुम export करो, इसके लिए हम तुम्हें कुछ कंसेशन देंगे, सब्सिडीज देंगे। जो हम पढ़ते हैं ना एस ई जी, जो सेल्स हम पढ़ते हैं कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स, उसमें भी क्या होता है, export को बढ़ाने के लिए वो कितनी ज़्यादा सब्सिडीज देती है गवर्नमेंट, वही वाली बात। इंपोर्ट सब्सिट्यूट क्या कि हमारे देश में ही हम इंपोर्ट बनाने लग जाएं, कि अपनी देश की इकोनॉमी को जो हमारे देश की इकोनॉमी है ना उसको सेल्फ रिलायंट बनाना, कि खुद में आत्मनिर्भर उसको बनाना, कि हम क्यों किसी पर निर्भर रहें, क्यों ना हम खुद बना लें अपना। इसीलिए तो ये फिस्कल और मॉनेटरी दोनों तरह के मेथड से किया जाता है। इंपोर्ट सब्सटीट्यूट्स ये हमने पढ़ लिए, इंपॉर्टेंट है वैसे चारों जितने भी हमने दोनों तरीके के मेथड करे ना, ये ये वाले डिसइक्विलिब्रियम को कंट्रोल करने के लिए दो तरीके हो सकते हैं, monetary and non monetary. Monetary में वो जो पैसे वाले होते हैं एंड नॉन मॉनेटरी में वो जो पैसे से रिलेटेड नहीं होते हैं। कौन कौन से हमने पढ़ लिया, डिफ्लेशन पढ़ लिया हमने, पढ़ा ना डिफ्लेशन वाला, डेप्रिसिएशन करा, डेप्रिसिएशन क्या अपने आप होता है, डिवैल्यूएशन सरकार करती है। डिवैल्यूएशन कौन करती है, गवर्नमेंट करती है। ये लंबे टाइम के लिए होता है, ये थोड़े टाइम के लिए होता है। एक्सचेंज कंट्रोल हमने पढ़ा, ये एक्सपोर्टर से कहती है अपना पैसा दे दो और इम्पोर्टर को लाइसेंस, जिनके पास लाइसेंस है सिर्फ वही इम्पोर्ट करवा सकते हैं। टैरिफ्स हमने पढ़ लिया, कोटा हमने पढ़ लिया, इसमें क्या होता है क्वांटिटी पर लगता है। टैरिफ्स में सिर्फ टैक्स लगेगा कि जितना मर्जी मंगाना है मंगाओ, लेकिन कोटा वाले कहते हैं नहीं फिक्स क्वांटिटी है तुम्हारी, तुम इतना ही मंगा सकते हो। डब्ल्यू टी इसको सपोर्ट नहीं करता है। export प्रमोशन करने के लिए हम सब्सिडीज देते हैं, इंपोर्ट का सब्सटीट्यूशन करने के लिए हम लोगों को कहते हैं कि अपने देश में ही तुम चीज़ें बनाओ जिससे कि हमारे देश में ही पैसा रहे, बाहर ना जाए। उसके बाद हम पढ़ते हैं FDI. Foreign direct investment का मतलब है कि हम किसी देश में आउट ऑफ द नेशन जाकर बाहर किसी देश में डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, ठीक है, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। इसके अंदर ना मोर देन टेन परसेंट हमारा शेयर होता है। हमने पहले पढ़ा कि अगर टेन परसेंट तक है तो वो एफ पी आई माना जाएगा, अगर टेन परसेंट से ज़्यादा है तो वो हमारा FDI माना जाएगा। ये इसके कुछ टाइप्स हैं, अभी समझ नहीं आएंगे, आगे करेंगे ना तब समझ में आएगा कि FDI में क्या है, दस परसेंट से हम ज़्यादा शेयर करते हैं। एंड क्यों करते हैं, तो क्योंकि हम ना चाहते हैं कैपिटल तो मिले ही मिले, पैसे तो मिले ही मिले, प्लस मैनेजमेंट और टेक्नोलॉजी है उस पर भी हम थोड़ा सा कंट्रोल कर सकें। FDI के अंदर हम सिर्फ चाहते हैं पैसा कमाना, कंट्रोल नहीं हम चाहते। इसके अंदर कंट्रोल एक सब्सटैंशियल इंटरेस्ट होता है हमारा, इसके अंदर ऐसा नहीं होता है। इसमें सिर्फ हम पैसा लगाते हैं। इसके अंदर क्या मैनेजमेंट और टेक्नोलॉजी भी, देखो अगर हम किसी देश में जा रहे हैं, शेयर होल्डर्स के बन रहे हैं, तो हम अपनी एक्सपर्टीज़ भी तो दे रहे हैं उनको, तो यानी कि मैनेजमेंट भी एक देश से दूसरे देश में जा रही है। ये सिर्फ पैसे के लिए होता है, ये सिर्फ पैसा कमाने के लिए। ये क्या कहता है कि हमें कंट्रोल भी चाहिए। क्या चाहिए हमें? कंट्रोल। FDI और एफपीआई में यही है। अब FDI के तरीके अलग अलग होते हैं कि हम किसी देश में जाकर डायरेक्ट FDI कर रहे हैं तो वो कैसे हो सकती है, नेचर ऑफ बिजनेस के हिसाब से, एसेट्स बेस्ड व्यू के हिसाब से एंड मोटिव बेस्ड व्यू के हिसाब से। इसको वन बाय वन करते हैं अच्छे से। देखो जो हमारा नेचर ऑफ बिजनेस के हिसाब से हमारे दो तरीके से हो सकती है, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल। हॉरिजॉन्टल FDI का मतलब होता है जो हम अपने देश में कर रहे हैं ना काम, वही हम बाहर जाकर उसी देश, उसी इंडस्ट्री में कर रहे हैं। कि अगर हम अपने देश में एक शू इंडस्ट्री में काम करते हैं, शू इंडस्ट्री में हम ट्रेड कर रहे हैं, बाहर जाकर भी हमने शू इंडस्ट्री में ही ट्रेड किया, यानी हॉरिजॉन्टल। देखो हॉरिजॉन्टल कैसे होता है, ऐसे होता है ना, अगर हम पढ़ें लाइन हॉरिजॉन्टल, अगर कोई हमें कहता है ना कि हॉरिजॉन्टल लाइन करो खींचो, तो ऐसे होती है हॉरिजॉन्टल लाइन, यानी कि जो ऐसे है, यानी कि ये क्या है, इक्वल है, ये क्या है, इक्वल है। इक्वल इन द सेंस कि हमारी जो इंडस्ट्री है हमने उसी इंडस्ट्री में जाकर किया है, सेम लेवल की जो बात करी जा रही है, किसकी बात करी जा रही है, सेम लेवल की। ये कुछ की पॉइंट्स है याद रखने हैं कि हॉरिजॉन्टल में क्या होता है, सेम लेवल पर अगर जो इंडस्ट्री हमारी है वही इंडस्ट्री में हमने बाहर किया है तो हॉरिजॉन्टल है। वर्टिकल में क्या होता है कि ना रिलेटेड होती है हमारी इंडस्ट्री, हमारी इंडस्ट्री एक ही होती है, बस फ़र्क क्या होता है कि ना ये दो तरीके से हो सकती है, एक तो बैकवर्ड एक फॉरवर्ड। समझते हैं इसको, हमारे तीन तरीके के रोल माने जाते हैं। एक तो यही कि हम प्रोड्यूसर हैं, प्रोड्यूसर हैं, चीज़ों को बना रहे हैं। अब चीज़ों को बना रहे हैं, हमें रॉ मटेरियल चाहिए, तो जो रॉ मटेरियल हमें प्रोवाइड करवाता है उसे बोलते हैं सप्लायर। कि ये प्रोड्यूसर जो बना रहा है, सप्लायर वो जो रॉ मटेरियल प्रोवाइड करवा रहा है। वहीं अब प्रोड्यूसर तो सिर्फ बनाता है, जनता तक पहुंचाने के लिए उसे सेल्स, डिस्ट्रीब्यूशन, मार्केटिंग वगैरह करनी पड़ती है। ये कौन करता है, डिस्ट्रीब्यूटर। यानी तीन तरह के रोल होते हैं किसी भी आ, किसी भी उसमें इंडस्ट्री में। तो अगर कोई प्रोड्यूसर अपने देश में वो प्रोड्यूसर है, बाहर वाले देश में वो किसी सप्लायर के साथ कॉन्ट्रैक्ट करता है, सप्लायर के साथ वो FDI में आ रहा है, उसने पैसा वगैरह लगाया है, तो उसको बोलते हैं बैकवर्ड, कि वो एक स्टेप पीछे गया है, गया है ना एक स्टेप पीछे, तो उसे बोलते हैं बैकवर्ड, कि वो यहाँ पर प्रोड्यूसर था, बाहर जाकर उसने सप्लायर के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया, तो वो क्या है हमारा बैकवर्ड FDI, क्या हो जाएगी बैकवर्ड। वही अगर हमने प्रोड्यूसर होकर सब डिस्ट्रीब्यूटर के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया तो वो हो जाएगी हमारी फॉरवर्ड। फॉरवर्ड का मतलब हम आगे गए हैं कि हम फॉरवर्ड FDI कर रहे हैं। हॉरिजॉन्टल में क्या होता है, सेम लेवल का होता है। वर्टिकल में क्या, या तो हम आगे जाएंगे या फिर हम पीछे जाएंगे। वर्टिकल कैसे होती है, ऐसे होती है लाइन, हॉरिजॉन्टल होती है ऐसे, ऐसे होएगी तो इक्वल है, ऐसे होएगी तो अनइक्वल है। अब वो अनइक्वल या तो हम आगे जा सकते हैं या फिर हम पीछे जा सकते हैं। दूसरा होता है कॉन्ग्लोमरेट। इसमें क्या होता है कि बिल्कुल ही अनरिलेटेड बिजनेस में हम कर रहे हैं। ऊपर वाले दोनों में देखो, इसमें भी शू में था तो सोचो चलो क्यों ना मैं भी शू में कर दूं, लेकिन यहाँ पे फ़र्क क्या है, ये भी प्रोड्यूसर है और ये भी प्रोड्यूसर है, या फिर ये भी सप्लायर है, ये भी सप्लायर है, या फिर ये भी डिस्ट्रीब्यूटर है, ये ही डिस्ट्रीब्यूटर है, यानी कि इनके जो लेवल है ना वो सेम है। वर्टिकल में डिफरेंस क्या आता है कि इंडस्ट्री शू इसकी भी है, शू इंडस्ट्री इसकी भी है, इसकी भी है। फ़र्क ये है कि यहाँ पे ये तीनों रोल इसके सेम होएंगे, यहाँ पे क्या अलग अलग होएंगे। एंड कॉन्ग्लोमरेट बिल्कुल अलग हो जाता है कि एक बंदा शू इंडस्ट्री का है, एक पर्सन किसी देश में शू इंडस्ट्री से बिलोंग करता है, उसने दूसरे देश में जाकर क्लोथिंग इंडस्ट्री में कर दिया, तो अलग अलग हो गई ना, अलग अलग हो गई, बिल्कुल अनरिलेटेड बिजनेस हो गया, तो उसको बोलते हैं हम कॉन्ग्लोमरेट। क्या बोलते हैं, कॉन्ग्लोमरेट FDI.
एक होती है मार्केट सीकिंग कि हम किसी देश में जाकर FDI में मतलब इन्वेस्ट क्यों कर रहे हैं, FDI क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ना हमें वहाँ पर मार्केट शेयर चाहिए, सेल्स की हम ग्रोथ करना चाहते हैं कि अपने देश में तो कमाई कमा रहे हैं, क्यों ना बाहर जाकर भी हम देखें, एक्सपेरिमेंट करके देखें तो क्या पता हमारी वहाँ पर भी चल जाए। एक होता है रिसोर्स सीकिंग कि हमें उस देश के रिसोर्स चाहिए कि बाहर वाले देश जैसे कि हमारे देश में आके कर रहे हैं, कुछ भी एमएनसी वगैरह लगा रहे हैं, क्यों लगा रहे हैं? क्योंकि हमारे पास लेबर ज़्यादा है, हमारे इंडिया में लेबर ज़्यादा है, यानी कि लोअर कॉस्ट पर इनको रिसोर्सेज मिल रहे हैं, लोअर कॉस्ट पर उनको क्या मिल रहे हैं, रिसोर्सेज मिल रहे हैं। यानी कि या तो वो मार्केट सीकिंग, सीकिंग होता है चाहना कि वो क्या चाह रहे हैं, अगर वो मार्केट चाह रहे हैं या फिर वो रिसोर्सेज चाह रहे हैं या फिर वो एफिशिएंसी चाह रहे हैं। एफिशिएंसी का मतलब देखो हमारे देश में लेबर है कि अब तो वो स्किल नहीं है, तो हम सोचें कि क्यों ना बाहर से ले लें, यानी कि हम एफिशिएंसी लेना चाहते हैं कि फैक्टर डिफरेंट factor endowment होती है, लिमिटेड नंबर ऑफ लोकेशंस हैं, रिड्यूस, देखो इसमें क्या बोला है कि एफिशिएंसी सीकिंग का मतलब हमें जो प्रोडक्शन करना है अगर वो मार्केट से काफ़ी ज़्यादा दूर है और हमारी कॉस्ट इतनी ज़्यादा आ रही है, हमें ऑपरेशन ज़्यादा करने पड़ रहे हैं, तो क्यों ना हम ऐसी जगह करें जहाँ पर हम अपनी एफिशिएंसी को बढ़ा सकते हैं, यानी कि एफिशिएंसी को सीख कर रहे हैं हम, इसीलिए हमने FDI करी क्योंकि हमारे पास वो लोकेशन हमसे दूर थी या कुछ भी कह लो, ऑपरेशन ज़्यादा करने पड़ते थे, उन ऑपरेशंस को कम करने के लिए हमने क्या किया, एफिशिएंसी सीकिंग FDI करी। एक होता है स्ट्रेटेजिक एसेट सीकिंग। स्ट्रेटेजी का मतलब एक कुछ सोच विचार कर लंबे टाइम के लिए हमने कुछ प्लानिंग करके दूसरे देश में इन्वेस्ट किया है। इंटरनेशनल कंपिटिटिवनेस बढ़ाने के लिए लॉन्ग टर्म एसेट्स में हमने जब डील करी है। फिर एक होती है greenfield. देखो ये जो हमने पहली दो करी, ये हमने करी नेचर ऑफ बिजनेस की कर ली, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल, मोटिव बेस्ड की कर ली हमने, resource seeking, market seeking, efficiency, strategic. अब जो आती है वो होती है हमारी एसेट्स बेस्ड। एसेट्स बेस्ड में जो फर्स्ट है greenfield investment. Green field का मतलब क्या होता है, हरी, जैसे कि हरा हरा, यानी कि वो सब कुछ ताज़ा ताज़ा है, हरा, इसकी ग्रीन, ये ग्रीन मैंने सही नहीं, यहाँ पे एन आएगा, ग्रीन है ये, ठीक है। greenfield इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है कि किसी देश में जाकर हम बिल्कुल शुरू से, जीरो से अगर बिजनेस को स्टार्ट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, बिजनेस को जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, इस ये होती है एसेट्स ऑगमेंटेड, कि वो एसेट्स को बना रहा है। फॉरेन में जाकर हम एक बिल्कुल न्यू मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ को सेटअप कर रहे हैं, तो उसको बोलते हैं greenfield. यानी कि ग्रीन क्या होता है, ग्रीन जैसे कि हम कहीं भी देखते हैं ग्रीन वर्ड, तो वो किस चीज़ का होता है, फ्रेशनेस का सिंबल होता है, यानी कि ग्रीन का मतलब फ्रेश, हम बिल्कुल फ्रेश कैपिट फ्रेश स्टार्ट कर रहे हैं, ज़ीरो से स्टार्ट कर रहे हैं बिजनेस को। अब क्योंकि हम फ्रेश से स्टार्ट कर रहे हैं तो हमारा रिस्क है वो ज़्यादा होएगा, सेटअप कॉस्ट भी ज़्यादा आएगी, और जो हमें हमारी गलतियां हैं हम उनसे कुछ सीख सकते हैं, क्योंकि हमारे हमने शुरू से स्टार्ट किया है तो ऐसा नहीं है कि जो गलतियां हो चुकी हैं वो हम उनको ठीक नहीं कर सकते, नहीं, हमारे पास मौका है कि हम उनको ठीक कर सकते हैं, लर्न फ्रॉम मिस्टेक, हम सीख सकते हैं उनसे। एक तरीका होता है मर्जर एंड acquisition का। मर्जर एंड acquisition दोनों अलग अलग टर्म है। मर्जर का मतलब है कि एक कंट्री है ए, कंट्री है बी, दोनों ने मिलकर हाथ जोड़ हाथ मिलाई दोनों ने और एक कंपनी बना ली अलग से सी।
ये होता है मर्जर कि दोनों मर्ज होकर एक, जैसे कि वोडाफोन और आइडिया वाले वो क्या बन गए, वी बन गया था ना वो वो वाला। एक होता है acquisition. Acquisition का मतलब एक बड़ी फर्म है ए, एक बड़ी कंपनी है ए, उसने छोटी फर्म बी को अ, अपने अंदर मिला लिया, अब्जॉर्ब कर लिया, मतलब अपने अंदर उसने एक्वायर कर लिया उसको, तो उसको बोलते हैं हम ये, उसको बोलेंगे हम acquisition. उसको क्या बोलेंगे हम, acquisition. जैसे कि जो हम एग्जांपल देखते हैं कि अनअकैडमी ने वाईफाई को, अनअकैडमी ने जो वाईफाई स्टडी वाले को एक्वायर कर लिया था, वो सब। उसके बाद हम पढ़ते हैं, देखो लेकिन इसमें क्या फ़र्क होता है, जो इसका भी एग्जिस्टेंस बना रहता है, वैसे तो नहीं है ना जो यूट्यूब चैनल है उसका वो कैसे है वाईफाई स्टडी विद अनअकैडमी ऐसे कुछ करके है ना, यानी कि इसका भी नाम चल रहा है, बस ये है कि ये इसके अंडर आ गया, यानी इसने इसको एक्वायर कर लिया है, ये बड़ी कंपनी थी इसने। तीसरी होती है हमारी brown field. Brown field जैसे greenfield है बिल्कुल उसका उल्टा है। ब्राउन brown field में हम क्या करते हैं कि शुरू से नहीं स्टार्ट करते हैं, पैसा हमने एस्टेब्लिश जो बिजनेस है हमारा उसमें हमने पैसा लगाया है। greenfield के साथ ये दोनों का कॉम्बिनेशन है, किस किस का, greenfield का भी और मर्जर एंड acquisition का भी। यानी कि देखो हम शुरू से पैसा तो नहीं लगाएंगे, एस्टेब्लिश बिजनेस में पैसा लगाएंगे, बस फ़र्क क्या है, हम ना कैपिटल फ्रेश लगाएंगे उसके अंदर, एसेट्स नहीं लेके आएंगे। हमने एक्वायर कर लिया उसको, उसके बाद हम अपनी फ्रेश एसेट्स फ्रेश कैपिटल लगा रहे हैं। एग्जिस्टिंग बिजनेस को एक्वायर कर लेती है अनदर फर्म। सेटअप कॉस्ट क्योंकि इसमें कम आती है, क्योंकि देखो ऑलरेडी बिजनेस सेटअप है, हमने बस उसको ख़रीदा है तो हमारी कॉस्ट कम आती है। लेकिन इसमें गलती क्या है कि जो हमारी गलतियाँ ऑलरेडी हो चुकी हैं, किसी फर्म ने कुछ गलतियाँ कर चुकी है वो, तो हमें उसी के साथ रहना पड़ता है, हम उसको ठीक नहीं कर सकते शुरू से। हमारे पास यहाँ पे मौका होता है, greenfield में हम उनको ठीक कर सकते हैं, लर्न फ्रॉम मिस्टेक सीख सकते हैं, लेकिन brown field में ऐसा नहीं होता है। एक होता है equity joint ventures. Equity joint ventures में क्या होता है कि जैसे कि दो एग्जिस्टिंग कंपनी है, वो अपनी एसेट्स को ना एक जगह इकट्ठा करके, वो अपनी एसेट्स को एक जगह इकट्ठा करके एक सेपरेट फर्म बना देती है। एक सेपरेट फर्म, जैसे कि मारुति और सुजुकी है, उन दोनों ने मिलकर, इंडिया और जापान की दोनों कम कंपनीज ने मिलकर एक अलग एंटिटी बना दी। कौन सी? मारुति सुजुकी। अब ये जो एंटिटी बनी है ना, इसकी अपनी अलग पहचान है, इसके रूल्स अलग होंगे। अब ऐसा तो नहीं है मारुति वाले रूल्स इस पे लगेंगे या फिर सुजुकी वाले नहीं, इसके जो रूल बनेंगे ना वो मारुति सुजुकी के बनेंगे। यानी इन्होंने ना मारुति सुजुकी को बिल्कुल अलग यूनिट बना दिया, एक अलग लीगल एंटिटी उसको दे दी। और इसमें इन दोनों की जॉइंट वेंचरशिप है, यानी कि जो मारुति सुजुकी वाले हैं इन दोनों थी, मतलब अब तो नहीं है, इन दोनों की इक्वल थी, इन दोनों के इक्वल जॉइंट वेंचरशिप इनकी थी, ओनरशिप इनकी थी। इसी को बोलते हैं इक्विटी जॉइंट वेंचर्स कि उन्होंने साथ में मिलकर इक्विटी में वेंचर किया है दोनों ने।
एक होता है हमारा export platform foreign direct investment, कि एक तरीका होता है FDI करने का export प्लेटफॉर्म बनाकर। प्लेटफॉर्म बनाने का प्लेटफॉर्म क्या होता है, एक तरीके से मतलब एक जगह ऐसी, यानी हम किसी देश में इन्वेस्ट कर रहे हैं, FDI कर रहे हैं, वो सिर्फ किस लिए कर रहे हैं ताकि ना हम export कर सकें, export कर सकें, लेकिन उस देश में नहीं कहीं और। एग्जाम्पल है कि इंडिया है, इंडिया एक होम कंट्री है। एग्जाम्पल हम अपनी तरफ से लेकर चलते हैं कि हमारी देश है वो होम कंट्री है, उसने FDI करी किसमें, चाइना में FDI करी, वहाँ पे चाइना में वो होस्ट कंट्री मानी जाएगी, लेकिन जो वो चीज़ बना रही है ना उसको export कर रही है वो यूएसए को। किसको export कर रही है वो, यूएसए को। यानी कि होम कंट्री ने, जो होम कंट्री है उसने इन्वेस्ट किया चाइना में, लेकिन चाइना के लोगों को बेचने के लिए नहीं, यूएस के लोगों को बेचने के लिए। क्यों किया उसने ऐसा? क्योंकि चाइना में क्या पता उसको लो कॉस्ट लोकेशन मिल रही हो, या फिर वहाँ पे फ्री ट्रेड एरिया हो। फ्री ट्रेड एरिया का मतलब वहाँ पर रेस्ट्रिक्शंस काफ़ी कम है, ट्रेड करने का एरिया उनका सही है, तो इसीलिए एक होता है export प्लेटफॉर्म, यानी कि हमने किसी देश की, किसी देश को क्यों यूज़ किया ताकि सिर्फ export कर सके, एक प्लेटफॉर्म बनाने के लिए हमने वहाँ पर इन्वेस्ट किया। ये कुछ तरीके थे, हमने कौन कौन से करे, greenfield, merger and acquisition, brown field and equity joint ventures and export platform FDI. इसके बाद होता है FDI के रूट्स कौन कौन से होते हैं। FDI मतलब जैसे कि एक देश है, अलग अलग देखो सब किसी के अपने अपने रूल है। इंडिया में दो तरीके से FDI कर सकते हैं, एक होती है ऑटोमेटिक रूट से, एक होती है गवर्नमेंट रूट से। ऑटोमेटिक में क्या होता है कि ना, ना तो हमें आरबीआई की अप्रूवल लेने की नीड है ना किसी गवर्नमेंट की, लेकिन गवर्नमेंट रूट नाम से पता चल रहा है तो हमें गवर्नमेंट की जो परमिशन लेने की नीड पड़ती है, यानी कि उनका अप्रूवल हमें चाहिए, ये होता है। अब देखो इसके अंदर अलग अलग इंडस्ट्रीज़ है कि किसमें ऑटोमेटिक कितना परसेंटेज होता है एंड गवर्नमेंट कितना, वो उसके लिए अलग, वो स्टैटिक पोर्शन है, उसमें कुछ भी समझने जैसा नहीं है, उसको हम गूगल पे सर्च करके भी कर सकते हैं। अगर आ, उसमें कुछ भी समझने जैसा नहीं है, हम उसको याद कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि उसकी मैं पीडीएफ दूँ तो बता देना। फिर आता है हमारा ये एफ, ये इम्पोर्टेंट है कि FDI कहाँ कहाँ पर कोई भी कंट्री हमारे देश में FDI में कहाँ पर इन्वेस्ट वो नहीं कर सकती। हमने देखो ये पढ़ा कि ऑटोमेटिक से कर सकती है गवर्नमेंट से, लेकिन ये वो ऐसे रू ऐसे तरीके हैं जहाँ पर वो कैसे भी नहीं कर सकती, थोड़ा सा भी वो नहीं कर सकती। इसमें होता है कि जिसकी कुछ परसेंट की फोर्टी नाइन परसेंट कर सकती है या फिर सेवेंटी वन परसेंट कर सकती है, लेकिन यहाँ पे क्या है ज़ीरो परसेंट कि FDI भी अलाउ ही नहीं है। उसको रेड फ्लैग उन्होंने दिखा दिया कि हमारे देश में तो तुम यहाँ पर इन्वेस्ट कर ही नहीं सकते। कौन कौन से बिजनेस हैं, बिल्कुल ईजी है। पहला है लॉटरी, कि लॉटरी है जो लॉटरी के जितने भी बिजनेस हैं, चाहे वो गवर्नमेंट लॉटरी हो, प्राइवेट लॉटरी हो, कोई भी ऑनलाइन लॉटरी हो, किसी में भी FDI अलाउ नहीं है। दूसरा कैसीनो, गैम्बलिंग, बैटिंग है, उसमें भी अलाउ नहीं है। चिट फंड्स में नहीं है, निधि कंपनी में नहीं है।
रियल एस्टेट में भी नहीं है, फार्म फार्म हाउस में भी नहीं है, transferable development rights development rights में भी नहीं है, cigar cheroots, tobacco, substitute manufacturing, इन सब में भी नहीं है। एंड ऐसे सेक्टर्स जो कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट के लिए खुले ही नहीं हैं, यानी अपने देश के लिए ही नहीं खुले हैं तो बाहर के लिए कैसे होएंगे वो, जैसे कि एटॉमिक एनर्जी या फिर रेलवे ऑपरेशंस के लिए। देखो रेलवे ऑपरेशंस वैसे ऑपरेशंस के लिए नहीं है, हम रेलवे का जो कंपोनेंट्स होते हैं वो हम बाहर से मंगवा सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि जो ऑपरेशंस है उसमें हम दूसरे देशों को एंट्री दे रहे हैं, ऐसा नहीं है। यानी कि एक FDI की पॉलिसी है कंसोलिडेटेड, उसके अलावा कहीं पर भी FDI अलाउ नहीं है। अब हमने देखो यहाँ पे दो तीन चीज़ें पढ़ी, इसमें कंफ्यूजन होती है कि टीडीआर क्या होते हैं, ये निधि कंपनी क्या होती है, चिट फंड क्या होते हैं। देखो पहले पढ़ते हैं हम ट्रांसफरेबल डेवलपमेंट राइट्स। इसमें क्या होता है, ऐसे डेवलपमेंट राइट्स जो कि ट्रांसफ़र हो सकते हैं, हैं कैसे, जैसे गवर्नमेंट है ना वो देखते हैं कि हम रोड बनाते हैं कहीं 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 से कि जहाँ पर किसी के खेत लग रहे हैं ना, वो कहते हैं कि हमें यहाँ से सड़क बनानी है, तो वो खेत वाले कहते हैं कि फिर हम कहाँ जाएंगे, तो वो कहते हैं कि हम ना ऐसा करते हैं, या तो आप पैसा ले लो इसके बदले, या फिर ऐसा करते हैं कि हम आपको कहीं और ज़मीन खरीद कर दे देंगे, हम आपको कहीं और ज़मीन खरीद कर दे देंगे। तो वो कहते हैं अच्छा, तो इसके लिए वो ना एक सर्टिफिकेट बना के देते हैं। क्या देते हैं, सर्टिफिकेट। यानी कि वो पहले देख लेते हैं कि हमने आपके खेत की जगह, खेत हो कुछ भी हो, घर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कि जहाँ से कि देखो ये सड़क है, ऑलरेडी सड़क थी, यहाँ पे किसी का घर था, उनको ना इस सड़क को चौड़ा करना है, तो कहते हैं कि तुम अपने घर का थोड़ा सा हिस्सा हमें दे दो। तो ये कहते हैं फिर हम कहाँ जाएंगे, या फिर हमें क्या मिलेगा, तो ये कहते हैं तुम्हें मिलेगा एक सर्टिफिकेट। ये जो सर्टिफिकेट है इस पर लिखा होगा कि तुमने इतनी ज़मीन हमें दी और तुम्हें इतनी ज़मीन तुम कहीं भी खरीद सकते हो, इतने पैसे वाली, मतलब एक प्राइस डिसाइड हो जाता है कि इतने पैसे पर जो भी तुम्हें ज़मीन मिलेगी, मतलब उस पर लिख देते हैं सर्टिफिकेट पर, तो वो जो राइट हमें दे देते हैं, यानी कि गवर्नमेंट हमसे हमारी ज़मीन ले रही है और हमें एक सर्टिफिकेट दे रही है जिसके बदले हम कहीं और ख़रीद सकते हैं। सुना भी होगा हमने, इसलिए मैंने खेत से स्टार्ट किया था क्योंकि एग्जाम्पल हम लाइव देखते हैं कि हमारे खेत तो किसी के खेत ले लिए सरकार ने और उनको कहीं और लेकर दे दी ज़मीन, या फिर उनको सर्टिफिकेट दे दिए कि आप कहीं भी ख़रीद सकते हो। एक होती है निधि कंपनी, निधि कंपनी और एक होता है चिट फंड। निधि कंपनी में क्या होता है, ये ना नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज की तरह होती हैं, central government public limited company. ये ना देखो जैसे कि वो होती है ना कोऑपरेट सोसाइटीज़ होती हैं, ये एक दूसरे म्यूचुअल बेनिफिट के लिए लोग मिलते हैं, वैसे ही निधि कंपनी होती है कि इसको ना ये एक ऑर्गेनाइज होती है। बस इसमें क्या फ़र्क है, चिट फंड है ना जो इतनी ऑर्गेनाइज नहीं होती है, होता दोनों में म्यूचुअल बेनिफिट है, चिट फंड के अंदर भी इसके अंदर म्यूचुअल बेनिफिट का मतलब जिसके दो मतलब छोटे छोटे लोग हैं, किसी एरिया वाइज लोग आते हैं मिलते हैं आपस में और मतलब जिसको ज़रूरत होती है उसको पैसे दे देते हैं वो। दोनों में सेम कंसेप्ट है, बस फ़र्क क्या है, निधि कंपनी में ना, निधि कंपनी को मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर्स डील करती है इसको, यानी ये थोड़ी सी ऑर्गेनाइज है। ये सोसाइटी कंपनी की तरह होती है, जैसे कोई N B F C, central government public limited company, उनकी तरह। जैसे कि लेकिन चिट फंड में क्या होता है वो ना, जैसे कि हम ये कमेटी वगैरह नहीं होती है कि पैसे काफ़ी दस पंद्रह जने हैं, वो पैसे इकट्ठा करते हैं, पैसे इकट्ठा करते हैं कि इतने इतने हज़ार उन्हें हर महीने देने हैं। उनमें से फिर जो पैसा इकट्ठा हो रहा है, मान लो दस जने हैं, दस जने को एक एक हज़ार देने हैं, यानी कि पहले महीने में दस हज़ार पैसे हो गए। लेकिन इसमें ना एक पर्सन होता है, जो हेड होता है, प्रधान होता है, वो कहता है कि पहले महीने के पैसे मैं ही लूँगा, तो जो दस हज़ार है वो वो ले लेता है। उसके बाद अगली बार जो पैसे आते हैं ना, तो कोई भी पर्सन ना ले सकता है उसको, लेकिन वो पूरे नहीं मिलते हैं, मतलब पूरे नहीं मिलते हैं, उसको कम मिलते हैं। एक तरह से कह सकते हैं बीडिंग होती है कि कुछ पैसे हो, अ, मिलते हैं उनको, और वो कहते हैं कि जो जितने कम पे, जो जितने कम पे लेने के लिए तैयार है, दस बंदे हैं, हमने कहा था दस पर्सन इसमें इन्वेस्ट करते हैं चिट फंड में। अब उनमें से ना अलग अलग लोग, तीन लोगों को चाहिए। एक इंसान कहता है कि मैं दस हज़ार पे लूँगा, दूसरा कहता है कि चलो मैं नौ हज़ार पे लेने के लिए तैयार हूँ, तीसरा कहता है मैं आठ हज़ार आठ सौ पर भी लेने के लिए तैयार हूँ। यानी कि सबसे कम ये लेने के लिए तैयार हुआ है तो चिट फंड का पैसा इसको मिल जाएगा उस महीने के लिए। लेकिन जब इसको रिटर्न करना पड़ता है तब इसको पूरे दस हज़ार देने पड़ते हैं। यानी कि ऐसे कर करके दस जो पर्सन है ये ऐसे पैसे निकलवा सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सभी निकलवाएं। किसी कोई कोई ऐसा होता है कि नहीं भी निकलवाते, वो सोचते हैं मैं तो लास्ट में लूँगा पैसे, तो जिसको लास्ट में मिलते हैं ना पैसे उसको फ़ायदा होता है। कैसे फ़ायदा होता है, इसने लिए आठ हज़ार आठ सौ है लेकिन दिए दस हज़ार है, तो जो बाकी के दो बाकी के जो पैसे बचे ना बारह सौ, वो ना इन सारे लोगों में बट जाते हैं, जो बाकी के नौ जने हैं। ठीक है, जैसे कि इसमें क्या है, वापस आती है एक बार। चिट फंड्स में क्या है कि कुछ जने मिलकर पैसे इकट्ठा करते हैं, पहले कम, पहले जो पैसे आएंगे पहले महीने के, वो जो इनका हेड होता है वो ले लेता है। बाकी वाले जो महीने के आएंगे ना उसमें बीडिंग वगैरह होती है, जो लोग सबसे कम बीड पर सबसे कम पैसे लेने के लिए तैयार होता है उसको पैसे मिल जाते हैं, लेकिन एट the and उसको पैसे सारे रिटर्न करने पड़ते हैं। यानी कि एक तरीके से कह सकते हैं अगर हमें पहले पैसे निकलवाने हैं तो हमें लॉस हो सकता है, हमें क्या हो जाता है, लॉस होता है, उस इंसान के लिए लॉस होता है लेकिन बाकी सभी के लिए प्रॉफिट होता है। जो लास्ट में बिना किसी बीडिंग के पैसे उसे मतलब मिल रहे हैं, प्रोसेस के थ्रू मिल रहे हैं, उसने कुछ पहले नहीं लिए, लास्ट में बचे कुचे मिले हैं तो उसको प्रॉफिट मिलेगा, सबसे ज़्यादा प्रॉफिट वही कमाएगा। ये चिट फंड में होता है। बस वैसे मीनिंग पूछेंगे नहीं, बस मैंने समझा दिया है कि अगर आए कि होता क्या चिट फंड, जनरल नॉलेज के लिए कि चिट फंड हमने कर लिया, निधि फंड, और ये इसमें ये चीज़ें हमने नई नई होती है ना, इसीलिए हमने पढ़ लिया। इसके बाद हम पढ़ते हैं FDI का टॉपिक हमने कर लिया। इसके बाद जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है modes of entry into business, वो यानी कि कितने तरीके से हम International business कर सकते हैं।
कि International business में अगर हम एंटर करना चाहते हैं, हम चाहते हैं देश के बाहर रहकर बिजनेस करना, तो कितने तरीके से हम कर सकते हैं। कई सारे तरीके हैं। एक होता है exporting, एक होता है franchising, licensing, joint venture, wholly owned subsidiary, ये कुछ तरीके हैं इसके। ओके, अब जैसे जैसे exporting से इस तरफ, जैसे जैसे ये जैसे मैंने लाइन वाइज लगाए हुए हैं ना, तो जैसे जैसे इस तरफ जाते जाएंगे वैसे वैसे कंट्रोल बढ़ता जाएगा, इंटीग्रेशन बढ़ता जाएगा एंड रिसोर्स की कमिटमेंट बढ़ती जाएगी, साथ ही साथ रिस्क भी बढ़ता जाएगा। अब रिस्क बढ़ रहा है तो रिटर्न भी बढ़ती जाएगी। अब वो कैसे बढ़ेगी, जब हम इसको सब वन बाय वन करेंगे तब समझ में आएगा। बस ये समझने की बात है, क्योंकि क्वेश्चन डायरेक्ट ऐसे आ सकता है कि कौन से ऑप्शन दे देंगे वो exporting, joint venture, wholly owned subsidiary, और पूछ लेंगे सबसे ज़्यादा रिस्क किस में होता है, या फिर ऐसे पूछ लेंगे असेंडिंग ऑर्डर में इनको दिखाओ कि सबसे पहले दिखाओ सबसे कम रिस्क किस में है, उसके बाद रिस्क किस में है, सबसे ज़्यादा किस में है। तो ऐसे यानी कि सबसे कम रिस्क किस में होता है, सबसे कम रिस्क होता है exporting में, एंड सबसे ज़्यादा रिस्क किस में होता है, होली ओन्ड सब्सिडरीज में। सबसे कम रिस्क इसमें होता है, सबसे ज़्यादा इसमें होता है। ये सबसे ईजी तरीका होता है किसी भी मार्केट में एंटर करने का। एंड इसमें क्या होता है, सबसे ज़्यादा कंट्रोल हमारे पास होता है। यहाँ पर कंट्रोल कम होता है क्योंकि हम देश में सिर्फ एक तरीके से व्यापारी बनकर जा रहे हैं, वहाँ पे सिर्फ हम बेचने जा रहे हैं। यहाँ पे क्या कंट्रोल भी करते हैं हम उसको पूरी तरीके से, यानी क-, जैसे जैसे इधर बढ़ते जाएंगे कंट्रोल हमारा बढ़ता जाएगा, रिस्क और रिटर्न भी बढ़ते जाएंगे। अब अगर देखो रिस्क बढ़ रहा है तो ऑब्वियसली बात है हमारे रिटर्न आने की जो पॉसिबिलिटी है वो भी बढ़ रही है, रिसोर्स की कमिटमेंट भी हमारी बढ़ती जाएगी। यानी देखो मो-, एंट्री मोड के हमारे पास दो तरीके की चॉइस है कि हमें इक्विटी में एंटर करना है या फिर नॉन इक्विटी में। अगर हमें नॉन इक्विटी मोड्स में एंटर करना है तो दो तरीके से हो सकता है। एक होता है export के ज़रिए हम जा रहे हैं, दूसरा होता है हमने कॉन्ट्रैक्चुअल एग्रीमेंट करे उसके ज़रिए हम जा रहे हैं। फिर अगर इक्विटी मोड्स के ज़रिए जाएँ हम, एक होता है इक्विटी जॉइंट वेंचर्स, एक होता है होली ओन्ड सब्सिडरीज। अब देखो इसके अंदर कुछ अलग अलग टाइप दी हुई हैं, इनको अच्छे से करते हैं। सबसे पहला है हमारा export. ये मैं वापस आ देती हूँ कि जैसे जैसे हम इस तरफ जाएंगे हमारा रिस्क और रिटर्न बढ़ती जाएगी, कंट्रोल भी बढ़ता जाएगा। इंटीग्रेशन, ऐसे क्वेश्चन आता है ना कि इकोनॉमिक इंटीग्रेशन, तो जैसे जैसे इधर जाएंगे हमारा इंटीग्रेशन बढ़ता जाएगा। ये क्वेश्चन किस तरीके से आएगा, असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में इनको लगाओ तो याद रखना कि सबसे पहले export आएगा, सबसे बाद में होली और सब्सिडरी आ जाएगा। exporting क्या होता है, देखो सबसे सिंपल वे होता है exporting का कि अगर हम देखो दूसरे देश में जाना भी चाहते हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, पर सबसे आसान तरीका कौन सा है, export. Export मतलब जो हम अपने देश में बना, बच-, बना रहे हैं ना, उसी के हम बाहर बेच रहे हैं। कि हमने कुछ भी हमारे देश में जो ज़्यादा बन रहा है, पहले हमने अपने देश की डिमांड को पूरा कर लिया, उसके बाद हम सोच रहे हैं चलो बच ही रहा है क्यों ना हम बाहर बेच दें, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि हमारे देश में, अ, हम बना ही इसलिए रहे हैं ताकि दूसरे देश में बेच सकें। हम बिजनेस ही इसी चीज़ का कर रहे हैं कि दूसरे देश में उस चीज़ को बेच सकें, यानी कि डायरेक्ट सेल करते हैं जो हम अपने देश में बनाया है। प्रोड्यूस कहाँ पे हुआ है, अपने देश में डोमेस्टिकली प्रोड्यूस किया है, बेचेंगे कहाँ पर, बाहर।
जो export है वो भी दो तरीके से हो सकता है, एक होता है डायरेक्ट export, एक होता है इनडायरेक्ट export. डायरेक्ट export में क्या होता है, बिना किसी हम इंटरमीडिएरी के थ्रू हम कर रहे हैं डायरेक्ट export की इंडिया डायरेक्ट चाइना को कर रहा है या फिर चाइना डायरेक्ट इंडिया की कंपनी को कर रहा है, कि चाइना की कंपनी है वो इंडिया की कंपनी को डायरेक्ट export कर रही है, इसे बोलते हैं हम। और इसमें ना intra company transfer work permit लेना पड़ता है। इनडायरेक्ट export में क्या होता है कि हमें ना export करना है तो हमें किसी एक्सपर्टीज़, किसी पर्सन की एक्सपर्टीज़ को ख़रीदना पड़ता है, फिर एक बीच में एक इंटरमीडिएरी को लाना पड़ता है। डायरेक्ट export में किसी इंटरमीडिएरी की नीड नहीं पड़ती है, लेकिन इनडायरेक्ट में पड़ती है, हमें किसी की एक्सपर्टीज़ की नीड पड़ती है और वो एक्सपर्टीज़ दे रहा है, बदले में क्या लेगा, पैसा लेगा, उसको हम फीस देते हैं। अब वो जो एक्सपर्ट है वो किसी भी तरीके का हो सकता है, या तो वो हमारा, हमारा export एजेंट हो सकता है, हमारा रिप्रेजेंटेटिव के रूप में हो सकता है, export कमीशन एजेंट हो सकता है, या फिर export मर्चेंट हो सकता है। ये इतने मेन नहीं है, बस समझने की बात है कि एक होता है डायरेक्ट export, एक होता है इनडायरेक्ट। डायरेक्ट में कोई इंटरमीडिएरी नहीं होता, इसमें होता है, यानी थर्ड पार्टी का हम यूज़ करते हैं। export वाला जो सबसे सिंपल होता है export. देन हमारा आता है licensing. licensing में क्या होता है, जैसे कि ना दो टर्म होते हैं, एक होती है franchising, एक होती है licensing. franchising थोड़ी बड़ी टर्म है, licensing उससे छोटी टर्म है। licensing छोटी टर्म है, इसमें क्या होता है कि हमें ना लाइसेंस मिल गया है, लाइसेंस मिल गया मतलब जैसे मेडिकल शॉप वाले होते हैं ना कि कोई डॉक्टर है, उसने कुछ, उसके पास डिग्री है कि वो ना शॉप खोल सकता है, एंड, uh, उसने वो अपना लाइसेंस है जो उसका, उसने किसी और को दे दिया, उसने किसी और को दे दिया। ज़्यादातर मेडिकल फील्ड में ही होता है ये, फार्मास्यूटिकल्स में ही, कि वो अपना लाइसेंस किसी और को दे देते हैं और फिर वो दवाइयाँ बेच सकते हैं उसके नाम पर, यानी उनको सिर्फ लाइसेंस मिला है, एक तरीके से कहें तो एक अधिकार मिल गया उनको बेचने का उसके नाम पर जिसका नाम है इंसान का, जिस इंसान का नाम है। अब देखो, यानी कि उनको इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, इसे बोलते हैं आईपीआर, यानी licensing में सिर्फ आईपीआर हमारा ट्रांसफ़र होता है। क्या ट्रांसफ़र होता है हमारा? सिर्फ और सिर्फ आईपीआर। licensing एक छोटे टर्म है, इसमें हम किसी पर्सन को licensing दे देते हैं, लाइसेंस दे देते हैं, यानी कि आईपीआर दे देते हैं कि हमारा जो राइट है, मान लो हमने कुछ इन्वेंशन करी, फॉर एग्जांपल, हाँ कोविड में भी हुआ था, जैसे कि किसी देश ने वैक्सीन बनाई और उसने फिर वो अपनी वैक्सीन को अपने नाम से, भाई हमारा नाम है ना, तुम, तुम भी बेच सकते हो या फिर तुम भी इस चीज़ को अपने देश में यूज़ कर लो। एक तरीके से जो तुमने खोज करी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स क्या होते हैं कि हमने अपने इंटेलेक्चुअल से कुछ ऐसी प्रॉपर्टी बनाई, कुछ ऐसा इन्वेंशन किया जो दूसरे की, जो दूसरे नहीं कर सकते थे, या फिर जो हमने पहली बार कुछ इन्वेंशन किया, तो वो हमारे पास एक अधिकार होता है। उस अधिकार को अगर हमने किसी और को ट्रांसफ़र कर दिया ना एक फ़ीस के बदले में, उसी को लाइसेंस बोलते हैं कि हमारे पास जो हमारी स्किल थी उसको हमने ट्रांसफ़र कर दिया, स्किल का जो राइट था उसको ट्रांसफ़र कर दिया बदले में कुछ फ़ीस लेकर। अब वो टेक्नोलॉजी हो सकती है, कोई कॉपीराइट हो सकता है, या फिर ब्रांड नेम, कि हमने अपना ब्रांड नेम किसी को दे दिया है।
अब इसमें दो पार्टी होती हैं, एक होता है जिसका लाइसेंस है, मतलब जो है देने वाला, वो होता है लाइसेंसर। एक होता है लाइसेंसी जो लेने वाला, यानी कि जो यूज़ करेगा किसी के नाम को। ये होता है नाम, जिसका नाम हम यूज़ कर रहे हैं वो होता है लाइसेंसर। जिसके भी नाम में ओ आर लगता है ना, ओ आर होता है करने वाला, ओ आर क्या होता है सब्जेक्ट, एक तरह से बोलते हैं ना हम, तो वही कि लाइसेंसर क्या, जिसका नाम हम यूज़ कर रहे हैं, एंड लाइसेंसी वो जो नाम यूज़ कर रहा है, लेने वाला इसको यूज़ करने वाला। एक एग्री टाइम के लिए, मतलब ऐसा हो सकता है कि इतने साल के लिए या फिर इतने महीने के लिए या फिर इतने सालों के लिए तुम ये मेरा नाम यूज़ कर सकते हो। इतने एरिया में टेरिटरी भी जो टेरिटरी है वो डिसाइड हो जाती है कि तुम सिर्फ इस एरिया में यूज़ कर सकते हो। एंड लीगली प्रोटेक्टेड, अब ये जो है ये लीगली प्रोटेक्टेड होता है, ऐसा नहीं है कि वो ये कुछ भी इलीगल नहीं होता है, क्योंकि इसमें हमने लीगली राइट को परचेज़ किया हुआ है। एक्सक्लूसिविटी होती है इसके अंदर, यानी कि जो इसका जो राइट है वो सिर्फ इसी के नाम से होगा, ऐसा नहीं है कि डुप्लीकेट भी सब कुछ चल रहा है, नहीं, ये सब कुछ लीगल वे से होगा। होप कि समझ आया कि licensing क्या होता है कि एक पर्सन है जिसने कुछ इन्वेंशन करी, उसके पास कुछ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट था, उसने अपना राइट किसी और को दे दिया, बदले में कुछ फीस ले ली, कुछ टाइम के लिए ले ली या फिर कुछ एरिया के लिए कि भी इतने एरिया में तुम मेरा नाम यूज़ कर सकते हो, मेरे ब्रांड नेम को यूज़ कर सकते हो, मेरे प्रोडक्ट को बेच सकते हो या फिर मेरी टेक्नोलॉजी को तुम यूज़ कर सकते हो। समझ में आया? और licensing, लाइसेंसी वो जिसने ये सब यूज़ किया है। इसके बाद हमारी जो नेक्स्ट टाइम, एक मिनट, licensing है अब कई तरह के होते हैं। एक होता है प्रोडक्ट licensing, एक होता है मेथड licensing, एक होती है रिप्रेजेंटेशन licensing. प्रोडक्ट licensing में क्या होता है कि हमने प्रोडक्ट को ले लिया है, या तो पूरा ले लिया है प्रोडक्ट को या फिर हाफ लिया है, मतलब पार्शियल कुछ हिस्सा ले लिया है, या फिर प्रोडक्ट में इम्प्रूवमेंट, मतलब हमारे पास अब राइट है कि हम प्रोडक्ट में इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, मार्केटिंग कर सकते हैं, मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं। licensing तीन तरीके से हो सकती है, प्रोडक्ट की भी, मेथड की भी और रिप्रेजेंटेशन की भी। अगर हमने प्रोडक्ट की licensing करी है ना तो हम प्रोडक्ट में थोड़े से चेंजेस कर सकते हैं। मेथड licensing में क्या कि जिस तरीके से वो चीज़ों को बनाते हैं, हमने उस मेथड को ही लाइसेंस, उसका मेथड का ही लाइसेंस ले लिया है, यानी कि हम भी उस तरीके से बनाएंगे चीज़ों को। देखो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट ये तो होता है कि कुछ यूनिक चीज़ उनके पास है, और वो कुछ टेक्नोलॉजी भी हो सकती है, कुछ टेक्निक्स भी हो सकती है, कुछ प्रोसेस भी हो सकता है। तो अगर हमने सिर्फ उनके प्रोसेस को, हमने प्रोडक्ट नहीं लिया, हमने बस ये पूछ लिया कि तुम भाई बनाते किस तरीके से हो। फॉर एग्जांपल कोई गोलगप्पे वाला है, उसका गोलगप्पे बहुत फेमस है, हमने उससे बस ये पूछ लिया कि आप किस तरीके से बनाते हो, फिर हमने उसका नाम यूज़ करके उसी तरीके से बनाना स्टार्ट कर दिया। ये अब जो प्रोसेस है ये पूरा भी हो सकता है और हाफ भी हो सकता है। फिर आता है रिप्रेजेंटेशन। रिप्रेजेंटेशन का मतलब दो कंपनी ना एग्री करती हैं आपस में और कहती हैं कि हम जो प्रोजेक्ट की डिलीवरी करेंगी उस पर, मतलब एक शेयर मैन्युफैक्चरिंग और मार्केटिंग करती है कि दो कंपनी है, एक कंपनी ये, एक कंपनी ये, दोनों मिलकर एक किसी भी चीज़ की, किसी भी प्रोडक्ट की मार्केटिंग मिलकर कर रही हैं और मैन्युफैक्चरिंग भी एक साथ कर रही है, यानी कि licensing उनके बीच में शेयर हुई है एक इस तरीके से भी, यानी कि रिप्रेजेंटेशन वो दोनों वो दोनों ही खुद को एक तरीके से हिंदी में बोलते हैं इसको प्रतिनिधित्व करना, कि वो प्रतिनिधि बने हुए हैं इस लाइसेंस के, कि दोनों ही मैन्युफैक्चरिंग कर रही है, दोनों ही मैन्युफैक् मार्केटिंग कर रही है किसी एक प्रोडक्ट के लिए, किसी एक प्रोसेस के लिए, और दोनों ने आपस में एग्रीमेंट कर लिया है इस बात का। प्रोसेस क्या होता है? प्रोसेस बहुत सिंपल है कि लाइसेंसर है वो लीज पे दे देता है अपने राइट को कि वो अपना उसका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट उसका यूज़ कर सकता है लाइसेंसी। फिर जो लाइसेंसी है उसको यूज़ करता है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को ताकि प्रोडक्ट बनाने के लिए। फिर एक रॉयल्टी उसको पे करनी पड़ती है लाइसेंसर को, इसके बदले में फीस देनी पड़ेगी, उसको रॉयल्टी बोलते हैं। और फिर अर्न करता है वो new revenue with low investment. Of course low investment क्या, उसने सिर्फ थोड़ी सी फीस दी और उसने पूरा का पूरा इसका जो बना बनाया मटेरियल था, बना बनाया टेक्नोलॉजी थी, वो ले ली, यानी थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट में उसने बहुत ज़्यादा रिवेन्यू एक कमाने लगा। ये इसका सिंपल सा प्रोसेस है, इसमें कुछ भी नहीं है। वैसे अगर आएगा तो असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में आएगा और बहुत ईजी तरीके से तो हो जाएगा। अब franchising है, ये थोड़ी सी इससे बड़ी टर्म होती है। licensing में सिर्फ हमने उसको लाइसेंस दिया हमारा नाम यूज़ करने का। franchising में क्या होता है, देखिए इसमें भी दो पार्टी होती है, एक तो होता है फ्रेंचाइजर, एक होता है फ्रेंचाइजी। फ्रेंचाइजर वही जिसका जिसका हम यूज़ करेंगे या फिर जिसका कंट्रोल है प्रोडक्ट की क्वालिटी पर, इसका बहुत ज़्यादा कंट्रोल होता है। देखो licensing में यही डिफरेंस है, हमने ना उसको दे दिया है अपना लाइसेंस, अब वो चाहे प्रॉफिट कमाए ना कमाए या फिर वो किस तरीके से भी प्रोडक्शन बेच कर रहा है, मतलब गोलगप्पे वो कैसे भी बेच रहा है, अच्छी बेच रहा है बुरे बेच रहा है, हमें कोई मतलब नहीं है, हमने तो भाई फीस ले ली है और उसको लाइसेंस दे दिया है, अब उस वो चाहे कुछ भी करे। लेकिन इसमें क्या होता है, फ्रेंचाइजर कहता है नहीं मैं ख्याल रखूँगा कि जो मैंने फ्रेंचाइजी मतलब अपने फ्रेंचाइजी का जो, क्योंकि वो उसका नाम यूज़ कर रहा है तो उसका कंट्रोल होता है क्वालिटी पर। इसमें क्या होता है कि ना फ्रेंचाइजर ने अपना पूरा का पूरा बिजनेस मॉडल ही दे दिया होता है। क्या अपना पूरा बिजनेस मॉडल ही वो अपना इसको देते हैं, जैसे कि मैकडी है, मैकडी में अब हमारे देश में भी खुले हुए हैं, कंपनी यहाँ की नहीं है, वो फिर भी बिजनेस यहाँ का नहीं है, लेकिन वो फिर भी यहाँ खुला हुआ है। अब ऐसा तो नहीं है ना वहाँ के बर्गर अलग होते हैं, हमारे देश के अलग होते हैं, क्वालिटी सेम होती है, सिर्फ और सिर्फ बर्गर की नहीं, हर चीज़ की। कस्टमर सर्विस जो होती है वो भी सेम रहेंगी पूरे देश में, ओ सॉरी पूरे ग्लोबल लेवल पर। क्यों? क्योंकि उनको ना एक प्रॉपर ट्रेनिंग से होकर गुजरना पड़ता है, ये पूरा ख्याल रखते हैं फ्रेंचाइजर ना, पूरा ख्याल रखते हैं कि हमारा नाम ना ख़राब हो जाए, इसीलिए प्रोडक्ट की क्वालिटी पर पूरा ध्यान रखते हैं, फ्रेंचाइजी को सिखाते हैं अच्छे से। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल इसका मैकडी ही है।
फ्रेंचाइजी वही जो यूज़ करेगा, फ्रेंचाइजर वो जिसका नाम वो यूज़ करता है। ये एक इंडिपेंडेंट फर्म होती है, थोड़ी सी इनिशियल फ़ीस देनी पड़ती है और साथ साथ कुछ परसेंटेज देना पड़ता है अपने प्रॉफिट का भी, यानी कि एक फिक्स्ड अमाउंट के साथ साथ एक रॉयल्टी भी देनी पड़ती है। वही मैकडी में जैसे अगर हम शुरू में खरीद रहे हैं, किसी ने, किसी पर्सन ने अगर फ्रेंचाइजी ली है मैकडी की, तो उससे शुरू में थोड़ी सी फ़ीस देनी पड़ेगी, प्लस एक पर अमाउंट भी देना पड़ता है, जितना भी उसने प्रॉफिट कमाया उतना, या फिर एक पर, इतना भी परसेंटेज तुम्हें देना ही देना है, वो उसे हर बार देना पड़ता है। इसमें क्या होता है, फ्रेंचाइजी में पूरा का पूरा बिजनेस मॉडल वो सेल कर देते हैं। licensing में क्या सिर्फ और सिर्फ वो अपना नाम यूज़ करने के लिए लाइसेंस दे रहे हैं, वो सिर्फ आईपीआर से डील करता है। किससे? आईपीआर से। इसमें आईपीआर नहीं, पूरा का पूरा बिजनेस मॉडल। अब उसमें हमारे एचआर भी, जो ह्यूमन रिसोर्सेज हैं वो भी, प्रोडक्ट की रेपुटेशन भी आती है, ऑपरेटिंग प्रोसेस जिस तरीके से हम करते हैं, ब्रांड नेम भी आ रहा है और ऑपरेशनल सपोर्ट भी हम सारा इसको दे देते हैं। डिफरेंस देख लेते हैं कि licensing और franchising में क्या होता है, अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि licensing में सिर्फ हम इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को ट्रांसफ़र कर रहे हैं कि हमने जो लाइसेंसर है वो लाइसेंसी को अपना नाम दे देता है कि वो तुम मेरे नाम से अब यूज़ कर सकते हो। franchising में क्या होता है कि वो पूरा का पूरा बिजनेस मॉडल, पूरा ब्रांड नेम उसको दे देता है। इसको हम देखो याद कर लेंगे फार्मास्यूटिकल से जो होते हैं एंड जैसे स्टोर होते हैं ना ये मेडिकल स्टोर वो वाला, इसको हम याद कर लेंगे मैकडी से। जैसे सेम फिर हमें याद, मैंने भी इस तरीके से याद किया हुआ है तो मैं कभी नहीं भूलती हूँ अब इसको। licensing में क्या होता है, इन दोनों के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, यानी कौन सी अथॉरिटी होती है उसके बीच में कॉन्ट्रैक्ट लॉ से डील करता है, ये डील करता है कंपनी लॉ से। ये किससे डील करता है? कंपनी लॉ, मतलब इसको रेगुलेट करता है कि रेगुलेशन इसमें कॉन्ट्रैक्ट लॉ होती है, कॉन्ट्रैक्ट लॉ की होती है, इसमें कंपनी लॉ की होती है। अब इसमें रजिस्ट्रेशन ट्रेनिंग लेना ज़रूरी नहीं है, लेकिन इसमें ज़रूरी है। मैंने बताया था ना कि मैकडी है वो चाहता है कि ओवरऑल पूरे ग्लोबल लेवल पर जो हमारी बर्गर की सर्विसेज है या जो भी कस्टमर की सर्विसेज है वो सब कुछ सेम मिले, इतनी फट से मिले सबको बर्गर कि ऐसा ना लगे कि वहाँ पर अच्छी मिल रही है, यहाँ पे क्वालिटी ख़राब है। क्योंकि अगर एक फ्रेंचाइजी की इमेज ख़राब हुई तो पूरी पूरे मैकडी की इमेज ख़राब हो जाएगी। इसलिए लोगों को एक ट्रेनिंग देनी पड़ती है। इनफैक्ट एक इनकी अपनी अलग से यूनिवर्सिटी भी है, हैमबर्गर यूनिवर्सिटी शायद, कॉलेज है पता नहीं यूनिवर्सिटी है, वहाँ से लोगों को क्या आ, मिलती है ना ट्रेनिंग कि वहाँ से अगर वो ग्रेजुएट है तभी वो अच्छे से आ, कर पाते हैं परफॉर्म मैकडी में। दूसरा बिजनेस कंट्रोल, देखो इसमें गोलगप्पे वाले ने या फिर जो फार्मेसी वाले ने ना सिर्फ अपना वो दे दिया है कि लाइसेंस दे दिया है, अब उसकी चाहे सेल हो या ना हो उससे उसके बिजनेस पर कोई मतलब नहीं है। लेकिन नहीं, फ्रेंचाइजी वाला कहता है नहीं तुम्हारा नाम डूबा तो मेरा नाम डूबा, तो तुम्हारे बिजनेस पर मैं पूरा कंट्रोल रखूँगा। क्या रखूँगा? मैं पूरा कंट्रोल रखूँगा। ये सिर्फ एक बार ट्रांसफ़र होता है, लेकिन ये क्या होती है, ऑनगोइंग असिस्टेंस होती है। असिस्टेंस का मतलब होता है हेल्प, कि ये जो फ्रेंचाइजर है ना ये लगातार हेल्प करता ही रहता है कैसे उसको इम्प्रूव करे, क्या क्या चेंजेस आए हैं वो। लेकिन इसमें बस एक बार ट्रांसफ़र कर दिया नाम, उसके बाद छुट्टी, कुछ उसका नाम नहीं लेते।
इसके अंदर जो फीस है वो नेगोशिएबल होती है। नेगोशिएबल का मतलब समझौता कर सकते हैं, वो कम ज़्यादा ले सकते हैं, कहते हैं ना कि भी सही सही लगा ले वो वाली बात। लेकिन जो इसमें franchising में स्टैंडर्ड होती है कि भाई फिक्स है, अगर किसी को मैकडी की फ्रेंचाइजी खोलनी है तो फिक्स है भाई, इतना अमाउंट तो तुम्हें देना ही पड़ेगा। लेकिन इसमें क्या है, थोड़ा सा रिजिड नहीं है इतना, ये तो रिजिड है, ये थोड़ा सा फ्लेक्सिबल है इसके अंदर जो नेगोशिएबल फीस स्ट्रक्चर होता है। होप कि इनके बीच में डिफरेंस अब समझ आया होगा कि licensing और franchising में क्या डिफरेंस है। अगर इन शॉर्ट हम कहें तो franchising एक बड़ी टर्म है एंड licensing इसका एक छोटा सा पार्ट है। इसमें पूरा बिजनेस मॉडल देते हैं, इसके अंदर थोड़ा सा सिर्फ एक लाइसेंस दे देते हैं। उसके बाद हम पढ़ते हैं जॉइंट वेंचर को। ये जो जॉइंट वेंचर है हमने पहले पढ़ लिया ना, सेम वही है कि इसके अंदर ना बिजनेस मैनेजमेंट होती है, मतलब दो कंपनियां मिलकर अपने रिसोर्सेज को एक जगह इकट्ठा करती हैं और एक पर्टिकुलर टास्क पूरा करने के लिए वो सिर्फ आपस में जुड़ती हैं। मारुति और सुजुकी का हमने एग्जाम्पल किया था कि मारुति और सुजुकी अलग अलग कंपनियां आई, उनका टास्क था कि इतनी मार्केट शेयर हमने कैप्चर करना है या फिर इतना हमने प्रॉफिट कमाना है। उस प्रॉफिट कमाने के बाद वो दोनों अलग अलग हो गए। और हीरो होंडा जैसे कि वो सब क्या, उसके बाद वो अलग अलग हो गए, उन्होंने एक प्रॉफिट कमा लिया जो भी उनका टास्क था, यानी कि एक पर्टिकुलर टास्क के लिए वो आ, अपने एक दूसरे के पास आए, अपने रिसोर्सेज को उन्होंने लगाया। रिसोर्सेज का मतलब अपना पैसा लगाया, अपनी कैपिटल लगाई, अपनी लेबर को, जो उनके मैनेजर्स थे, सब एक जगह इकट्ठे हुए और उन्होंने एक नई एंटिटी बना दी, नई एंटिटी बना दी हीरो होंडा या फिर मारुति सुजुकी। मारुति अलग है, सुजुकी अलग है और मारुति सुजुकी अलग है। ये तीन चीज़ें हो गई अलग अलग। और जो ये चीज़ें बनाई ना इसने अलग, इसके अपने अलग रूल्स हैं। ऐसा नहीं है कि मारुति वाले के इस पर रूल्स अप्लाई होंगे या फिर सुजुकी वाले के, तीनों के अपने अपने रूल्स होते हैं। वेंचर में क्या होता है, देखो मैंने बताया ना कि इसकी अपनी एक एंटिटी होती है, जो हमने मारुति सुजुकी इकट्ठे वाली बनाई है ना, इसकी जो एंटिटी है इसकी अलग ही पहचान होती है। ऐसा नहीं है कि मारुति के रूल्स अप्लाई होंगे सुजुकी के, ये सेपरेट होती है पार्टिसिपेंट से, उनके बिजनेस इंटरेस्ट से, कि मारुति का जो इंटरेस्ट है वो अलग है, सुजुकी का जो इंटरेस्ट है वो अलग है, लेकिन ये इकट्ठा किस लिए हुए हैं, एक पर्टिकुलर टास्क को पूरा करने के लिए। इन्होंने सोचा था कि इतना प्रॉफिट हमें कमाना है, उस पर्टिकुलर प्रॉफिट के लिए, यानी कि इनका एक बिजनेस इंटरेस्ट है पर्टिकुलर, वो अलग है, मारुति का अलग है, सुजुकी का अलग है, जिस चीज़ के लिए इकट्ठा हुए हैं वो अलग है। तो यानी कि तीनों में डिफरेंस होता है, इसकी अपनी एक पहचान होती है। बस इतना हमें समझ के करना है, फिर हमें याद हो जाएगा। जैसे कि सोनी एरिक्सन है, ये सब, ये यानी कि ये जो है ये शेयर अपनी नॉलेज को शेयर करने में, अपनी एक्सपर्टीज़ को शेयर करने में हेजिटेट नहीं होते हैं। मतलब ऐसा नहीं सोचते कि भी क्यों मैं मारुति के साथ शेयर करूँ अपनी टेक्नोलॉजी को, मेरे पास तो ऑलरेडी अच्छी है। ये सोचते हैं कि अगर हम मिलेंगे, हम दोनों जने मिलेंगे ना, हम तो कुछ बड़ा बनाएंगे, हम कुछ बड़ा बनाएंगे, इसीलिए ये माइंड नहीं करते शेयर करने में। एंड उसके बाद वही कि ओवरसीज कोई कंपनी है वो लोकल बिजनेस के साथ आकर जॉइंट वेंचर कर लेती है कि बाहर की कंपनी है सुजुकी आई, मारुति के साथ उसने हैंडशेक किया। क्यों किया? क्योंकि उसको लगता है कि जो लोकल बिजनेस है वो ज़्यादा अच्छे से समझते हैं किसी देश के एनवायरनमेंट को, कि सुजुकी वाले को, को अच्छे, मारुति वाले को अच्छे से पता है ना कि हमारे देश में क्या चल रहा है, इस करके।
गवर्नमेंट अलाउ नहीं करती है hundred percent ownership in certain industries. इस ये कहती है कि जहाँ पर सूटेबल उसको लगता है तो वहाँ पर वो हंड्रेड परसेंट अलाउ नहीं करती है। बोनस पॉइंट है, इससे रिलेटेड नहीं है, वैसे बता रहा है कि कई कई जगह जो गवर्नमेंट ने FDI को पूरा हंड्रेड परसेंट अलाउ नहीं किया है इसमें जॉइंट वेंचर्स में। जॉइंट वेंचर क्या है, वही कि दो कंपनियाँ मिलकर आ रही है किसी पर्टिकुलर टास्क के लिए और जब वो टास्क ख़त्म हो जाता है, पूरा हो जाता है, वो अचीव कर लेते हैं तो फिर वो अलग हो जाते हैं। और जो इन्होंने एंटिटी बनाई ना, ये बिल्कुल अलग होती है, इसका कोई वास्ता नहीं होता इन दोनों से। एक होता है strategicalliance. देखो strategicalliance और जॉइंट वेंचर में कंफ्यूज होते हैं लोग, तो इसीलिए जॉइंट वेंचर में हमने पढ़ा कि सेपरेट एंटिटी होती है, लेकिन जो इसमें क्या होता है, सेपरेट एंटिटी नहीं बनी है, ये ना लॉन्ग टर्म गोल्स के लिए इकट्ठा हुए हैं, अलाइन हुए हैं एक दूसरे के साथ कि पार्टनर ए और पार्टनर बी दोनों इकट्ठा हुए हैं। ये इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन बनती है इनकी। जो कोऑपरेटिव रिलेशनशिप होता है इन दोनों ऑर्गेनाइजेशन के बीच में अलग अलग लेवल्स पर, यानी कि देखो ये साइनर्जी इफेक्ट, साइनर्जी इफेक्ट क्या होता है कि दो प्लस दो हमारा पाँच से बड़ा होता है, ऐसा इन्होंने माना गया है कि दो प्लस दो वैसे चार आता है, लेकिन ये कह रहे हैं कि दो प्लस दो मिलकर पाँच बनाएगा। क्यों बनाएगा कि देखो तुम पार्टनर ए अकेले इतना नहीं कमा सकते, मैं अकेला इतना नहीं कमा सकता, लेकिन अगर हम दोनों साथ में आएंगे ना, हम एक बहुत बड़ी पावर बन सकते हैं। यानी कि जॉइंट वेंचर में भी ऐसा ही कह रहे हैं, लेकिन जॉइंट वेंचर में क्या फ़र्क है, वो कह रहे हैं उन्होंने एक अलग एंटिटी बना दी, एंटिटी उनकी अलग है, लेकिन इसमें उनकी एंटिटी अलग नहीं है। डिफरेंस करते हैं, देखो जॉइंट वेंचर में हमने सेपरेट एंटिटी बनाई है, लेकिन strategicalliance में ऐसा नहीं होता है। अलायंस से याद रखेंगे कि वो अलाय हुए हैं, एक दूसरे का साथ उन्होंने लिया है सिर्फ एक, इसीलिए कि उनको लगता है कि दोनों मिलकर पावरफुल कुछ बना सकते हैं। इनके अंदर इंडिपेंडेंट एंटिटी नहीं होती। इंडिपेंडेंट एंटिटी का मतलब क्या है कि अलग से नहीं होती है। देखो सेपरेट एंटिटी और इंडिपेंडेंट एंटिटी में फ़र्क है। क्या फ़र्क है देखो, ये डिपेंड नहीं कर रही है उस पर। इंडिपेंडेंट का मतलब कि जो दोनों पहले है, जो मारुति और सुजुकी है, उस पर ये डिपेंडेंट कर रही है इस वाले में, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, वो डिपेंड नहीं कर रही है, बिल्कुल अलग है उससे। एंटिटी इसकी अलग नहीं है, लेकिन ये इंडिपेंडेंट एंटिटी इसकी बनती है। बायलेटरल फॉर्म ऑफ मैनेजमेंट होती है, इसमें डेलीगेटेड होती है। बायलेटरल का मतलब कि दोनों मिलकर करते हैं, इसमें होता है डेलीगेट कर देते हैं, इतना ज़्यादा वो नहीं है कि इनका ये किस लिए आए पास में, ये आए हैं रिस्क को कम करने के लिए, ये आए हैं रिटर्न को मैक्सिमाइज करने के लिए। वही कि दो प्लस दो क्या होता है, पाँच। ये रिटर्न को मैक्सिमाइज करने के लिए आए, ये आए हैं सिर्फ रिस्क को कम करने के लिए। strategicalliance में बस एक वर्ड याद रखना है कि इसमें हम एंटिटी अलग से नहीं बनाते हैं एंड जॉइंट वेंचर के अंदर हम एंटिटी अलग से बना देते हैं, हम एक अलग से एंटिटी बना देते हैं। उसके बाद हमारा आता है टर्न की प्रोजेक्ट। इससे भी बहुत बार क्वेश्चन आया है कि टर्न की प्रोजेक्ट क्या होती है। टर्न की, टर्न क्या होता है, टर्न कर देना, घुमा देना, की होता है चाबी। यानी कि देखो एक कंपनी है, एक कंपनी है वो या फिर कोई देश है, वो अपने ना कुछ चीज़ों को बाहर से बनवाती है, बाहर से बनवाती है, सब कुछ बाहर से बनवा दिया, मतलब बना बनाया सामान ऐसा बोल सकते हैं रेडीमेड, कि हमने कुछ रेडीमेड खरीद लिया एकदम से, हमने कुछ नहीं अपना लगाया, हमने बस पैसे दिए और हमने सब कुछ बना बनाया खरीद लिया। कि हाँ, इसका एग्जाम्पल है मेट्रो। मेट्रो का मतलब जैसे कि हमारे देश में जो मेट्रो बनती है उसका वो हम कहीं जापान वगैरह से बनवा लेते हैं क्योंकि उनकी टेक्नोलॉजी अच्छी है और सब कुछ बना बनाया हमने उनसे ले लिया, बस हमने उनको पैसा दे दिया। अब वो पैसा कैसे हो सकता है, या तो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे हो सकता है कि जित मतलब ऐसे कह देते हैं कि जितने सालों तक हमारी कॉस्ट नहीं पूरी होती है, कॉस्ट प्लस कुछ प्रॉफिट वो बता देते हैं कि हमारी देखो कॉस्ट मेट्रो में बनाने में इतनी कॉस्ट लगी है, प्लस इतना हमें प्रॉफिट चाहिए कि भी हम अब ऐसा तो नहीं है सिर्फ कॉस्ट कॉस्ट कवर करेंगे, कुछ प्रॉफिट भी देखेंगे। जैसे कि हम ये भी बनाते हैं ना, ये एक और एग्जांपल होता है इसका, जैसे कि ये बनते हैं टोल प्लाजा वगैरह बनते हैं, ये टोल प्लाजा बनते हैं, एक कॉन्ट्रैक्चर को हम, कॉन्ट्रैक्टर को हम दे देते हैं, एक कॉन्ट्रैक्ट उनसे करवा लेते हैं और फिर कुछ सालों तक उस टोल, जितना भी उस पर टोल आता है वो सारा उस कॉन्ट्रैक्टर के पास जाता है जिसने वो टोल बनाया है। जब वो सब कुछ कंप्लीट हो जाता है, उसके पैसे कंप्लीट हो जाते हैं, फिर वो सरकार के अंडर आ जाता है। उससे पहले वो पैसा किसके पास देना पड़ता है, जिसने वो बनाया है। ये सेम उसी तरीके से है कि हमने ना बनाया बनाया सब कुछ ले लिया कि सरकार ने कहा टोल तुम बना के दे दो हमें, हम ऐसा करेंगे कि पैसे ना इसके तुम लेते रहना, जितना भी टोल कमाओगे तुम लेते रहना इसका, जब तुम्हारा पैसा पूरा हो जाए तो फिर हमें दे देना, हम फिर ये टोल हमारे अंदर आ जाएगा। तो ये भी इसका एग्जाम्पल हो सकता है कि हम ना बना बनाया जो सिस्टम है, अब वो कुछ भी हो सकता है, कोई प्लांट भी हो सकता है कि इंडस्ट्रियल प्लांट है, ऑपरेटिंग इंडस्ट्रियल प्लांट है, वो हमने क्लाइंट को डायरेक्ट डिलीवरी कर दी बिना किसी एक्टिव पार्टिसिपेशन के। गवर्नमेंट ने देखो कुछ नहीं करवाया, जैसे रोड वगैरह बनाती है गवर्नमेंट एंड टोल प्लाजा इसका बेस्ट एग्जांपल है। सबसे बेस्ट एग्जांपल इसका टोल प्लाजा है कि टोल प्लाजा में सरकार खुद नहीं कुछ बनवा रही है, ये, ये रोड वगैरह नहीं बनवा रही है, वो क्या करती है कि वो किसी और को दे देती है इसका जिम्मा, सब कुछ वो बना देते हैं, बनाने के बाद वो उसे बस सौंप देते हैं। जैसे कि एक घर बनाया उन्होंने, घर की चाबी उसको दे दी कि लो भाई सरकार अब तुम्हारे हाथ में है ये, वो वाली बात कि टर्न की, उन्होंने की को टर्न कर दिया है। अब देखो इसमें कुछ एब्रीवेशंस होती हैं, ये आ जाता है कई बार कि BOD का मतलब क्या होता है, बोल्ट का मतलब क्या होता है एंड बूट का मतलब क्या होता है। BOD का मतलब होता है build owned and develop, bolt का बिल्ड ओन लीस्ट ट्रांसफ़र। कि देखो इसमें क्या है, बोल्ट में कि पहले उन्होंने बनाया कॉन्ट्रैक्टर ने, उसके हाथ में रहा, फिर उसने लीज पे दिया, फिर उसको ट्रांसफ़र कर दिया। बूट में क्या बिल्ड ओन ऑपरेट ट्रांसफ़र, बस इसमें इतना आ, कुछ भी समझने का है ही नहीं, नाम से पता चल रहा है कि बस डेफिनेशन हमें करनी है अच्छे से कि बी से होता है बोल्ड, ओ से होता है ओन्ड, डी से आएगा डेवलप, ये डी है, डी से होता है डेवलपर, वहीं से ओ, ये ओ तक तो सेम रहेगा, एल से हो जाएगा लीज, ओ से ओन्ड है एक बार एंड ओ से एक बार है ऑपरेट, वापस करते हैं, देखो कि बिल्ड ऑन डेवलप्ड, इसमें build own leased transfer, build own operate and transfer. इसमें ये इसकी एब्रीविएशंस कई बार पूछ लेते हैं, यानी कि जो पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कॉन्ट्रैक्टर की होती है डिज़ाइन करने की। ये हमारा आता है टर्न की प्रोजेक्ट, यानी कि हमने पूरा बना बनाया सिस्टम कहीं और से ले लिया बिना किसी एक्टिव पार्टिसिपेशन के। एक होता है होली ओन सब्सिडरीज। इसमें क्या होता है कि हम एक जैसे कि सब्सिडरीज हम बनाते हैं, सब्सिडरी वैसे कैसे बनती है, सब्सिडरी अगर सब्सिडरी की बात करें कि एक कंपनी है, एक कंपनी का 51% शेयर होता है, दूसरी कंपनी का कितना होता है 49%। तो जो ये कंपनी है ये होल्डिंग होती है, ये कौन सी होती है सब्सिडरी, जो जिसके अंदर है, जिसके अंडर आ रही है ये। होली ओन में क्या हो जाएगा, जितने भी शेयर हैं कि 51 प्लस 49 पूरा का पूरा 100% एक कंपनी के अंदर उसके कंट्रोल में है सारा का सारा। कि अगर कोई कंपनी, कोई देश किसी दूसरे देश की पूरे के पूरे शेयर खरीद ले, कि पूरे के पूरे शेयर्स खरीद ले और ताकि उस पर पूरा कंट्रोल कर सके, पूरा उसको खरीद सके, ओन कर सके, उस पर हक जमा सके, उसे बोलते हैं होली ओन सब्सिडरी। अब क्योंकि देखो इसके अंदर कंट्रोल ज़्यादा है तो रिस्क भी ज़्यादा हुआ, रिस्क ज़्यादा है तो हमारा रिटर्न भी ज़्यादा इसके अंदर आता है। ये सबसे लास्ट हमारा होता है होली ओन सब्सिडरी। अब इसमें एक प्लस एक और होता है एक्स्ट्रा, कई बार पूछ लेते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग क्या होती है। कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग इसमें क्या होता है कि जिसकी एक फर्म है वो एग्रीमेंट करती है कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चर के साथ कि आप बना के दो और हमें फिर शिप कर देना, और उसकी हायरिंग मतलब हम ना कुछ या तो पूरे गुड़ को बना लेते हैं या फिर कुछ हिस्से को कि गुड़ का हमारा पूरा प्रोडक्ट है ना उसके कुछ हिस्से को हमने बाहर से बनवा लिया, कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग करवा ली। फॉर एग्जांपल जैसे लेंस कार्ट है, लेंस कार्ट अपने कुछ लेंस कार्ट तो खैर शायद अब तो अपने देश में कर रहे हैं वो, लेकिन बहुत सारी ऐसी कंपनी होती है ना जो स्पेक्स वगैरह बनाती है, वो चाइना से बहुत ज़्यादा ग्लास ग्लास को इम्पोर्ट करती है या फिर वहीं पे अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को सेटअप करवा देती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे सस्ता पड़ता है लोगों को। तो यानी कि एक गुड़ के हिस्से को पूरे पूरे के पूरे गुड़ को नहीं, कई बार उसके हिस्से को, कई बार पूरा का पूरा गुड़ उसको वो बाहर से बनवा रही है और उस कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चर को उसके पैसे दे देती है एक फ़ीस के बदले में। अब इसके बाद आता है हमारा, इसमें देखो कई तरीके से हो सकता है। इसके टाइप होता है component, assembly and complete good, कि या तो हमने पूरा का पूरा गुड़ बनवा लिया या फिर हमने इसको कुछ हिस्सा बनवाया या फिर हमने देखो कुछ नहीं बनवाया, बस असेंबली करवाई है। इसका एग्जांपल है एप्पल, कि जैसे एप्पल है, एप्पल अपने सब कुछ बनवाता है लेकिन उसका जो ग्लास कार्ड है, शायद ग्लास वगैरह वो चाइना से बनवाता है। इनफैक्ट जो हमारे देश की भी जो स्पेक्स वाली कंपनीज होती हैं वो भी ग्लास कहाँ से लेती हैं, जो भी फ्लैट लेड होता है ना वो चाइना में वो सस्ता मिलता है इस करके, और एफिशिएंसी भी होती है वहाँ पे ज़्यादा, इसलिए वो वहाँ पे कर देते हैं। यानी एक या तो वो पूरा का पूरा गुड़ गुड़ वहाँ से ले रहे हैं या फिर कुछ हिस्सा ले रहे हैं या फिर वो बिना कुछ बनवाए सिर्फ असेंबलिंग वहाँ पे करवा रहे हैं। असेंबलिंग का मतलब उसको जोड़ रहे हैं, पूरा गुड़ बना रहे हैं। अब एक लास्ट ये डिफरेंस कर लेते हैं थोड़ा सा, outsourcing एंड offshoring में क्या डिफरेंस होता है।
Outsourcing में क्या होता है, जैसे कि ना हमने बाहर से सोर्स किया है, बाहर से सोर्स किया है किसको, किसी पर्सन की एक्सपर्टीज़ को, कि हमने अपनी कंपनी में एक पर्टिकुलर एक्सपर्टीज़ चाहिए। जैसे कि कॉल सेंटर वाले हैं, अब जियो वाले हैं, जियो को कॉल सेंटर का काम चाहिए, तो वो सोचते हैं कि कॉल सेंटर का काम है, इसकी जो एक्सपर्टीज़ है ना हम कहीं और से ले लेते हैं, पूरा का पूरा कॉल सेंटर का काम उन्होंने कहीं और से ले लिया, उसको बोलते हैं outsourcing. वहीं offshoring क्या होता है कि अगर उन्हें फॉर एग्जांपल एक सॉफ्टवेयर डेवलपर की नीड है तो वो उसको अगर ले रहे हैं, वो offshoring होता है। जो outsourcing है देखो नॉन कोर है, जियो का मेन काम क्या कॉल सेंटर का है? नहीं ना, वो अलग चीज़ है, लेकिन ये भी इसके हिस्से बिजनेस का हिस्सा है, लेकिन कोर नहीं है। कोर का मतलब होता है मेन, कोर का मतलब होता है मेन, कि वो अपना मेन पार्ट, मेन जो पार्ट है बिजनेस का वो नहीं करवा रही है, सिर्फ उसका दूसरा हिस्सा करवा रही है। लेकिन offshoring में यही डिफरेंस है कि वो ना अपने बिजनेस का कोर जो उसका हिस्सा है उसकी री लोकेशन करती है। रीलोकेशन मतलब वापस से उसकी लोकेशन कहीं और वो सेटअप कर रही है। यानी कि हम बोल सकते हैं offshoring क्या है, एक प्राइमरी एक्टिविटी है जो प्राइमरी एक्टिविटी से रिलेटेड है, ये है सेकेंडरी। Offshoring डोमेस्टिक भी हो सकती है, लेकिन ये ज़्यादातर फॉरेन ही हो सक होती है। अब कंट्रोवर्सी होती है कंपनी की डोमेस्टिक कंट्री में। देखो अब वो कुछ चीज़ बाहर से मंगवा, बाहर से करवा रही है, अपने देश को मौका नहीं दे रही है, तो कई बार होता है डोमेस्टिक कंट्री वाले वो विरोध करते हैं कि तुम बाहर से क्यों करवा रहे हो, हमारे देश में क्या टैलेंटेड सॉफ्टवेयर डेवलपर नहीं है। तो ये इसमें कई बार इशू आ सकता है। ये हमारा इंटरनेशनल business एनवायरनमेंट का टॉपिक कंप्लीट होता है। जितना हो सकता था हमने उस सारा कवर करने की कोशिश करी है इंटरनेशनल business एनवायरनमेंट को। एंड इसकी जो पार्ट वन एंड पार्ट टू वो भी जरूर देखिएगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी उसका, फिर ये पार्ट और अच्छे से समझ में आएगा। इन तीनों वीडियो में हमारा ये कंप्लीट होता है। अगर फिर भी कुछ टॉपिक रहता है और समझना होता है आप बता दीजिएगा, मैं उस पर भी बना दूँगी वीडियो। होप कि जितना हमने आज किया है समझ आया होगा। अगर फिर भी कुछ डाउट है तो आप पूछ लेना एंड uh, अपने दोस्त के साथ इसके शेयर करना जो भी ये टॉपिक पढ़ते हो, एंड फीडबैक जरूर प्रोवाइड करना कि कैसा uh, लगा या फिर क्या इंप्रूवमेंट कर सकती हूँ मैं इसमें और ज़्यादा। सो, आज के लिए बस इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में करते हैं कोई और सा टॉपिक। Thank you.